हेलो स्टूडेंट, मैं Mahendra Singh Rose, physics faculty CLC Sikar से, और मैं लेके आया हूं आपके लिए NEET 2024 के फिजिक्स का पेपर SOLUTION। चलिए, तो हम जो पेपर डिस्कस कर रहे हैं उसका कोड रहेगा टी सिक्स, और फिजिक्स से का जो फर्स्ट क्वेश्चन है उसको अपन डिस्कस करते हैं। ये मैग्नेटिज्म का एक क्वेश्चन है। In uniform magnetic field of 0.049 tesla, a magnetic needle perform twenty performs 20 complete oscillation in 5 second. देखिए बच्चों, यहां पर 20 ऑसिलेशन कंप्लीट कर रहा है, कितने टाइम में? 5 सेकंड में। तो एक के लिए टाइम कितना लगेगा? 5 बाई 20 करेंगे तो t की वैल्यू जो है 1 बाई 4 सेकंड आएगी, राइट। अब इसके बाद में अपन देखें तो टाइम पीरियड का जो फॉर्मूला होता है वाइब्रेशनल मैग्नेटोमीटर, आपने पढ़ा होगा, T is equal to 2 pi root of I by M into B करेंगे हम लोग, ठीक है। तो यहां पर देखो T की वैल्यू 1 बाई 4 आपको दे रखी है और 2 pi root of I moment of inertia कितना दे रखा है, 9.8 into ten to power minus six K G into metre square, 9.8 into ten to power minus six divide by, देखो m की बात करें तो m की वैल्यू है x into ten to power minus five into B जो है वो कितना है 0.049 टेस्ला। यहां से इसको हम सॉल्व करते हैं और x की वैल्यू कैलकुलेट करते हैं तो अपना आंसर सेकंड आंसर करेक्ट हो जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं। Next question given below are two statement, one is labeled as assertion and second is reason, ठीक है। देखो असर्शन जो दे रखा है वो क्या बोल रहा है, the potential at any axial point at 2 metre distance are from centre of dipole of dipole moment vector P vector of magnitude. देखो डाइपोल मोमेंट की वैल्यू P की वैल्यू दे रखी है is 9 into ten to power 3 volt और ये 1 अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नोट की वैल्यू दे रखी है। चलिए देखिए बच्चों, अगर अपन बात करें एक की डाइपोल की, तो डाइपोल के सेंटर से 2 मीटर डिस्टेंस पे बात कर रहा है, तो 2 मीटर डिस्टेंस जनरली हम बड़ी डिस्टेंस कंसिडर कर सकते हैं। तो V का जो फॉर्मूला होता है एक्सियल पॉइंट पे वो होता है के पी अपॉन में आर स्क्वायर, राइट। K की वैल्यू जो है वो 1 अपॉन में 4 पाई एप्सिलॉन नॉट की वैल्यू 9 into ten to power 9 दे रखा है, तो इसकी वैल्यू अपन पुट करते हैं। देखो v is equal to क्या हो जाएगा, 9 into ten to power 9 plus का, राइट। और फिर v की वैल्यू हमारे पास दे रखी है 4 into ten to power minus six, ठीक है, divide by R square. R की वैल्यू कितनी दे रखी है डियर, टू मीटर दे रखी है, तो टू स्क्वायर, टू स्क्वायर से फोर बनेगा तो ये फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा और ये ten to power minus six है, माइनस सिक्स जो है वो इसको कैंसिल करेगा तो टेन टू पावर थ्री बचेगा, तो v की वैल्यू जो हमारे पास बनेगा वो nine into ten to power three plus minus इतना पोटेंशियल हमारे पास आ रहा है। तो इसके अकॉर्डिंग ये जो गिवन पोटेंशियल की वैल्यू है वो क्या है, करेक्ट है, तो ये ए जो है उसको हम करेक्ट कंसिडर करेंगे। फिर रीजन जो दे रखा है वो क्या बोल रहा है, v is equal to plus minus K two P upon में four pi epsilon naught R square. यहां पे देखो ये गड़बड़ कर दिया इसने, ये जो फॉर्मूला दे रखा है वो गलत दे रखा है। हमने लिखा के पी, या यूं कह सकते हैं कि वन अपॉन में फोर पाई एप्सिलॉन नोट रखेंगे, पी अपॉन में आर स्क्वायर, तो ये टू नहीं आएगा, टू नहीं आएगा। इसके अकॉर्डिंग अपन देखेंगे तो ये सेंटेंस क्या हो गया, गलत हो गया। तो रीजन क्या हो गया, इनकरेक्ट, और ये क्या हो गया, करेक्ट। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर जो जाएगा वो A is true and R is false, first answer correct हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो सेकंड का जो आंसर आएगा वो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री अपन देखते हैं। ये मॉडर्न का एक सिंपल सा क्वेश्चन है, match the list one with list two. Spectral lines of hydrogen for transition from, देखो यहां पर अगर अपन वेवलेंथ देखेंगे तो वन वेवलेंथ का फॉर्मूला जो है वो one by lambda is equal to one by nine one two angstrom into one by N one square minus one by N two square अपन रखेंगे। ठीक है, देखो फर्स्ट ऑप्शन में हमारे को एन वन की वैल्यू टू दे रखी है और सेकंड में अपने को कितनी दे रखी है, थ्री दे रखी है। तो इससे अपन सॉल्व करेंगे और इन सबको अगर अपन मैच करते हैं तो अपना आंसर जो है वो थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। ए के लिए सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा और बी के लिए फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट रहेगा और सी के लिए फोर्थ और डी के लिए जो रहेगा वो थर्ड रहेगा। ठीक है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर करेक्ट हो रहा है, थर्ड आंसर। ठीक है, इसको आप न्यूमेरिकल वैल्यू आप एग्जैक्टली देखेंगे तो सॉल्व कर लेना। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। The maximum elongation of steel wire of one metre length. देखो स्टील की लेंथ जो है टोटल लेंथ एल की वैल्यू दे रखी है वन मीटर दे रखी है, correct. If the elastic limit of steel, maximum stress की वैल्यू आपको दे रखी है, तो सिग्मा कितना दे रखा है, eight into ten to power eight newton per metre square, correct. And Young's modulus is y is equal to two into ten to power eleven दे रखा है न्यूटन पर मीटर स्क्वायर। एसआई में वैल्यू गिवन है।
इसमें मैक्सिमम एक्सटेंशन कितना होगा ये अपने को देखना है। सपोज दैट इसमें मैक्सिमम एक्सटेंशन एक्स एम है, तो हम यंग्स मॉडुलस की डेफिनेशन से देखें तो स्ट्रेस, स्ट्रेस हो गया सिग्मा एम अपॉन में स्ट्रेन एक्स एम बाई क्या हो जाएगा एल से हम डिफाइन कर देंगे। तो यहाँ से इधर आ जाएगा X M by L is equal to sigma M into Y, sorry divide by Y. ये एल इधर आ जाएगा तो X M is equal to कितना हो जाएगा sigma M into L by Y. देखो सिग्मा की वैल्यू हमारे को गिवन है two into ten to power eight divide by Y की वैल्यू कितनी दे रखी है, वाई की वैल्यू है two into ten to power eleven, ठीक है। सॉरी ये हमारे पास एट है, ये numerical value eight into ten to power eight है, करेक्ट। और लेंथ कितनी दे रखी है डियर, वन मीटर दे रखी है। तो देखो इलेवन से ये कैंसिल होगा तो ten to power minus three बचेगा और ये फोर टाइम्स टू से डिवाइड करेंगे तो, तो ये four into ten to power minus three, ten to power minus three आ रहा है, इसका मतलब मिली हो जाएगा तो मिली मीटर, तो इसका आंसर अपना जो है वो फोर एम एम आ जाएगा, अपना आंसर करेक्ट जाएगा, वो थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये इलास्टिसिटी का अपना एक क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव, ये कोलिजन का क्वेश्चन है एक। Two bodies A and B of same mass undergoes completely inelastic collision. देखो कंप्लीटली इनइलास्टिक कोलिजन के अंदर दोनों बॉडी जो है कोलिजन के बाद में एक दूसरे के साथ स्टक हो जाती है, चिपक जाती है, एक साथ चलेंगी, रिलेटिव वेलोसिटी एक के रेस्पेक्ट में दूसरे की जीरो हो जाती है। The body A move with velocity v one, देखो ये एम मास और इसकी वेलोसिटी कितनी है v one, plus second body जो है वो एम मास आइडेंटिकल बॉडी है, बी इज एट रेस्ट, ये रेस्ट में है, ठीक है। ये जस्ट बिफोर कॉलिजन का सिचुएशन, दोनों के बीच में E is equal to zero वाला कॉलिजन हुआ, तो इसके अकॉर्डिंग अपन देखेंगे तो दोनों स्टक हो गए, तो ये टोटल मास हो गया टू एम और ये हो गया वेलोसिटी वी टू। देखो डियर एक्सिस, कॉलिजन चाहे कोई भी हो, मोमेंटम कंजर्वेशन तो रहेगा ही, तो हम सिंपल मोमेंटम कंजर्वेशन बोलते हैं, सिस्टम का इनिशियल मोमेंटम है वो फाइनल मोमेंटम पी फाइनल के इक्वल हो जाएगा। तो देखो m into V one plus दूसरे का जीरो, ये किसके इक्वल हो जाएगा two m into V two, ये फाइनल मोमेंटम हो गया। एम से एम को कैंसिल कर दो तो V one by V two जो रहेगा वो टू रेशियो वन हो जाएगा। तो टू रेशियो वन अपना कौन सा करेक्ट आंसर हो रहा है, फोर्थ आंसर करेक्ट हो रहा है, ठीक है डियर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स पे अपन चलते हैं।
ये मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट से अपना एक क्वेश्चन है। In vernier calipers, n plus 1 division of vernier scale coincide with n division of the main scale division. ठीक है, तो आपको पता है n plus 1 VSD is equal to n MSD. ठीक है, तो यहां से 1 VSD की वैल्यू जो रहेगी वो किसके इक्वल हो जाएगी, n अपॉन में n प्लस 1 MSD के इक्वल रहेगी। ठीक है, देखो 1 MSD की वैल्यू आपको 0.1 mm दे रखी है, तो इसको हम 0.1 mm को सेंटीमीटर में रखें तो 1 MSD की जो वैल्यू रहेगी वो 1 बाई हंड्रेड सेंटीमीटर भी तो बोल सकते हैं। अब आप कहोगे कि सर सेंटीमीटर में आप क्यों रख रहे हो, क्योंकि हमें आंसर जो गिवन है वो सेंटीमीटर की टर्म्स में, तो MSD और VSD की वैल्यू सेंटीमीटर की टर्म्स में यहाँ पर रखते हैं। तो देखो MSD की वैल्यू वन बाई हंड्रेड है और VSD की वैल्यू वन VSD की वैल्यू जो है वो कितनी हो जाएगी, n अपॉन में n plus C one into MSD। MSD की वैल्यू कितनी है, one by hundred centimetre, right. देखो वन MSD और वन VSD आ गया। अब आपको क्या पूछा है, vernier constant. Vernier constant बोले या फिर least count of vernier calipers बोले, एक ही बात है, कोई दिक्कत नहीं है। तो least count of vernier calipers LC is equal to one MSD minus one VSD करेंगे हम लोग। ठीक है, तो वन MSD की value one by hundred minus N upon में हंड्रेड इंटू एन प्लस, ठीक है, अब इसको आप hundred into N plus one LCM लेके सॉल्व करोगे तो अपना आंसर जो आएगा वो आंसर इसका फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन, यस, ये एक थर्मोडायनेमिक्स का क्वेश्चन है। A thermodynamic system is taken through the cyclic process A B C D E. एक cyclic process A B C D दे रखा है, work done by gas along the path B C. देखो B C path जो है ये बता रहा है, यहां पर देखो PV कर्व दे रखा है, तो इसमें आपने देखा कि वॉल्यूम क्या है, कांस्टेंट है। वॉल्यूम कांस्टेंट है, इसका मतलब आइसोकोरिक प्रोसेस हो गई। तो वॉल्यूम कांस्टेंट है तो वर्क डन डेफिनेटली सिस्टम का जीरो रहेगा। तो इसमें बिना कैलकुलेशन के डायरेक्ट अपन कैलकुलेट बिना कैलकुलेशन के टिक करेंगे जीरो, थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। हाँ तो बच्चों क्वेश्चन नंबर एट अपन डिस्कस करते हैं।
ये रोलिंग मोशन का एक क्वेश्चन है और प्योर रोलिंग अगर कोई व्हील कर रहा है तो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट जो है उसकी वेलोसिटी जीरो होती है, रेस्ट में होता है, और टॉप मोस्ट पॉइंट जो है उसकी वेलोसिटी हाईएस्ट होती है। तो P पॉइंट की जो वेलोसिटी होगी वो हाईएस्ट होगी और प्योर रोलिंग कर रहा है और व्हील का सेंटर ऑफ मास की वेलोसिटी अगर v है तो इसकी P की वेलोसिटी 2v रहेगी और इसकी वेलोसिटी रहेगी जीरो, इसकी रहेगी रूट टू वी, इसकी वेलोसिटी जो रहेगी वो रूट टू वी रहेगी। तो इसके अकॉर्डिंग अपन देखेंगे तो P का हाईएस्ट वेलोसिटी रहेगा, तो point P move faster than Q, तो अपना आंसर जो रहेगा वो फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन पे चलते हैं अपन। ये सर्कुलर मोशन का क्वेश्चन है। A bob is whirled in a horizontal plane by mean of string with an initial speed of omega RPM. Tension in string. देखो सर्कुलर मोशन के लिए अपन बात करें तो सेंट्रिपिटल फोर्स जो प्रोवाइड करेगा वो कौन करेगा, रस्सी का टेंशन। तो T इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, M M omega square R. ठीक है, if speed become twice, same radius, radius same है, आर सेम रखा और मास भी सेम है, तो ये ट्वाइस हो जाएगा तो टेंशन कितना हो जाएगा, टी डैश हो जाएगा फोर टाइम्स, फोर टी के इक्वल हो जाएगा। तो फोर टी के अकॉर्डिंग अपना आंसर फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन अपन देखते हैं। ये रेप्टिक्स का एक क्वेश्चन है। Light ray enter through the light right angled prism. देखो ये एंगल जो है ए की वैल्यू वो 90 डिग्री है, राइट। इस प्रिज्म का म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है। हम यहां पर इस सरफेस, फर्स्ट सरफेस पे लॉ ऑफ रिफ्रैक्शन अपन लगाते हैं, तो म्यू वन कितना हो जाएगा, one sine thirty degree is equal to mu sine R one. यहां पे ये एंगल ऑफ रिफ्रैक्शन जो है वो आर वन अपन कंसीडर कर रहे हैं, तो ये वन बाई टू और ये म्यू इधर आ जाएगा, इज इक्वल टू क्या हो गया, साइन आर वन हो गया। ठीक है, ये जो एंगल है वो हम कितना कंसीडर कर लेते हैं, आर टू कंसीडर कर लेते हैं। तो आर वन प्लस से आर टू किसके इक्वल होता है, ए के इक्वल, वो 90 डिग्री के इक्वल हो जाएगा। तो आर टू की वैल्यू किसके बराबर हो जाएगी, 90, 90 माइनस आर वन। ठीक है, इसके ऊपर अपन देखें तो स्नेल्स लॉ लगाते हैं अपन, तो mu into sine R two is equal to one into sine ninety.
तो ये वन हो जाएगा, साइन आर टू की वैल्यू रखेंगे 90 minus R one is equal to क्या हो जाएगा, वन बाई म्यू हो जाएगा, करेक्ट। तो यहाँ से ये कोस आर वन हो जाएगा, तो ये क्या हो गया, कोस से आर वन की वैल्यू हो जाएगी वन बाई म्यू। देखो इस इक्वेशन का और इस इक्वेशन का स्क्वायर करके ऐड कर दो, तो sine square R one plus sine square R two की जो वैल्यू रहेगी वो तो हो जाएगी वन लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है। राइट हैंड साइड में one by mu square plus one by two mu का स्क्वायर करेंगे तो four mu square is equal to क्या हो गया, वन। तो ये फोर म्यू स्क्वायर एलसीएम लेंगे, इधर आ जाएगा four mu square is equal to, और ये क्या हो जाएगा फोर प्लस वन फाइव। तो यहाँ से म्यू की वैल्यू जो आएगी वो रूट फाइव बाई कितनी आ जाएगी, टू आ जाएगी। तो फोर्थ आंसर करेक्ट हो रहा है। एक बात और सुनो, देखो अगर आपने थोड़ा सा लॉजिकली सोचा तो आपको पता है कि म्यू की वैल्यू कितनी होती है, म्यू की वैल्यू हमेशा वन से बड़ी रहेगी मीडियम के लिए। इनमें म्यू जो, जो भी ऑप्शन दे रखा है, रूट थ्री की वैल्यू 1.7 होती है, इसमें फोर से डिवाइड करेंगे एक से छोटा रिजल्ट आ रहा है, नहीं हो सकता। रूट थ्री की वैल्यू 1.7 बाई टू एक से छोटा आ रहा है। ये सारी की सारी तीनों वैल्यूज वन से स्मॉलर आ रही हैं, केवल एक ही ऑप्शन है जो म्यू की वैल्यू ग्रेटर देन आ रही है। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर, फोर्थ आंसर अपन डायरेक्ट भी देख सकते थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 11 अपन देखते हैं। ये कॉलम मैचिंग का एक क्वेश्चन है। कॉलम मैचिंग के क्वेश्चन नंबर 11 के अंदर अपन देखेंगे, फर्स्ट जो मटेरियल दे रखा है मैग्नेटिक, मैग्नेटिक मटेरियल के रिगार्डिंग है डायामैग्नेटिक। डायामैग्नेटिक जो मटेरियल है उसके लिए आपको पता है एक्स की वैल्यू क्या होती है, नेगेटिव होती है, तो सेकंड आंसर हो जाएगा। फेरोमैग्नेटिक की वैल्यू के लिए देखा जाए तो एक्स की value very very greater than one होती है। पैरामैग्नेटिक के लिए एक्स की वैल्यू ये आ जाएगा, और नॉन मैग्नेटिक है इसका मतलब उसका मैग्नेटाइजेशन कर ही नहीं सकते, तो उसके लिए एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर जो है फर्स्ट में सेकंड, थर्ड और फिर ये कौन सा आ रहा है फोर्थ, और ये first, third second third fourth first, तो सेकंड थर्ड फोर्थ फर्स्ट अपना आंसर इसमें करेक्ट जा रहा है, थर्ड वाला आंसर। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12 पे अपन चलते हैं। 12 जो क्वेश्चन है वो एसएचएम का एक क्वेश्चन है। इसमें देखो एसएचएम का इक्वेशन अपने को गिवन है और एसएचएम का standard equation x is equal to A sine omega t plus phi से अपन देखते हैं। तो यहाँ पे ए जो है वो एम्पलीट्यूड हो गया, एम्पलीट्यूड की वैल्यू कितनी हो गई, 5 मीटर हो गई, राइट। और ओमेगा की वैल्यू कितनी है, pi, omega is equal to कितना आ रहा है, पाई। तो time period t is equal to क्या होता है, two pi pi omega. Omega की वैल्यू पाई रखेंगे, पाई से पाई कैंसिल हो जाएगा, कितना आ जाएगा 2, तो 5 और 2 फोर्थ आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 13 अपन देखते हैं। Consider the following statement A and B, identify the correct statement. देखो ये सेमीकंडक्टर जो अपना चैप्टर है उससे क्वेश्चन आया है।
First statement, for a solar cell VI characteristic graph and CRT में सीधा ग्राफ दिए हुए। कैसा ग्राफ होता है? ऐसा ग्राफ होता है कि नहीं होता है सोलर सेल के लिए? तो इसका मतलब ये कौन सा क्वाड्रेंट हुआ? फोर्थ। तो फोर्थ क्वाड्रेंट में दे रखा है, ये स्टेटमेंट क्या हो गया? करेक्ट हो गया। ठीक है। Second, in reverse bias PN junction diode the current measure in micrometer, ठीक है, is due to majority charge carrier. No no, reverse biasing में जो करंट होता है वो due to minority charge carrier होता है and it is independent from applied voltage. तो स्टेटमेंट क्या हो गया? इनकरेक्ट हो गया। तो A correct and B is incorrect. अपना आंसर इसमें जो जाएगा वो थर्ड वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर अपन 14 पे चलते हैं। ये कैपेसिटर का इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का क्वेश्चन है एक। देखो ये two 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 balance condition है व्हीट स्टोन ब्रिज की, तो इसका मतलब इसको अपन रिमूव कर सकते हैं। इसको हम रिमूव करेंगे तो देखो टू और टू ये सीरीज में हो गए, वन हो जाएगा, और ये टू और टू सीरीज में हो गए, वन हो जाएगा, और ये दोनों क्या हो गए पैरेलल में, तो वन प्लस वन कितना हो जाएगा टू, तो टू माइक्रोफैराड। सीधा simple answer. Next question number 15, in an ideal transformer the turn ratio N primary upon में N secondary is equal to कितना दे रखा है, वन बाई टू दे रखा है, और जो कॉइल पे पोटेंशियल है वी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या होता है, number of turns in coil के रेशियो के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हम बता सकते हैं। तो वी अपने को सेकेंडरी अपॉन में वी प्राइमरी चाहिए, तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, एन सेकेंडरी अपॉन में एन प्राइमरी के इक्वल करेंगे। एन सेकेंडरी अपॉन में प्राइमरी का जो रेशियो रहेगा वो कितना आ जाएगा, two ratio one, two ratio one अपना कौन सा आंसर करेक्ट हो जाएगा, फोर्थ आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, next question number 16, a thin flat circular disc. Yes, ये देखो डिस्क है, ये डिस्क है, ये डिस्क है, राइट। इसको आपने लिक्विड पे रखा हुआ है, तो सरफेस के साथ कांटेक्ट जो रहेगा वो केवल यहां पे रहेगा। तो excess of pressure, sorry force, extra force कितना लगाना पड़ेगा, वेट के इक्वल फोर्स तो हमें लगाना ही होता है जनरली, हम उसको उठा रहे हैं तो, लेकिन ये लिक्विड पे रखा हुआ है तो एक्स्ट्रा प्रेशर कितना लगाना पड़ेगा, पी एक्स्ट्रा एक्सेस क्या हो जाएगा, टू पाई आर।
ये टू पाई आर डिस्टेंस हो गए सरकमफ्रेंस, और इंटू टी करेंगे। देखो हमारे पास रेडियस दे रखा है, इसका सरफेस टेंशन की वैल्यू दे रखी है, ये सारी वैल्यूज अपन यहाँ पे पुट करके सॉल्व कर लेंगे। एक्सेस ऑफ प्रेशर जो है वो फोर्स अपन कैलकुलेट करेंगे तो इसका आंसर जो आएगा वो 19.8, थर्ड वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इसमें ये थोड़ा सा ध्यान रखना है, वेट को तब कंसिडर करते हैं जब हमारे को टोटल फोर्स पूछता। ये कह रहा है कि वेट से एक्स्ट्रा कितना फोर्स अपने को लगाना होगा, तो एक्सेस में पूछा है वो टू पाई आर इंटू टी कर देंगे, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 17 अपन देखते हैं। A wire of length L and resistance 100 ohm is divided into 10 equal parts. देखो वायर को 10 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे तो क्रॉस सेक्शन एरिया चेंज नहीं होगा, केवल लेंथ चेंज होगी, तो लेंथ के रेशियो में रेजिस्टेंस चेंज हो जाएगा। तो एक जो स्मॉलर पार्ट रहेगा उसका जो रेजिस्टेंस होगा वो कितना हो जाएगा, 100 बाई 10 मींस 10 ओम हो जाएगा। एक स्मॉलर पार्ट का रेजिस्टेंस कितना हो गया, 10 ओम हो गया। The first five are connected in series, पांच से जो स्मॉलर पार्ट है उनको सीरीज में जोड़ दिया, सीरीज में जोड़ेंगे तो एडअप हो जाएगा, कितना हो जाएगा, आर सीरीज का इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा। ठीक है, और फिर रिमेनिंग जो फाइव पार्ट्स हैं उनको पैरेलल में कनेक्ट किया, तो आर बाई एन करते हैं, आइडेंटिकल इक्विवेलेंट आइडेंटिकल रेजिस्टेंस को हम पैरेलल में कनेक्ट करते हैं एन रेजिस्टेंस को, तो आर बाई एन ही होता है, आर बाई एन, तो टेन, टेन बाई फाइव कितना हो जाएगा, पैरेलल का इक्विवेलेंट हो जाएगा 2। ठीक है, अब इसने क्या बोला, the combina-, the two combination are again connected in series, इन दोनों को सीरीज में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 50 प्लस 50, 2, 252, फोर्थ आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ये इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस से रिलेटेड एक छोटा सा क्वेश्चन था, simple question. Next question number 18, the quantities which have the same dimension as those of solid angle. Solid angle dimensionless quantity है, आपको पता है, डायमेंशनलेस। तो डायमेंशनलेस क्वांटिटी और कौन-कौन सी है वो अपने को देखनी है। देखो स्ट्रेन और एंगल दोनों डायमेंशनलेस क्वांटिटी होती है, तो इसके अकॉर्डिंग अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, थर्ड वाला। Question number 19, in above diagram a strong bar magnet is moving towards solenoid 2 from 1। देखो यहां से ये इधर की तरफ मूव कर रहा है, तो इस मैग्नेट के मोशन की वजह से इन दोनों से लिंक्ड फ्लक्स चेंज होगा। फ्लक्स चेंज होगा इसका मतलब डेफिनेटली इंडक्शन होगा। तो इंडक्शन के रिगार्डिंग आपने लेंज लॉ पढ़ा था, कि जिस वजह से इंडक्शन हो रहा है वो उसी चीज का अपोज करेगा। तो हो क्या रहा है, देखो नॉर्थ पोल दूर जा रहा है, तो दूर जाने का अपोज कैसे करेगा, यहां पे साउथ पोल बनेगा, यहां पे क्या बनेगा, साउथ पोल। और यहां पे जब साउथ पोल है तो यहां पे डेफिनेटली क्या रहेगा, नॉर्थ पोल रहेगा इधर की तरफ। ऐसे ही ये साउथ पोल इसके पास जा रहा है, पास जाने का अपोज करेगा, इसका मतलब यहां पे क्या रहेगा, साउथ पोल, और यहां पे क्या बन जाएगा, नॉर्थ पोल बन जाएगा, राइट। तो सोलेनॉइड का नॉर्थ पोल कैस किधर की तरफ होगा, उसके लिए हम right hand thumb rule use करते हैं। करंट फ्लो की डायरेक्शन में कर्लिंग फिंगर्स, थंब जो रहेगा वो टुवर्ड्स नॉर्थ पोल रहेगा। तो देखो ऐसे हम इसको रखेंगे, ऐसे रखेंगे तो ऐसे करंट जा रहा है ए टू बी करंट जाएगा, तो ए टू बी हो जाएगा, इसमें करंट की डायरेक्शन ये हो गई है, ए टू बी हो गई, ठीक है। इसके बाद में हम बात करते हैं सोलेनॉइड टू की। तो इधर की तरफ नॉर्थ पोल है, इसका मतलब इसमें करंट कुछ ऐसे फ्लो करवानी होगी, ऐसे, तो ऐसे डी से स्टार्ट होगी और सी तक आएगी, तो इसका मतलब A to B and C to D. अपना आंसर कौन सा करेक्ट हो रहा है डियर, थर्ड वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। ईएमआई का क्वेश्चन था वो। और ये नेक्स्ट क्वेश्चन 20 वाला क्वेश्चन, ये करंट इलेक्ट्रिसिटी का एक क्वेश्चन है। The terminal voltage of battery whose EMF, EMF E की वैल्यू कितनी दे रखी है, 10, internal resistance 1, when connected through an external resistance of 4 ohm shown figure। तो देखो इससे बैटरी ने इसमें सर्किट में करंट कितना दिया, आई, आई कैसे निकालेंगे अपन, E बाई आर नेट कितना हो जाएगा, small r plus capital R, तो ये 10 बाई 1 प्लस 4 कितना हो जाएगा, 2 एम्पियर हो जाएगा, ठीक है। Terminal voltage V is equal to क्या होता है, ड्यूरिंग डिस्चार्जिंग की बात कर रहे हैं हम लोग, डिस्चार्ज हो रहा है ना, तो E माइनस आई आर, तो E कितना है 10 माइनस आई टू इंटू वन कितना हो जाएगा, 10 माइनस 2 8 वोल्ट। टर्मिनल वोल्टेज कितना रहेगा, 8 रहेगा। ये इसका फर्स्ट आंसर करेक्ट हो जाएगा।
हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, मेरा नाम है सुखदेव चौधरी। NEET 2024 का पेपर हो चुका है और उम्मीद करता हूँ सारे बच्चों ने बहुत अच्छा स्कोर किया होगा। तो आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं अपने इस पेपर का जो फिजिक्स का पोर्शन है उसमें क्वेश्चन नंबर 21 टू 35 तक के क्वेश्चंस का आपके साथ में वीडियो सॉल्यूशन मैं शेयर करूंगा। तो चलिए बच्चों, सबसे पहला क्वेश्चन अपन देखते हैं। देखो क्या करें, the graph which shows the variation of 1 by lambda square and its kinetic energy E, where lambda is the de Broglie wavelength of a free particle. तो बच्चों ध्यान से देखना, देखो आप सब जानते हैं कि जो लेमडा होता है, अपन जानते हैं कि लेमडा इक्वल्स टू क्या होता है, इसको अपन बोल सकते हैं एच अपॉन पी होता है, और पी को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, इसको अपन लिख सकते हैं root of two M, kinetic energy को अपन लिख देंगे यहाँ पे ई लिख देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ से इसका स्क्वायर कर देंगे तो यहाँ से अपने पास से क्या बन जाएगा बताओ, ई डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्या देगा बताओ, वन अपॉन लेमडा स्क्वायर देगा।
अब यहाँ पे ई और आप लेमडा स्क्वायर के बीच में ग्राफ बना रहे हैं, तो ई और लेमडा, ई और वन बाई लेमडा स्क्वायर है, वो दोनों एक दूसरे के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गए, तो यहाँ पे इनके बीच में ग्राफ हो जाएगा स्ट्रेट लाइन, ठीक है ना। तो सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पे आपको ग्राफ बनाने के लिए बोला जा रहा है ई और वन बाई लेमडा स्क्वायर, इन दोनों के बीच में स्ट्रेट लाइन ग्राफ बन जाएगा, तो इसका सेकंड आंसर करेक्ट जाएगा। क्वेश्चन नंबर 22 अपन देखते हैं बच्चों क्या करें। देखो क्या करें, if c is the velocity of light in free space, the correct statement about photon among the following are. तो बात सुनो भाई, अपन जानते हैं कि फोटोन क्या होता है, ठीक है ना, एनर्जी का क्वांटा होता है, ओके, या एनर्जी का अपन बोल सकते हैं पैकेट होता है, उसके बारे में कौन कौन सी स्टेटमेंट्स करेक्ट है। तो सबसे पहले कह रहा है कि the energy of photon is E equal to H nu, बिल्कुल ये प्लांक्स रूल है, तो ये वाला तो करेक्ट है। इसके बाद the velocity of a photon is c, बिल्कुल सीधी सी बात है, स्पीड ऑफ लाइट होती है वो होती है सी, तो फोटोन भी स्पीड ऑफ लाइट से ट्रेवल करता है। The momentum of a photon P equal to क्या हो जाएगा, एच न्यू बाई सी होता है, बिल्कुल अपन जानते हैं, कोई दिक्कत वाली बात ही नहीं है, क्योंकि अपन जानते हैं कि यहाँ पे ई इक्वल टू क्या होता है, ई इक्वल टू होता है एम सी स्क्वायर होता है, तो एम सी स्क्वायर को अपन लिख सकते हैं एम सी इंटू क्या हो जाएगा, सी हो गया, ठीक है ना। और मोमेंटम पूछा जा रहा है तो मास इंटू वेलोसिटी, यही आपके पास मोमेंटम होगा, इसको अपन पी लिख देंगे, तो यहाँ से आपके पास पी इक्वल टू क्या देगा तो ई अपॉन सी बन जाएगा, और ई को अपन क्या लिख सकते हैं, एच न्यू अपॉन में क्या देगा, सी, और यही बोला जा रहा है तो P equal to H nu upon C, तो ये वाला स्टेटमेंट भी क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। और ये कह रहा है कि in a photon elect photon electron collision both total energy and total momentum are conserved, बिल्कुल सही बात है। फोटोन और इलेक्ट्रॉन की जो कोलिजन होती है इसके दौरान क्या होता है कि टोटल एनर्जी और टोटल मोमेंटम दोनों क्या होते हैं, कंजर्व होते हैं, ठीक है ना। तो ये वाला स्टेटमेंट भी बिल्कुल एकदम सही हो जाएगा। फोटोन पजेसेस पॉजिटिव चार्ज, ये वाला स्टेटमेंट है वो क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि फोटोन क्या होता है, मासलेस होता है और उसके साथ में चार्जलेस भी होता है, न्यूट्रल होता है, ये किसी प्रकार का चार्ज पजेस नहीं करता है, तो इस कारण से ये वाला स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो जाएगा। तो ए बी सी और डी ये क्या हो जाएंगे, करेक्ट हो जाएंगे, तो A B C and D, तो आपका फोर्थ स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट जाएगा बच्चों, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ रुख करते हैं अपन। देखो ये रेडियो एक्टिविटी का बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, वैसे रेडियो एक्टिविटी अब की बार सिलेबस से डिलीट कर दिया था, फिर भी ये तो बेसिक क्वेश्चन है, इसमें अल्फा और बीटा पार्टिकल्स की जो प्रॉपर्टी है वो अपने को पूछी जा रही है। रेडियो एक्टिविटी डिलीट करने का मतलब इसके अंदर जैसे रदरफोर्ड सोडी रूल है, रेडियो एक्टिविटी जो डिसइंटीग्रेशन रूल है वो हटा दिए थे, हाफ लाइफ वगैरह, बाकी इस प्रकार की चीजें तो पूछी जा सकती है, कोई इशू नहीं इसके अंदर। तो सबसे पहले अपन देखते हैं कि in the nuclear emission stated above the mass number and atomic number of the product Q respectively. तो Q के बारे में अपन बात करते हैं। सबसे पहले अपने पास X है, इसका जो Z है वो कितना हो जाएगा 82 और इसका A कितना हो जाएगा तो 290 हो जाएगा, ओके। उसके बाद में क्या बोला जा रहा है देखो, ये क्या इमिट करता है तो अल्फा इमिट करता है, तो अगर ये अल्फा इमिट करेगा तो ये क्या बन जाएगा, वाई बन जाएगा। आपको बताया कि अल्फा इमिट करने से जेड तो दो से कम हो जाता है, तो ये तो आपके पास 80 बन जाएगा और ये फोर से डिक्रीज हो जाएगा, तो इसको अपन बोल सकते हैं टू एटी सिक्स हो जाएगा। सही बात है। इसके बाद में आगे चलते हैं अपन, तो एक्स के बाद में क्या रहेगा बताओ, सॉरी वाई के बाद में क्या बन जाएगा, जेड बन जाएगा। और ये क्या कर रहा है बताओ, पॉजिटिव बीटा, यानी एक इलेक्ट्रॉन इमिट कर रहा है, और इलेक्ट्रॉन क्या होता है, पॉजिटिव बीटा। तो पॉजिटिव बीटा अगर इमिट करेगा तो एटी से ये क्या बन जाएगा आपके पास है सेवेंटी नाइन हो जाएगा, ए पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, तो ये आपके पास टू एटी सिक्स बन जाएगा। और उसके बाद में आगे बढ़ते हैं अपन, तो आगे ये क्या, इसको अपन बोल सकते हैं ई पॉजिटिव, यानी पॉजिट्रॉन बोल, बोल सकते हैं इसको, या पॉजिटिव बीटा भी बोल सकते हैं। फिर ये नेगेटिव बीटा इमिट करता है, तो इसको अपन बोल सकते हैं बीटा नेगेटिव। और जब कोई न्यूक्लियस है वो नेगेटिव बीटा इमिट करता है तो उसका जेड है वो एक से इंक्रीज हो जाता है, तो सेवेंटी नाइन से ये क्या बन जाएगा बताओ, एटी बन गया। और जेड के बाद में क्या लिख रखा है, पी लिख रखा है, तो ये पी हो गया, और टू एटी सिक्स का टू एटी सिक्स ही रहेगा अभी, ठीक है ना। और इसके बाद में क्या बोल रखा है बताओ, उसके बाद में ई नेगेटिव, तो ई नेगेटिव क्या होता है भाई, नेगेटिव बीटा होता है, और नेगेटिव बीटा में एटी तो क्या बन जाएगा, एटी वन बन जाएगा, और क्यू हो जाएगा, और ये आपके पास टू एटी सिक्स हो जाएगा, ठीक है ना। तो जेड तो क्या हो जाएगा एटी वन, और ए क्या हो जाएगा टू एटी सिक्स, ठीक है ना। तो टू एटी सिक्स एटी वन, तो two eighty six eighty one second option आपका करेक्ट जा रहा है इसके अंदर, ठीक है बच्चों। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर अपन देखते हैं क्या करें। यह करा है कि at any instant of time the displacement of any particle is given by two T minus one, ऐसा यूनिट आपको दे रखी है, under the influence of force of five newton, the value of instantaneous power is. तो इसकी आपको इंस्टेंटेनियस पावर आपको पूछी जा रही है। तो सिंपल सा फंडा इसके अंदर आपको डिस्प्लेसमेंट दे रखा है, टाइम के रेस्पेक्ट में इसको डिफ्रेंशिएट करके अपन वेलोसिटी कैलकुलेट कर लेंगे और फोर्स को वेलोसिटी से मल्टीप्लाई करके अपन पावर कैलकुलेट कर देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ से अपने पास में जो एस है, इस एस को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ, टू टी माइनस वन हो गया, और अपन जानते हैं कि वी इक्वल टू क्या होता है, D S upon D T हो गया, और टू टी माइनस वन हो गया, तो टू टी का क्या देगा आपके पास टू, वन का क्या देगा जीरो, तो वेलोसिटी क्या देगी आपके पास टू मीटर पर सेकेंड, एस आई में दे रखा है, और पावर पी इक्वल टू क्या होता है बताओ, एफ इंटू वी होता है, एफ क्या देगा फाइव और वी कितना देगा आपके पास टू, तो पावर क्या बन जाएगी आपकी टेन वोट, तो टेन वोट थर्ड आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, ये क्या कर रहा है ध्यान से देखना, देखो the moment of inertia of a thin rod about an axis passing through its midpoint and perpendicular to the rod is twenty four hundred gram centimetre square, the length of the rod is four hundred gram, rod is nearly, ठीक है ना। तो इसका मास आपको दे रखा है और आपको लेंथ इसकी पूछ रखी है, ठीक है ना। तो ध्यान से देखना, देखो ये अपने पास इस प्रकार से कोई रोड है, ये इसका मिड पॉइंट हो गया और ये परपेंडिकुलर एक्सिस होगी। और अपन सब जानते हैं कि इस एक्सिस के about moment of inertia I equal to क्या होता है बताओ, ये सबको पता होता है, M L square by twelve होता है, ठीक है ना। तो यहाँ से अपने को क्या पूछ रखा है बताओ, यहाँ से लेंथ पूछ रहा है इसकी, ठीक है ना। तो लेंथ अपन कैलकुलेट कर देंगे, तो एल स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, एल स्क्वायर इक्वल टू ये देगा आपके पास twelve M, sorry twelve I upon M हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अपन बोल सकते हैं एल इक्वल टू, यहाँ से अपन लिख सकते हैं L equal to twelve I upon M का रूट हो जाएगा ट्वेल्व। और इसके बाद में बात करते हैं कि इसकी आई की बात करते हैं, तो आई कितना देर का आपको तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड सी जी एस में, तो सी जी एस में रहने दो, और अपॉन एम, तो मास कितना देर का आपको बताओ, ये देखो आपके पास फोर हंड्रेड ग्राम हो गया। और इसके बाद यदि इसको अपन सोल्व कर देंगे तो यहाँ से अपने पास जो एल है उसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी, एट पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। तो इसका थर्ड ऑप्शन करेक्ट चला जाएगा, ठीक है बच्चों। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स क्या कर रहा है, ध्यान से देखना। देखो ये कर रहा है कि if the monochromatic source in Young's double slit experiment is replaced by white light then, तो बात सुनो भी ध्यान से देखना, ये आपके पास वाई डी एस सी का सेटअप है, यहाँ पे अपन दो स्लिट लगा देते हैं, एस वन और ये एस टू हो गया, और फिर उसके बाद ये अपने पास स्क्रीन हो गई और ये इसका मिड पॉइंट हो गया, ठीक है ना। अब बात सुनो भाई, यहाँ से एस वन से भी यहाँ पे लाइट है वो यहाँ पे पहुंचती है, और एस टू से भी जो लाइट है वो यहाँ पे इस प्रकार से पहुंचती है। तो एस वन और एस टू दोनों से लाइट यहाँ पे पहुंचती है। अब आपको पता है कि चाहे वॉयलेट हो, चाहे इंडिगो हो, चाहे ब्लू हो, चाहे ग्रीन हो, चाहे येलो हो, चाहे ऑरेंज हो और चाहे रेड हो, सारे के सारे जो कलर्स है वो यहाँ पे क्या करते हैं, जीरो पाथ डिफरेंस के साथ पहुंचते हैं। यानी जो स्क्रीन का मिड पॉइंट है इस पे हर कलर के लिए जो पाथ डिफरेंस है वो क्या होगा, जीरो। तो हर कलर यहाँ पे क्या बनाएगा, सेंट्रल ब्राइट बनाएगा, ठीक है ना। तो सेंट्रल ब्राइट कहाँ पे बनेगा बताओ, यहाँ पे। तो सेंट्रल ब्राइट फ्रिंज यहाँ पे होगी, ओके। और उसके बाद में क्या होगा, इसके आसपास में कुछ आपको कलर्ड जो फ्रिंजेज है वो आपको ऑब्टेन होगी, और उसके बाद में जो फ्रिंज पैटर्न है वो डिसअपियर हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि इस व्हाइट लाइट के अंदर कई सारी वेवलेंथ होती है, तो डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ्स के लिए जो फ्रिंज विड्थ है वो अलग अलग होगी, तो आगे चल करके जो फ्रिंज पैटर्न है वो डिसअपियर हो जाएगा। कारण इसका ये है क्योंकि फ्रिंजेज है वो क्या हो जाएगी, उनका सुपरपोजिशन हो जाएगा या ओवरलैप कर जाएगी, ठीक है ना। तो फिर उसके बाद में अपन बोल सकते हैं there will be central, there will be a central bright White fringe surrounded by a few coloured fringes, ठीक है ना। तो फर्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा इसके अंदर, ठीक है ना। तो सेंट्रल तो ब्राइट बनेगा और उसके चारों तरफ कुछ कलर्ड फ्रिंजेज आपको यहाँ पे ऑब्टेन होने वाली है। चलिए बच्चों क्वेश्चन नंबर 27 क्या करें, a thin spherical shell is charged by some source, source the potential difference between the two points C and P। तो बात सुनो अभी, सबसे पहले अपन बात करते हैं कि ये अपने पास स्फेरिकल शेल हो गया, तो C तो क्या देगा, इसका सेंटर हो गया, और P क्या देगा बताओ, P अपन बोल सकते हैं इसकी सरफेस होगी। अब P पर अगर अपन पोटेंशियल की बात करें तो ये देगा आपके पास VP, और VP इक्वल टू क्या होता है बताओ, सरफेस पे पोटेंशियल K Q upon R हो गया, और C पर बात करते हैं तो VC, तो VC इक्वल टू भी क्या देगा बताओ, के क्यू अपॉन आर, क्योंकि अपन जानते हैं कि सेल के केस में सरफेस पे पोटेंशियल और सेंटर पे पोटेंशियल क्या होता है, बराबर होता है, तो दोनों के बीच में पोटेंशियल डिफरेंस की अगर अपन बात करते हैं तो डेल्टा वी इक्वल टू क्या देगा, जीरो। तो पोटेंशियल डिफरेंस आपके पास है जीरो देगा, सेकंड ऑप्शन आपका करेक्ट जाएगा यहाँ पे। चलिए अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, देखो क्या करें, the output Y of given logic gate is similar to the output of. तो बात सुनो अभी ध्यान से देखना, देखो सबसे पहले देखो ये आपके पास है क्या है, ए है, और यहाँ पे ये कौन सा गेट है, नैंड गेट है, और नैंड गेट के दोनों टर्मिनल्स को अगर आपने जैसे जोड़ दिया तो ये क्या बन जाएगा, नॉट गेट बन जाएगा। तो इसका आउटपुट क्या बन जाएगा, ए बार बन जाएगा, और ये क्या अभी नॉर गेट है, और नॉर गेट के दोनों टर्मिनल्स को जोड़ दिया तो ये भी क्या बन जाएगा, नॉट गेट बन जाएगा। तो इसको भी अपन क्या बोल देंगे बताओ, बी बार बोल देंगे। तो यहाँ से आपके पास जो वाई है उस वाई को अपन क्या बोल सकते हैं, क्या देगा आपके पास ए बार, और इसके बाद में बी बार हो गया, और ये आपके पास नॉर गेट है तो प्लस बार हो जाएगा। तो इसको अपन लिख सकते हैं y equal to A bar bar B bar bar और प्लस का क्या बना देंगे, डॉट। डी मॉर्गन थ्योरम अपन अप्लाई कर देंगे यहाँ पे, तो ये बन जाएगा आपके पास ए डॉट बी, और ये कौन सा गेट होता है, एंड गेट होता है। सेकंड ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 29 क्या करे, a logic circuit provides the output Y as per the following truth table. तो ध्यान से देखना, देखो अपन अगर इसको थोड़ा सा एनालाइज करते हैं तो अपन इसके अंदर देखेंगे कि जो यहाँ पे बी और वाई है इनके अंदर एक रिलेशन आपको देखने को मिलेगा। बी अगर कितना भी जीरो है तो ये आपका वन हो गया, ये अगर वन है तो ये जीरो हो गया, ये जीरो है तो ये वन हो गया, ये वन है तो ये जीरो हो गया। इसका मतलब आपका जो आउटपुट वाई है वो क्या देगा, बी का उल्टा हो जाएगा। तो सिंपली अपन लिख सकते हैं वाई इक्वल टू क्या देगा बताओ, बी बार हो जाएगा। तो वाई इक्वल टू क्या देगा, बी बार। फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा इसके अंदर।
क्वेश्चन नंबर क्या है अभी 30। तो 30 क्या कर रहा है, ध्यान से देखना, देखो ये कह रहा है कि tightly wound 100 turns coil of radius 10 centimeter carries a current of 7 ampere. The magnitude of magnetic field at the center of the coil is, take permeability of free space 4.2 10 to the power minus 7 ऐसा यूनिट्स होती है, ये अपने को पता ही है। तो इसका सिंपल सा फॉर्मूला होता है, तो B इक्वल्स टू क्या होता है, ये होता है आपके पास mu naught N I upon में क्या देगा आपके पास टू आर हो जाएगा। तो म्यू नॉट को अपन वैल्यू पुट कर देंगे 4 pi into ten to the power minus का सेवन हो गया, और एन कितना देर का आपको बताओ 100 दे रखा है, और करंट कितने देर की है बताओ 7 दे रखा है, ठीक है ना। तो mu naught N I upon क्या देगा आपके पास 2, और आर कितना देर का है बताओ 10 सेंटीमीटर, तो 10 सेंटीमीटर को अपन क्या बोल सकते हैं बताओ, ये हो जाएगा आपके पास 0.1 मीटर हो गया। ओके, तो इसके बाद में क्या लिख सकते हैं इसको अपन बताओ, तो ये बन जाएगा आपके पास फोर, फोर हो गया, और पाई को अपन क्या लिख सकते हैं बताओ 22/7 हो गया, तो 22/7 और इंटू यहाँ पे इसको मैं लिख सकता हूँ, क्या लिख सकता हूँ अभी ten to the power minus seven, इसको इसके साथ में ले लूंगा ten to the power minus five हो गया, और ये भी ten to the power minus one है तो ten to the power minus four हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपके पास ten to the power minus four, और इंटू में क्या देगा सेवन हो गया, और अपॉन में क्या देगा आपके पास में टू हो जाएगा जी, ठीक है ना। तो यहाँ पे अपन क्या कर सकते हैं, सेवन से सेवन को कैंसिल आउट कर देंगे, ओके, और फोर बाई टू क्या बन जाएगा आपके पास में टू बन जाएगा, तो ये आपके पास में टू बन गया, और twenty two into four, twenty two into two कितना देगा आपके पास में फोर्टी फोर, तो फोर्टी फोर इंटू क्या देगा आपके पास में ten to the power minus का फोर हो गया, ये टेस्ला, तो इसको अपन क्या बोल सकते हैं four point four into ten to the power minus का थ्री टेस्ला हो गया, तो फोर पॉइंट फोर मिली टेस्ला, तो four point four milli tesla first option आपका करेक्ट चला जाएगा इसके अंदर। ओके, क्वेश्चन नंबर 31 क्या करें, the mass of a planet is one by tenth that of the earth and its diameter is half that of the earth, the acceleration due to gravity on that planet. अपन जानते हैं कि जी अर्थ इक्वल्स टू क्या होता है बताओ, G M upon R square, और इसकी वैल्यू आपको सबको मालूम है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर होती है। इसके बाद में जी प्लेनेट इक्वल्स टू जी हो गया, तो मास कितना हो जाएगा वन बाई टेन हो गया, तो एम बाई टेन पुट कर दो इसको आप। इसके बाद में Diameter is half that of the earth, तो डायमीटर अगर हाफ होगा तो रेडियस भी हाफ हो जाएगी, तो आर बाई टू हो गया, स्क्वायर कर दोगे तो क्या देगा आपके पास R square divided by four हो गया, ठीक है ना। तो ये फोर बाई टेन तो कितना देगा पॉइंट फोर हो गया, और point four into G M by R square को नाइन पॉइंट एट अपन बोल देंगे, तो ये आपके पास हो जाएगा नाइन पॉइंट एट, ठीक है ना। तो इसको अगर अपन सोल्व कर देंगे तो ये आपके पास में क्या बन जाएगा, इसको अपन बोल सकते हैं three point nine two metre per second square. तो सेकंड ऑप्शन यहाँ पर आपका करेक्ट हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टी टू क्या कर रहा है, ये कह रहा है कि a particle moving with uniform speed in a circular path maintains. अब ध्यान से देखना, देखो पार्टिकल सर्कुलर पाथ पे इस प्रकार से मूव कर रहा है, ठीक है। तो क्या होता है, तो फर्स्ट कह रहा है कि constant velocity but varying acceleration. देखो वेलोसिटी तो कांस्टेंट होने का सवाल ही नहीं है, क्योंकि इस पॉइंट पे इसकी वेलोसिटी की डायरेक्शन ये है और इस पॉइंट पे इसकी जो वेलोसिटी है उसकी डायरेक्शन ये है। अगर इसकी स्पीड कांस्टेंट है तो इसकी वेलोसिटी है वो तो वेरिएबल होगी, क्योंकि वेलोसिटी एक वेक्टर क्वांटिटी, इसकी डायरेक्शन यहाँ पे चेंज होती रहती है, इस कारण से वेलोसिटी क्या हो जाएगी, वेरिएबल हो जाएगी। तो फर्स्ट तो क्या देगा बताओ, इनकरेक्ट हो गया। इसके बाद है सेकंड क्या करा है, varying velocity and varying acceleration, ठीक है ना। तो ये varying velocity and varying acceleration ये बात सही है। एक बार अपन ये चेक करें थर्ड, थर्ड क्या करें, कांस्टेंट वेलोसिटी। वेलोसिटी कांस्टेंट हो ही नहीं सकती क्योंकि इसका मैग्नीट्यूड भले ही कांस्टेंट है बट डायरेक्शन क्या हो जाएगी बताओ, चेंज हो जाएगी। कांस्टेंट एक्सेलरेशन, देखो एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं हो सकता, कैसे नहीं हो सकता, क्योंकि इस पॉइंट पर अगर अपन बात करते हैं तो सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन ये होगी और यहाँ पे सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन की डायरेक्शन ये हो जाएगी। ये आपके पास एसी और ये एसी हो गया, तो एसी अब वो किसके बराबर होता है, वी स्क्वायर अपॉन आर के बराबर होता है। तो सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड भले ही कांस्टेंट है बट डायरेक्शन इसकी चेंज हो रही है, इस कारण से कांस्टेंट एक्सेलरेशन अपन नहीं बोल सकते। तो अपन थर्ड ऑप्शन के, सेकंड ऑप्शन के साथ में जाएंगे। ये कह रहा है कि varying velocity and varying acceleration, velocity भी वेरिएबल है, इसका मैग्नीट्यूड है वो कांस्टेंट है, डायरेक्शन वेरिएबल है, और इसका एक्सेलरेशन है उसका भी मैग्नीट्यूड कांस्टेंट है, डायरेक्शन वेरिएबल है, ठीक है ना। तो वेलोसिटी और एक्सेलरेशन दोनों क्या हो जाएंगे बताओ, वेरिएबल हो जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन अपना करेक्ट हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री क्या करें, ये बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत बार आपने अपने क्वेश्चन पेपर के अंदर देखा होगा। तो यहाँ पे अपने को इन दोनों के बीच में कॉन्टेक्ट फोर्स पूछ रखा है, तो इस पूरे को अपन एक सिस्टम अज्यूम कर लेते हैं। तो पूरे सिस्टम का एक्सेलरेशन क्या देगा, ए इक्वल टू ये देगा आपके पास नेट फोर्स अपॉन क्या देगा अब तो टोटल मास हो गया, इसको अपन बोलेंगे एम नेट बोल देंगे। तो नेट फोर्स क्या देगा अब तो टेन हो गया, और नेट मास कितना देगा टू प्लस थ्री क्या, क्या देगा अब तो फाइव हो गया। तो टेन बाई फाइव कितना देगा आपके पास टू मीटर पर second square, ये इसका एक्सेलरेशन हो गया। इसके बाद में अपन एक काम करते हैं, इस वाले ब्लॉक का फ्री बॉडी डायग्राम बना देते हैं। आप देख सकते हैं कि इस वाले ब्लॉक को आगे कौन ट्रेवल करवा रहा है, कौन चला रहा है, कॉन्टैक्ट फोर्स। तो ये वाला ब्लॉक हो गया, तो इस पे जो कॉन्टैक्ट फोर्स है इसको अपन बोल देते हैं एन बोल देते हैं। तो नेट फोर्स इक्वल टू एम हो जाएगा, तो इस पे नेट फोर्स एन ही हो गया, आगे की तरफ लगने वाला एन इक्वल टू एम, इसका मास कितना देगा थ्री और सिस्टम का एक्सेलरेशन कितना देगा टू, तो यहाँ से एन इक्वल टू कितना देगा बताओ सिक्स न्यूटन। तो फर्स्ट ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा इसके अंदर। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर क्या कर रहा है, ये कह रहा है कि an unpolarised light beam strikes a glass surface at Brewster angle then. देखो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ इसके अंदर, ये अपने पास कोई सरफेस है, इसके ऊपर अपन इस प्रकार से कोई लाइट इंसिडेंट करवाते हैं और ये लाइट अपन किस एंगल पे, आईपी पे, जिसको अपन बोल सकते हैं पोलराइजिंग एंगल या ब्रेवेस्टर एंगल बोल सकते हैं। इसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड है जिसको अपन लाइट वेक्टर भी बोल सकते हैं, उसके इस प्रकार से ये वाले कंपोनेंट्स भी होते हैं जो कि इन द प्लेन है और प्लेन के परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स भी होते हैं। तो ये आपके पास क्या होता है कि अनपोलराइज्ड लाइट हो गई। अब यहाँ पे अगर ये वाला एंगल है वो ब्रेस्टर एंगल के बराबर है, तो इस केस में आपकी जो रिफ्लेक्टेड लाइट है वो तो क्या देगी बताओ, प्लेन पोलराइज्ड लाइट हो जाएगी, और इसके अंदर जो परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स होते हैं वो एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है ना, परपेंडिकुलर कंपोनेंट्स होते हैं वो इसके अंदर एग्जिस्ट करते हैं। तो ये तो अपने पास क्या देगी, प्लेन पोलराइज्ड लाइट हो गई, हंड्रेड परसेंट प्लेन पोलराइज्ड है। और इसके बाद में यहाँ पर जो रिफ्लेक्टेड लाइट है उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर इस प्रकार से यूं, उसके अंदर इस प्रकार से ये वाले कंपोनेंट्स भी होते हैं और साथ में कुछ ये वाले कंपोनेंट्स भी होते हैं। तो ये क्या होती है बताओ, ये पार्शियली पोलराइज्ड होती है। क्या होती है, पार्शियली पोलराइज्ड। तो यहाँ पे जो रिफ्लेक्टेड है वो हंड्रेड परसेंट पोलराइज्ड और जो ये क्या होती है, पार्शियली पोलराइज्ड होती है। तो ये कह रहा है कि the reflected light will be completely polarized but the refracted light will be partially polarized। तो सेकंड ऑप्शन अपना यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा इसके अंदर। लास्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव क्या कह रहा है देखो बच्चों, ये कह रहा है कि given below are two statements, दो स्टेटमेंट्स यहाँ पे दे रखे हैं। तो statement first, atoms are electrically neutral as they contain equal number of positive and negative charges. बिल्कुल सही बात है, क्योंकि कोई भी जो एटम है इसके पास में जितना पॉजिटिव चार्ज होता है उतना नेगेटिव चार्ज होता है, इसकी वजह से वो क्या होता है, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल होता है। अपन जानते हैं कि किसी भी एटम के पास में इलेक्ट्रॉन्स की फॉर्म में नेगेटिव चार्ज होता है और सेम अमाउंट का पॉजिटिव चार्ज किसमें होता है, न्यूक्लियस में होता है, प्रोटॉन्स की फॉर्म में। ओके, तो ये वाला स्टेटमेंट तो क्या हो जाएगा तो बिल्कुल एकदम करेक्ट हो गया। सेकंड स्टेटमेंट क्या करा है, ये करा है कि atoms of each element are stable and emit their characteristic spectrum. तो atoms of each element are stable, तो ये वाली बात गलत हो गई यहाँ पे, क्योंकि कह रहा है कि atoms of each element यानी हर एलिमेंट की जो एटम्स होते हैं वो क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। जबकि अपन जानते हैं कि कुछ एटम्स होते हैं वो क्या होते हैं, रेडियो एक्टिव होते हैं, और रेडियो एक्टिव होने की वजह से वो क्या करते हैं, डिसइंटीग्रेट होते रहते हैं, और रेडियो एक्टिव डिसइंटीग्रेशन की वजह से वो स्टेबिलिटी गेन करने की कोशिश करते हैं, तो वो पहले से तो स्टेबल होते नहीं है, तो atoms of each element are stable, तो ये बात गलत होगी, तो इसको मैं बोल दूंगा इनकरेक्ट हो गया। ओके, तो first statement is correct and second is incorrect. तो statement first is correct but statement second is incorrect, तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन मेरा आंसर है, ठीक है ना। तो मैंने यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 21 से लेकर के 35 तक, 21 से लेकर के 35 तक के जो क्वेश्चन है इनका वीडियो SOLUTION आपके साथ में किया, और उम्मीद करता हूं कि आपने सारे के सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझे होंगे। Thank you very much.
Hello students, myself Sandeep Shekhawat, senior physics faculty CLC Sikar. NEET 2024 के फिजिक्स पेपर SOLUTION में अपन क्वेश्चन नंबर 36 से क्वेश्चन नंबर 50 तक डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन नंबर 36 से अपन स्टार्ट करते हैं। इसमें गिवन है, if the plates of a parallel plate capacitor connected to a battery are moved close to each other, मतलब कोई भी पर्टिकुलर कैपेसिटर है, बैटरी से कनेक्टेड है, उनकी प्लेट्स के बीच में सेपरेशन को अपन डिक्रीज कर रहे हैं, तो given statements A B C D और ई को अपन जस्टिफाई करना है, जो दिया हुआ है वो कौन सा करेक्ट है और कौन सा इनकरेक्ट है। ठीक है, तो सबसे पहले अपन बात करते हैं the charge stored in the in it increases. तो सबसे पहले तो कैपेसिटर की बात करें, और अगर ये बैटरी से कनेक्टेड है, कनेक्टेड स्टेट में जो पोटेंशियल आपने अप्लाइड किया वो पोटेंशियल तो कैसा रहेगा, कांस्टेंट रहेगा, राइट। अगर मैं कैपेसिटेंस की बात करूं तो कैपेसिटेंस C इक्वल्स टू अपन ये जानते हैं A epsilon naught by D है, और अगर मैं D को डिक्रीज करूंगा तो कैपेसिटेंस क्या होगा, इंक्रीज होगा। और इस कंडीशन से Q इक्वल्स टू CV अगर अपन बात करते हैं तो Q इक्वल टू CV से अगर C इंक्रीज होगा तो चार्ज भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। ठीक है, और अगर मैं बात करता हूं Q बाई V के रेशियो की, तो Q बाई V का रेशियो कौन रहेगा, C, तो C भी क्या करेगा बताओ, इंक्रीज करेगा। कुछ ऑप्शन अपन डिस्कस करते हैं। पहला अपने को गिवन है the charge stored in it increase, बिल्कुल करेक्ट है। Second the energy stored in it decreases, तो एनर्जी स्टोर्ड की अपन बात कर लेते हैं। Energy stored in capacitor this is equals to half CV square, V constant है जैसा कि अपन जानते हैं ये बैटरी से कनेक्टेड है, बट कैपेसिटेंस बढ़ने के कारण इसमें स्टोर्ड एनर्जी बढ़नी चाहिए, और यहां पे क्या दे रखा है, डिक्रीज, तो ऑप्शन बी जो स्टेटमेंट बी है वो गलत हो जाएगा। स्टेटमेंट सी की बात करते हैं, इट्स कैपेसिटेंस इंक्रीजेस, बिल्कुल सही है, अपन डिस्कस कर चुके हैं। The ratio of charge to its potential remains the same, charge to its potential remains the same, same नहीं रहेगा, क्या करेगा, इंक्रीज करेगा, तो अपन ये बोल देते हैं ऑप्शन जो स्टेटमेंट डी है वो भी कैसा है, इनकरेक्ट है। The product of charge and voltage increases, अगर मैं चार्ज और वोल्टेज की बात करता हूं तो Q इंटू V, और Q को अपन लोग लिख सकते हैं CV, तो ये हो जाएगा CV स्क्वायर, तो C इंक्रीज करने के कारण चार्ज और पोटेंशियल का प्रोडक्ट भी क्या करेगा, इंक्रीज करेगा। That's why option 4 will be correct, क्योंकि स्टेटमेंट ए statement C and statement E, ये तीनों क्या हैं, करेक्ट हैं और बाकी दो के इनकरेक्ट है, राइट। चलिए क्वेश्चन नंबर 37 डिस्कस करते हैं। इसमें स्टेटमेंट, क्वेश्चन गिवन है, the following graph represents the temperature volume curves of an ideal gas where T is the temperature and V is the volume at three pressures P1, P2 and P3. Charles law को फॉलो कर रहा है तो अपने को प्रेशर्स के अंदर रिलेशन डिफाइन करना है कैसा होगा, ठीक है। अगर अपन चार्ल्स लॉ की बात करें तो चार्ल्स लॉ में अपन ये बोल देते हैं pressure of the gas will be constant, मतलब एक कांस्टेंट प्रेशर के ऊपर अपन टेम्परेचर और वॉल्यूम ग्राफ बना सकते हैं। टेम्परेचर और वॉल्यूम ग्राफ की अगर हम बात करें तो यहाँ का जो स्लोप आएगा उस स्लोप को अपन लोग लिख सकते हैं dt by dv, और अगर इन जनरल मैं नोट भी करना चाहूं तो t by v भी अपन लोग बोल सकते हैं, ठीक है। अब ideal gas equation, ideal gas equation अपन लिख सकते हैं PV this is equals to nRT। अगर मैं यहां पर स्लोप की बात करता हूं तो स्लोप dt by dv जो आएगा this will be directly proportional to pressure of the gas, और जहां पर इसका मतलब इसका स्लोप ज्यादा होगा वो प्रेशर भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो अगर अपन इनसे एनालिसिस करते हैं डॉटेड लाइन जो अपने को गिवन है, तो फर्स्ट लाइन का स्लोप ज्यादा है सेकंड से और फिर थर्ड से, तो अपन ये बोल सकते हैं P1 greater than P2 greater than P3, that's why the option number second will be the correct answer, ठीक है। स्लोप से चेक कर सकते हैं, स्लोप से एनालिसिस कर सकते हैं। आइडियल गैस का दे रखा है, टेम्परेचर और वॉल्यूम का slope dt by dV proportional to P आ रहा है, प्रेशर आ रहा है, इससे अपन ऑप्शन टू को अप्रोप्रिएट मान सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 38 देखें, choose the correct circuit which can achieve the bridge balance, है ना, मतलब बैलेंस स्टेट को कौन गेन कर सकता है ये अपने को चेक करना है। तो सबसे पहले बात समझो ध्यान से, देखो कि डायोड को अपन ने यहां पर यूज में लिया हुआ है, ठीक है। तो डायोड यूज है तो सबसे पहले डायोड के बारे में अपने को ये चेक भी करना पड़ेगा कि ये सर्किट को ओपन रखेगा या सर्किट को अपन ये बोल सकते हैं शॉर्ट सर्किट करेगा, ओपन सर्किट बनाएगा, कैसा बनाएगा, ये अपन एनालिसिस कर लेते हैं पहले। तो सबसे पहले तो अगर अपन इस डायोड की बात करते हैं, बात समझें, ये डायोड यहां पर अगर मैं पोलरिटी चेक करता हूं ये नेगेटिव पोलरिटी है, इसका मतलब डायोड कौन से कॉन्फ़िगरेशन के अंदर होगा, फॉरवर्ड बायस में होगा। फॉरवर्ड बायस में होगा तो ये वाला डायोड अगर आइडियल डायोड है तो इस 5 ओम को क्या कर सकता है, शॉर्ट सर्किट कर सकता है। शॉर्ट सर्किट करेगा, इसका मतलब यहाँ बैलेंसिंग स्टेट गेन करना पॉसिबल नहीं है, तो ऑप्शन 1 अपने पास में पॉसिबल नहीं होगा। फिर आते हैं ऑप्शन नंबर सेकंड पे। ऑप्शन नंबर सेकंड में देखिए पॉजिटिव पोलरिटी यहां से कनेक्टेड है, तो डायोड अगर अपन ये बोलेंगे कौन से कॉन्फ़िगरेशन में आ गया बताओ, रिवर्स बायस में आ गया। रिवर्स बायस में आते ही इसने कौन सा सर्किट बना दिया, ओपन सर्किट बना दिया, तो ये कंडक्ट ही नहीं करेगा और कंडक्ट नहीं करेगा तो करंट का फ्लो भी नहीं होगा। ऐसे अगर अपन ऑप्शन नंबर 4 को एनालिसिस करते हैं, ऑप्शन नंबर 4 में भी ये कौन से कंडीशन के अंदर है, रिवर्स बायस में, तो ये भी कंडक्ट नहीं करेगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर 3 को अगर अपन बात करें ऑप्शन नंबर थ्री में भी ये तभी पॉसिबल है। जैसे मान लेते हैं कि इस डायोड को मैं आइडियल डायोड मान लूं, तो आइडियल डायोड का तो रेजिस्टेंस कितना हो गया, जीरो हो गया। इसका मतलब ये नॉन आइडियल मान करके अपन को उसको सॉल्व करना है। और इस डायोड का पहली बात तो ये फॉरवर्ड बायस में है क्योंकि इसका नेगेटिव पोलरिटी यहां से कनेक्टेड है। अब अगर मान लेते हैं इस डायोड का कोई पर्टिकुलर रेजिस्टेंस हो जाए तो 10 by 10 this will be equals to 15 by 5 plus resistance of diode. अगर ये बैलेंस करेगा तो बैलेंसिंग स्टेट आ सकता है, और अपन ये बोल सकते हैं 15 का वैल्यू इज इक्वल्स टू आएगा 5 प्लस में आर डी, बराबर इसलिए ले लिया क्योंकि इन दोनों का रेशियो किसके बराबर आएगा, 1 के। तो आर डी जो अपने पास आएगा उसका एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस मैं गेन कर सकता हूं। तो यहां से अगर अपन देखें नॉन आइडियल डायोड हो और अगर इस सर्किट की अपन बात करें जो ऑप्शन नंबर थ्री में अपने को गिवन है, ये बैलेंस स्टेट को गेन कर सकता है। ओके, क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखें, मैग्नेटिज्म से है। A sheet is placed on horizontal surface in front of a strong magnetic pole. A force is needed to, है ना, मतलब कोई भी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक पोल है, उस मैग्नेटिक पोल के सामने अगर अपन ये बोलते हैं हॉरिजॉन्टल सरफेस पर आ, कोई भी सीट रखी हुई है और जो अपने को स्टेटमेंट गिवन है उन स्टेटमेंट्स में उन सीट के मटेरियल की नेचर अपने को गिवन है। तो पहला स्टेटमेंट ये कह रहा है hold the sheet there if it is magnetic. देखो क्या होगा, मैग्नेटिक में तो कोई सा भी हो सकता है, पैरा फेरो डाई कोई सा भी आ सकता है। अगर स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक पोल के सामने अपन ने इसको रखा तो इसमें पोलराइजेशन आएगा, मतलब ये मैग्नेटाइज होंगे, और मैग्नेटाइज होंगे तो इसमें मैग्नेटिक पोल्स का फॉर्मेशन होगा, और मैग्नेटिक पोल्स हो सकता है ये जो स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक पोल अपन ने रखा हुआ है, हो सकता है अगर वो पैरा एंड फेरो हो तो उनको अट्रैक्ट करे, और डायमैग्नेटिक हो तो उसको क्या करे, रिपेल करे। तो उसको अगर अपने को स्टेबल रखना होगा तो अपने को एक एक्सटर्नल फोर्स की रिक्वायरमेंट होगी उस अट्रैक्शन और रिपल्सन के इफेक्ट को मैनेज करने के लिए या उसको बैलेंस करने के लिए। तो पहला आ, जो स्टेटमेंट अपने को गिवन है वो अपन मान सकते हैं कि ये करेक्ट है, ठीक है। दूसरा देखें, hold the sheet there if it is non magnetic. तो देखो नॉन मैग्नेटिक होगा तो इसमें तो आ, कोई मैग्नेटाइजेशन नहीं आएगा, किसी प्रकार का फोर्स डेवलप नहीं होगा। तो ये स्टेटमेंट जो अपने पास में बी वाला स्टेटमेंट है ये अपने लिए सुटेबल नहीं है, अपने लिए कोई काम का नहीं है, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी की बात करते हैं, move the sheet away from the pole with uniform velocity if it is conducting. देखिए अगर कंडक्टिंग मटेरियल है और अगर मैग्नेटिक पोल के सामने अपन उसको डिस्प्लेस कर रहे हैं तो उसमें से उसके वॉल्यूम में से जो फ्लक्स चेंज आता है, फ्लक्स चेंज के कारण उसमें ईडी करंट डेवलप हो सकते हैं, और ईडी करंट अगर डेवलप होंगे तो वो रेजिस्ट करेगा अपने इसके डिस्प्लेसमेंट का। तो अगर अपने को उस रेजिस्टेंस को अगर उसको अपने को मैनेज करना है या बैलेंस करना है, कांस्टेंट वेलोसिटी से चलाना है, तो एक्सटर्नल फोर्स एक रिक्वायर्ड होगा। दैट्स वाई ऑप्शन सी भी अपन क्या मान सकते हैं, करेक्ट होगा, ठीक है। और ऑप्शन नंबर डी में तो वैसे ही non conducting and non polar दे रखा है, तो अपन ये मान सकते हैं ये सूटेबल नहीं होगा। तो अपन ऑप्शन से अगर चेक करते हैं तो ऑप्शन ए एंड सी ये अपने को ऑप्शन नंबर फोर में गिवन है, राइट।
चलिए जी, क्वेश्चन नंबर 40 देखें। A parallel plate capacitor is charged by connecting it to a battery through a resistor. If I is the current in the circuit, then in the gap between the plates is. देखिए थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है, डिस्प्लेसमेंट करंट अपन पढ़ते हैं ईएम वेव चैप्टर को जब अपन स्टार्ट करते हैं मैक्सवेल्स की इक्वेशन से, तो अपन ये जानते हैं कि जो टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फील्ड होता है, टाइम वेरिंग मैग्नेटिक फील्ड जो होता है, इनके वेरिएशन के कारण अपन टाइम वेरिंग इलेक्ट्रिक फ्लक्स की अगर अपन बात करते हैं उसके कारण डिस्प्लेसमेंट करंट डेवलप होता है। और डिस्प्लेसमेंट करंट की अगर अपन बात करते हैं तो डिस्प्लेसमेंट करंट और सर्किट का मेन करंट दोनों बराबर होते हैं। तो इसमें से कोई एक ऐसा स्टेटमेंट अपने को दिया हो, फर्स्ट है displacement current of the magnitude equal to I flows in direction opposite to that of I, नहीं होगा। डिस्प्लेसमेंट करंट ऑफ मैग्नीट्यूड ग्रेटर भी नहीं होगा, there is no current. And option number 4 है displacement current of the magnitude equal to I flows in same direction as I, ठीक है, option 4 will be the correct answer. Question number 41 देखें भाई। Small telescope has an objective of focal length 140 centimeter and an eyepiece of focal length 50. The magnifying power. देखिए सिंपल बात है, अगर अपन बहुत डिस्टेंट ऑब्जेक्ट को देखते हैं तो मैग्निफिकेशन जो होता है वो F naught by F E के बराबर होता है। डेटा अपन को गिवन है, ये 140 सेंटीमीटर है और ये 5 सेंटीमीटर है, दोनों को अगर अपन डिवाइड करते हैं magnification will be 28। Question number 42 देखें, the velocity versus time plot of the motion of the body shown in below, ठीक है, और इसका एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ अपने को चेक करना है। तो देखो बहुत सिंपल सी बात समझे, यहां वेलोसिटी जीरो है, इसका मतलब एक्सेलरेशन भी जीरो होगा, पार्टिकल रेस्ट पर है। यहां का स्लोप अगर मैं चेक करता हूं पॉजिटिव एंड कांस्टेंट है तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव होगा एंड कांस्टेंट होगा। यहां की बात करें वेलोसिटी कांस्टेंट है, इसका मतलब फिर से एक्सेलरेशन कितना होगा, जीरो होगा। यहां नेगेटिव एंड कांस्टेंट है तो मैं बोल सकता हूं एक्सेलरेशन का जो आएगा वो अपने पास में नेगेटिव होगा और कैसा होगा, कांस्टेंट होगा, ठीक है। तो ऐसा कोई ग्राफ अपन चेक कर लेते हैं, zero positive constant, zero negative constant. तो ऐसा अपने को एक ही ग्राफ के अंदर मिल रहा है, कौन से वाले में, फर्स्ट में, zero positive constant, zero and negative constant, right. Question number 43 देखें, metallic bar of Young's modulus given है, coefficient of linear thermal expansion given है और area of cross section defined है। ये कह रहा है the compressive force developed in it is, ठीक है। अगर अपन थर्मल स्ट्रेस की बात करते हैं, जैसे मान लीजिए कि दो सपोर्ट के बीच में अगर किसी वायर को अगर अपन बात करें तो thermal stress F by A this is equals to Y into alpha into delta theta, delta theta is change in temperature. ये तो हो गया स्ट्रेस, बट फोर्स पूछा है तो force F equals to Y A alpha into delta theta. Values अपने को यहाँ गिवन है, यंग मॉडुलस कितना गिवन है, 0.5 into ten to the power 11, एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन, साथ साथ यूनिट भी चेक करते जाएं कितना गिवन है, ten to the power minus three, ठीक है। जो अपने पास में कॉफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन है उसका वैल्यू भी अपने को गिवन है, अ, ten to the power minus five given है, राइट, ठीक है। और टेम्परेचर में जो चेंज है उसको मैं लिख सकता हूं जीरो टू हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, तो चेंज इन टेम्परेचर को टेन टू दी पावर टू मान सकते हैं, ठीक है। यहां से अगर अपन वैल्यू को एनालिसिस करें तो ये आ जाएगा पावर इलेवन, ये आ जाएगा थर्टीन पावर और ये हो गया एट, तो मैं लिख सकता हूं zero point five into ten to the power five, अ, लिख सकते हैं, ठीक है। तो इसको अगर अपन सिंप्लीफाई करके लिखें तो आंसर जो आ जाएगा अपना fifty into ten to the power three newton. Forty four देखें, इसमें गिवन है टेन माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर है और इस कैपेसिटर के अंदर अपने को, अ, कनेक्टेड है किसी ऑल्टरनेटिंग वोल्टेज सोर्स है, and the peak value of current पूछा है अपने को, पाई का वैल्यू थ्री पॉइंट वन फोर यूज करना है। देखिए जो भी वैल्यू अपने को यहां गिवन होती है ये जब तक मेंशन ना हो तो अपन इसको आरएमएस वैल्यू मानते हैं। तो अगर मैं बोलूं कि यहां पे अपने पास में वीआरएमएस जो है दिस इज इक्वल्स टू टू वन जीरो वोल्ट, ठीक है जी। अगर मैं फ्रीक्वेंसी की बात करता हूं, this frequency this is equals to fifty hertz. अगर सर्किट में जो, अ, एलिमेंट कनेक्टेड है वो कैपेसिटर कनेक्टेड है, तो कैपेसिटर का अगर मैं, अ, रेजिस्टेंस के तौर पे काम में लेते हैं तो अपन इसको बोलते हैं कैपेसिटिव रिएक्टेंस होता है, एक्ससी इसको बोला जाता है, ठीक है। तो अगर यहां पे मेंशन करें peak value of current I naught को अगर मैं डिफाइन करता हूं तो I naught this is will be equals to peak value of voltage divided by XC. And peak value अपने को यहां गिवन नहीं है, कौन सी वैल्यू गिवन है, आरएमएस, ठीक है। तो अगर इसको मैं पीक में कन्वर्ट करना चाहूंगा तो आ जाएगा two one zero into root two. अपन जानते हैं वी नोट बराबर, सॉरी वी आर एम एस बराबर होता है वी नोट बाई रूट टू, तो वी नोट हो जाएगा root two times of V R M S, ठीक है। एक्स सी की अगर अपन बात करें तो वन अपॉन ओमेगा सी है, ओमेगा सी ऊपर जाएगा तो अपन लोग इसको लिख सकते हैं two pi F into C, right. Value सब अपने को गिवन है, ये वैल्यू गिवन है, पाई एफ फ्रीक्वेंसी गिवन है, फ्रीक्वेंसी कितना गिवन है बताओ, फिफ्टी हर्ट्ज, ठीक है। कैपेसिटेंस यहाँ पे गिवन है टेन माइक्रोफैरेड, तो पीक वैल्यू ऑफ जो करंट अपने पास में बनेगा I naught this is equals to two one zero into root two, two into three point one four, frequency जो गिवन है वो गिवन है फिफ्टी हर्ट्ज, ठीक है। सी जो कैपेसिटेंस गिवन है उसको टेन माइक्रोफैरेड, तो ten into ten to the power minus six, ठीक है। डेटा को अपन लोग सॉल्व कर सकते हैं, सॉल्व करने पर जो अपने पास में आंसर आएगा this will be equal to zero point nine three ampere, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास में है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव।
क्वेश्चन नंबर 45 में गिवन है, दो हीटर हैं अपने पास में जिनके पावर डिफाइंड है 1 किलोवाट और 2 किलोवाट, ठीक है। दोनों को पहले सीरीज में कनेक्ट किया है, उसके बाद में पैरेलल में कनेक्ट किया है, तो दोनों से जो आउटपुट पावर आता है उनका वैल्यूज क्या आएगा, ठीक है। तो देखो बहुत सिंपल से जानते हैं अपन, सीरीज कॉम्बिनेशन का जो पावर डिफाइन होता है this will be equals to P one P two divided by P one plus P two, और पैरेलल कॉम्बिनेशन का पावर डिफाइन होगा this will be equals to P one plus P two. Power अपने को यहाँ गिवन है। सीरीज कॉम्बिनेशन की बात करें तो अपन इसको लिख सकते हैं, मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 डिवाइडेड बाई आ जाएगा 3, इस वाले का पैरेलल कॉम्बिनेशन में काउंट करेंगे तो आ जाएगा 3, इन दोनों का रेशियो लेते हैं 2 बाई 3 बाई 3, तो रेशियो आ जाएगा अपने पास में 2 रेशियो 9। 46 देखें भाई, force defined by E equals to alpha T square plus beta T acting on a particle, और इसको अपने को बताना है कि अल्फा और बीटा अगर कांस्टेंट हो तो कौन से वाले कंपोनेंट, कौन से वाला जो अपने पास में एलिमेंट होगा वो डायमेंशनलेस होगा, कौन सा फैक्टर डायमेंशनलेस होगा। तो अगर अपन बात करें देखो अल्फा टी स्क्वायर, तो ये भी डायमेंशन इसका बोल सकते हैं न्यूटन के बराबर है, ठीक है। तो अगर यहां से अपन इसका डिस्कस करें अल्फा का, तो अल्फा का डायमेंशन अपन लोग लिख सकते हैं newton divided by second square, time square का, ठीक है। दूसरे अगर हम बात करें बीटा टी, तो बीटा टी का भी यूनिट आ जाएगा न्यूटन के बराबर, और बीटा का जो यूनिट होगा वो आ जाएगा न्यूटन पर सेकेंड, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। अब ये कौन से वाला डायमेंशन होगा, देखो अगर बहुत सिंपल सी बात से चेक करते हैं, अगर मैं इन दोनों की यूनिट्स को बराबर कर दूं तो इन दोनों का रेशियो अपने पास में डायमेंशनलेस आ सकता है। तो एक तो या तो ऐसे हो कि भाई इसको वन बाई टी से मल्टीप्लाई करें, बीटा बाई टी करूं ताकि ये न्यूटन पर सेकंड स्क्वायर हो जाए, या फिर मैं अल्फा को टी से मल्टीप्लाई कर दूं तो ये न्यूटन बाई सेकंड हो जाए। तो ऑप्शन नंबर 4 को ध्यान से देखें, अल्फा टी अपॉन बीटा है, तो इसको अगर मैं टाइम से मल्टीप्लाई करता हूं तो ये यूनिट टाइम से मल्टीप्लाई करते ही अपने पास में न्यूटन बाय सेकंड हो जाएगा। अब इन दोनों का रेशियो लें अल्फा टी बाई बीटा का, तो डायमेंशन बनेगा कि डायमेंशनलेस होगा, डायमेंशनलेस होगा। 47 देखें भाई, थ्योरेटिकल बेस्ड है। The property which is not of an electromagnetic wave travelling in free space will be, कौन सी प्रॉपर्टी नहीं है? देखिए ये तो सिंपल थ्योरी बेस्ड है। They travel with speed equal to 1 by under root of mu naught epsilon naught, इसी को अपन सी बोलते हैं। They originate from charge moving with uniform speed, है ना। ये कह रहा है कि अपने पास में आ, नहीं होता है, ये पूछा है ना। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को ओरिजिनेट करता कौन है? एक्सेलरेटेड चार्ज पार्टिकल करता है। तो यहां तो ये कह रहा है कोई चार्ज पार्टिकल जो यूनिफॉर्म स्पीड से जा रहा हो, तो स्टेटमेंट करेक्ट होगा कि इनकरेक्ट होगा? इनकरेक्ट होगा, ठीक है। They have transverse in nature, बिल्कुल ट्रांसवर्स है। Electric and magnetic field vectors जो होते हैं वो इसके प्रोपगेशन के नॉर्मली वाइब्रेट करते हैं, तो ट्रांसवर्स होगा। The energy density in electric field is equal to energy density is magnetic field, बिल्कुल सही बात है। जो एनर्जी डेंसिटी डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो इक्वली होता है इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए भी और मैग्नेटिक फील्ड के लिए भी। तो अपने पास में जो इनकरेक्ट स्टेटमेंट होगा वो इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा आ जाएगा? स्टेटमेंट नंबर सेकंड। तो आंसर अपना ऑप्शन नंबर 2।
48 देखें भाई, अगर an iron bar of length L has magnetic moment M, it is bent at the middle of the length, है ना। तो L लेंथ का लिया, मिड पॉइंट से 60 डिग्री पे अपन ने इसको बेंड कर दिया, तो ये कुछ ऐसा आ गया। देखो ये वाला एंगल आ गया 60 डिग्री, या L बाई टू, तो ये भी कितना आ गया बताओ, L बाई टू, राइट। तो अपन अगर इसका इफेक्टिव लेंथ कैलकुलेट करते हैं तो L इफेक्टिव इसका L बाई टू के बराबर ही आता है। और अपन ये जानते हैं मैग्नेटिक मोमेंट जो होता है, ये वाला इसका मान लेते हैं कोई भी एक पोल नॉर्थ पोल ले लिया, ये वाला साउथ पोल ले लिया, magnetic moment is directly proportional to L effective होता है। और L इफेक्टिव अपने पास में अभी भी किसके बराबर आ रहा है, L बाई टू के। तो मैग्नेटिक मोमेंट जो अपने पास में नया बनेगा वो किसके बराबर हो जाएगा, M बाई टू के बराबर, ठीक है जी। तो अपने पास में option number 4 will be the correct answer. 49 देखें, सिंपल क्वेश्चन है। यदि एक सिंपल पेंडुलम अपन लेते हैं और इसका increase to thrice of its original mass, तो देखो टाइम पीरियड ऑफ ऑसिलेशन अगर अपन जाने तो T equals to 2 pi under root of L by G, तो ये मास से तो इंडिपेंडेंट है, चाहे जो भी मास है ग्रेविटी एक्सेलरेशन से लेना देना है। और इसकी लेंथ जो है वो हाफ कर दी गई है पहले से, तो T को मैं बोल सकता हूं this is proportional to root L, ठीक है भाई। तो T डैश बाई T अगर अपन बात करें this will be equal to L by two by L, तो यहां से अपने पास में जो फैक्टर क्रिएट हो रहा है वो कौन सा क्रिएट होगा, रूट टू टाइम्स वाला क्रिएट होगा। Option 4 will be correct. Question number 50 देखें भाई, the minimum energy required to launch a satellite of mass m from the surface of earth of mass m and radius r in a circular orbit at an altitude of 2r from the surface of earth, ठीक है। देखिए जब भी अपन लॉन्चिंग की बात करते हैं किसी एक पर्टिकुलर ऑर्बिट से या पर्टिकुलर पॉइंट से किसी दूसरी ऑर्बिट में अगर अपन लॉन्चिंग की बात करें तो जो एनर्जी अपन सप्लाई करते हैं वो एनर्जी सप्लाइड काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मेट में होता है और वो दोनों लोकेशंस के डिफरेंस के बराबर होती है, ठीक है। तो अगर अपन बात करते हैं सरफेस से, अगर किसी ऑर्बिट में इसको अपने को लॉन्च करना हो तो ऑर्बिट का एल्टीट्यूड सरफेस से किसके बराबर है बताओ, टू आर, तो इसका जो रेडियस होगा वो अपन ये मान सकते हैं थ्री आर, ठीक है। अब इस ऑर्बिट में अगर इसको ले जाके स्टेबलाइज करना है तो यहाँ पे इसको रिवॉल्व करने के लिए इसकी एक ऑर्बिटल स्पीड भी रिक्वायर्ड होगी, तो यहाँ इसकी टोटल एनर्जी काउंट हुई। यहां पर इसका अगर मैं बात करता हूं तो अपने पास में यहां भी लिख सकते हैं, जैसे काइनेटिक एनर्जी रिक्वायर्ड होगा वो इन दोनों लेवल के एनर्जी लेवल का क्या होगा, डिफरेंस होगा, ठीक है। तो अगर मैं डेल्टा के या मान लेते हैं डेल्टा ई की बात करता हूं तो एनर्जी रिक्वायर्ड की अगर अपन बात करें तो ये लिख सकते हैं E final minus E initial, ठीक है जी। तो ई फाइनल की अगर अपन बात करते हैं तो टोटल एनर्जी होता है minus G M M upon two R, तो यहां से अपन लिखेंगे तो अपने पास आ जाएगा minus G M M upon two into में रेडियस कितना है बताओ, three R, minus and minus कितना हो जाएगा प्लस, और सरफेस पे इसका इनिशियल एनर्जी कितना था, G M M upon R. तो यहां से अगर अपन इस वैल्यू को सॉल्व करते हैं तो अपने पास में ऑप्शन बन जाएगा G M M upon six R के बराबर, राइट। मतलब जो एनर्जी अपने को सप्लाई करना है वो काइनेटिक एनर्जी के फॉर्मेट में अपन सप्लाई करते हैं। Okay, thank you.
नमस्ते स्टूडेंट्स, मैं Navratan Jangid, team chemistry team CLC NEET 24 chemistry paper solution के बारे में बात कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 51, among group 16 element which one does not show minus two oxidation state. तो बहुत ही सिंपल सा आंसर स्टूडेंट, पोलोनियम ग्रुप 16 के अंदर माइनस टू ऑक्सीडेशन स्टेट शो नहीं करता। केमिस्ट्री का पेपर काफी आसान आया है, सिली मिस्टेक्स स्टूडेंट्स के ज्यादा हुई है, है ना, तो इसमें अपन ज्यादा टाइम नहीं खराब करेंगे, आगे बढ़ेंगे। हीलियम परमाणुओं की अधिकतम संख्या, तो आपको स्टूडेंट हीलियम का वेट दिया है तो आप इसको मोलर वेट से डिवाइड कर दिया तो आपके पास मोल आ गए, और मोलों को अपन Na से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एटम्स आ गए। एसटीपी पर आपको वॉल्यूम दिया है स्टूडेंट, तो वॉल्यूम एक मोल गैस का कितना होता है एसटीपी पर 22.71098, तो अपन इसे डिवाइड करेंगे तो आपके पास स्टूडेंट मोल आ गए 0.1, और इसको Na से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास एटम्स आ गए, तो सेकंड ऑप्शन में एटम्स आ रहे हैं 0.1 Na। चार मोल दिया है तो सीधा Na से मल्टीप्लाई करेंगे तो 4 Na आपके पास एटम्स आ गए। और हीलियम का 4 एमयू दे रखा है, एक हीलियम एटम का मास 4 एमयू होता है, इसका मतलब ये एक एटम हुआ। तो आंसर इसमें कौन सा जाएगा, सबसे ज्यादा नंबर ऑफ एटम्स किसमें आ रहे हैं, तीसरे के अंदर, तो आंसर कौन सा होगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट।
देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 53 जो है इसमें कह रहा है given below are two statements. Statement 1, the boiling point boiling of three isomeric pentane follows the order normal pentane, isopentane, neopentane. ये सही है क्योंकि आइस नॉर्मल पेंटेन में सरफेस एरिया ज्यादा होगा, जितना ज्यादा सरफेस एरिया होगा अट्रैक्शन फोर्स वो जितना ज्यादा ऑफर करेगा, और जितना ज्यादा अट्रैक्शन फोर्स होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट उतना ज्यादा। आइसो में कम होगा, नियो में सबसे कम हो जाएगा, तो smaller surface area, less attraction force, less boiling point. Reason में क्या कह रहा है, when branching increases the molecule attains a shape of a sphere, this results in a smaller surface area for contact, due to which the intermolecular forces between the spherical molecule are weak, thereby lowering the boiling point. यानी statement 1 and 2 both are correct, right बच्चों?
क्वेश्चन नंबर 54, ये आरएनएस इक्वेशन का क्वेश्चन है। तो अपन आरएनएस इक्वेशन जानते हैं स्टूडेंट, है ना, ये होती है आरएनएस इक्वेशन। अपन दोनों साइड में लॉग लेते हैं स्टूडेंट, एल एन के बराबर L N A minus E A upon R T. इसमें ये वाला तो वाई एक्सिस पर लिया गया है, वन बाई टी जो है वो स्टूडेंट एक्स एक्सिस पर है, माइनस ई अपॉन आर अपना स्लोप हो गया और ये इंटरसेप्ट हो गया सी। तो नेगेटिव स्लोप के साथ में एक ही ग्राफ है और आंसर कौन सा जाएगा, सेकंड।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 55, most stable carbocation among the following is. सबसे ज्यादा अपने को स्टेबल कार्बोकेटाइन को सेलेक्ट करना है। तो आप देखिए फर्स्ट में ओनली वन अल्फा हाइड्रोजन है, सेकंड में यहाँ पर टर्सरी कार्बोकेटाइन है, तो अपन जानते हैं कि सबसे ज्यादा टर्सरी स्टेबल होता है, then secondary and then primary. Second आप ऐसे अल्फा हाइड्रोजन से चेक कर सकते हैं, यहाँ अल्फा हाइड्रोजन ओनली वन है, इधर अल्फा हाइड्रोजन टू एंड टू फोर एंड थ्री सेवन है। नेक्स्ट वाले में अल्फा हाइड्रोजन इधर टू है, इधर वन है, यानी थ्री अल्फा हाइड्रोजन है, और इस वाले में अल्फा हाइड्रोजन थ्री एंड टू फाइव है। तो मोस्ट स्टेबल, सबसे ज्यादा स्टेबल अपने को बताना है, तो आंसर इसका करेक्ट है वो सेकंड वाला आ जाएगा। तो
चलो जी आगे बढ़ते हैं अपन। ये क्वेश्चन थोड़ा स्टूडेंट्स पे काफी कंफ्यूजन का मुद्दा रहा है इस क्वेश्चन को लेकर, उसका कारण क्या है वो भी अपन जान लेते हैं। इसमें अपने को तीन पेयर दे रखे हैं। पहली बात तो ये कि ये क्वेश्चन जो है वो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की बात कर रहा है, तो इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री से भी अपन थोड़ी बातें समझ सकते हैं, और थर्मोडायनेमिक्स का सीधा सीधा रोल होता ही है स्टेबिलिटी ऑफ स्पीसीज के बारे में, और इनऑर्गेनिक में अपन डिस्कस कर ही रहे हैं। तो इस क्वेश्चन को लेकर थोड़ा पंगा है, कुछ स्टूडेंट डी फोर से डी फाइव आंसर टिक कर रहे हैं, और बहुत से स्टूडेंट ऐसे भी हैं जो डी फाइव से डी फोर है ना, इसको सही लग रहा है ये आंसर। तो चलो अपन थोड़ा डिटेल में बात करते हैं इस क्वेश्चन को लेकर। पहली बात तो इन दोनों ऑप्शन को लेकर इसलिए थोड़ा सा है ना कॉन्ट्राडिक्शन है, क्योंकि प्रॉब्लम ये स्टूडेंट कोई स्पीसीज से अगर इलेक्ट्रॉन है ना अपन जोड़ते हैं तो इसका जो डेल्टा एच होगा वो क्या होगा, इलेक्ट्रॉन जोड़ रहे हैं तो यहाँ पर डेल्टा एच का मान क्या होगा, नेगेटिव। और डी फाइव से डी फोर अगर ये वाला अगर मैं चेंज लिखता हूं तो स्टूडेंट इसके अंदर इलेक्ट्रॉन निकल रहा है, तो इलेक्ट्रॉन निकालने में तो आपको एनर्जी खर्च करनी पड़ती है, डेल्टा एच का मान पॉजिटिव। अगर किसी एक स्पीसीज के लिए आपको इस चेंज की एंथैल्पी अगर आपको दे रखी है तो स्टूडेंट ये वाली जो चीज है वो आपके लिए नॉन है। अगर आपको एक स्पीसीज के लिए, एक किसी पर्टिकुलर मेटल के लिए इस चेंज की एंथैल्पी अगर आपको गिवन है तो आपको करना क्या है, केवल मैग्नीट्यूड वही रहेगा, केवल साइन चेंज करना होता है, है ना। तो ये चीज भी एक तरीके से अंडरस्टूड होती है। बात क्लियर है कि थर्मोडायनेमिक्स का पॉइंट है। तो स्टूडेंट इस क्वेश्चन को लेकर पंगा क्या है, ये थोड़ी बेसिक बात मैंने आपको पहले बता दी कि D4 से D5 अगर आपको डेटा पता है तो केवल साइन चेंज करना, मैग्नीट्यूड वही रहेगा, है ना। अब इससे इस क्वेश्चन पे क्या फर्क पड़ रहा है देखो, इस क्वेश्चन के अंदर अपने को तीन पेयर दिए हैं, M N plus three, M N plus two, F E plus three, F E plus two pair दे रखा है, और एक अपने को C R plus three, C R plus two pair दे रखा है। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर एक जनरल फंडा अपन यूज करते हैं कि, है ना, पहले एक काम करते हैं, इनके कॉन्फ़िगरेशन भी लिख लेता हूं मैं, D four, D five, D five, D six, और इस स्पीसीज का कॉन्फ़िगरेशन थ्री डी थ्री होगा और इसका डी फोर होगा। चलो एक काम करते हैं, एक बार अपन पहले से ये भी थोड़ा चेक कर लेते हैं कि इन दोनों में से कौन सी स्पीसीज ज्यादा स्टेबल है। तो अपने को पता है student M N plus two species जो है वो एम एन प्लस थ्री की तुलना में ज्यादा स्टेबल है।
Fe plus three, Fe plus two में ये वाली स्पीसीज ज्यादा स्टेबल होती है due to stable D five configuration. इन दोनों में से ये वाली स्पीसीज जो है वो ज्यादा स्टेबल होती है due to half fill T two G configuration. अब स्टूडेंट क्वेश्चन में अपने को पूछा क्या गया है, देखो M N plus three M N plus two couple जो दे रखा है उसका एनोड जो है वो पॉजिटिव होता है इन दोनों पेयर की तुलना में। अच्छा, एनोड अगर आपको बोल रहा है कि पॉजिटिव, एनोड अगर पॉजिटिव बोल रहा है तो अपन डेल्टा जी बराबर माइनस एन एफ ई फॉर्मूला जानते होंगे आप। एनोड का मान पॉजिटिव है, इसका मतलब डेल्टा जी का मान नेगेटिव, इस पेयर के लिए डेल्टा जी का मान नेगेटिव, और डेल्टा जी का मान नेगेटिव इसका मतलब प्रोसेस ये इन दोनों की तुलना में ये वाला जो चेंज है वो ज्यादा स्पॉन्टेनियस है, मोर स्पॉन्टेनियस है। इस पेयर के लिए एनोड का मान इन दोनों पेयर की तुलना में ज्यादा पॉजिटिव है, तो अपन इनडायरेक्टली समझ पा रहे हैं कि ये प्रोसेस ज्यादा स्पॉन्टेनियस है, ज्यादा फिजिबल है, ज्यादा आसानी से होता है। तो क्यों होता है, कौन से चेंज के कारण होता है? तो स्टूडेंट अपन जानते हैं कि M N plus three, M N plus two की अगर अपन बात करें तो स्पेशली अगर अपन बात करें एम एन प्लस थ्री का कॉन्फ़िगरेशन क्या है, ठीक है ना, डी फोर, और एम एन प्लस टू, ठीक है ना, इसका डी फाइव। तो बेसिकली ये वाला जो चेंज है उसका डेल्टा एच क्या होगा, नेगेटिव होगा, और जितना ज्यादा डेल्टा एच का मान नेगेटिव होगा डेल्टा जी का मान भी उतना ही ज्यादा नेगेटिव होगा, और डेल्टा जी का मान जितना ज्यादा नेगेटिव होगा तो अपन जानते हैं कि इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी उतना ही ज्यादा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा। तो क्या ये बात आपको समझ में आ रही है कि ये ज्यादा नेगेटिव होना है ना, डी फोर से डी फाइव यही कारण है एनोड के पॉजिटिव होने का? बिल्कुल करेक्ट, क्योंकि आप अपोजिट डायरेक्शन में सोचो student, M N plus two stable से इलेक्ट्रॉन निकल रहा है तो यहां पर डेल्टा एच का मान पॉजिटिव होगा जो ज्यादा होगा। जैसा कि आप जानते हो इलेक्ट्रॉन स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन से निकलता है तो आईपी का मान क्या होता है, मोर देन एक्सपेक्टेड। तो एम एन प्लस टू से एम एन प्लस थ्री आएंगे तो डेल्टा एच का मान ज्यादा पॉजिटिव होगा, लेकिन अपन एम एन प्लस थ्री से एम एन प्लस टू इस प्रोसेस की फिजिबिलिटी के बारे में बात कर रहे हैं तो डी फोर से डी फाइव वो पॉजिटिव मैग्नीट्यूड जो था वो अपने लिए अब नेगेटिव, नेगेटिव मैग्नीट्यूड हो गया। तो जितना ज्यादा डेल्टा एच का मान नेगेटिव होगा उतना ही डेल्टा जी का मान ज्यादा, ज्यादा नेगेटिव होगा और एनोड का मान पॉजिटिव होगा। तो आंसर कौन सा जाएगा इसके अंदर student, D four to D five. अब डी फोर से डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन है ना, ये चेंज जो है वो ज्यादा एक्सोथर्मिक है, इसलिए प्रोसेस ज्यादा स्पॉन्टेनियस होगा, इसलिए एनोड का मान भी ज्यादा पॉजिटिव आएगा। लेकिन कुछ स्टूडेंट डी फाइव से डी फोर आंसर कर रहे हैं, उसके पीछे का कारण क्या है कि एनसीईआरटी में एज इट इज क्वेश्चन है स्टूडेंट, उसके अंदर स्पेशली बोल रखा है कि मैग्नीज की जो थर्ड आईपी है वो बहुत ज्यादा होती है, थर्ड आईपी बहुत ज्यादा होती है, तो ये भी समझ में आता है कि D4 से D5 जो चेंज है वो उतना ही ज्यादा नेगेटिव होगा, और जितना ज्यादा नेगेटिव होगा डेल्टा जी का मान उतना ही नेगेटिव होगा और ए नोट का मान उतना ही क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो ये आंसर जो है वो इस तरीके से भी सोचा जा सकता है, लेकिन अपने को जिस तरीके से पूछा गया है उस तरीके से ये आंसर सबसे Best रहेगा। एक बार और अलग तरीके से और बात कर लेते हैं स्टूडेंट। देखो मैग्नीज प्लस थ्री प्लस टू, एक बार इसको और अलग तरीके से बात करते हैं student, F E plus three F E plus two और C R plus three C R plus two, ठीक है ना स्टूडेंट। इसके अंदर अपने को इस वाले चेंज का इलेक्ट्रोड पोटेंशियल ज्यादा पॉजिटिव बोल रखा है, तो चलो अपन एक जनरल फंडा काम में लेते हैं। अपन जानते हैं कि एसआरपी या इलेक्ट्रोड पोटेंशियल वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो जैसा कि इस क्वेश्चन के अंदर इसके लिए सबसे ज्यादा पॉजिटिव बोल रखा है, इसका मतलब एम एन प्लस थ्री सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। बात क्लियर है क्या? एम एन प्लस थ्री सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा और उसके बाद एफ ई प्लस थ्री और उसके बाद में सी आर प्लस थ्री। तो एम एन प्लस थ्री देखो इसके लिए एस आर पी सबसे ज्यादा पॉजिटिव बोल रखा है, इसका मतलब एम एन प्लस थ्री सबसे अच्छा, एम प्लस थ्री स्पीसीज में सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हुआ, और सबसे अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हुआ इसका मतलब इसके रिड्यूस होने की टेंडेंसी जो है वो उतनी क्या होगी, ज्यादा। और रिड्यूस होने की टेंडेंसी जो है वो उतनी ज्यादा क्यों होगी, क्योंकि आप जानते हो कि ये कॉन्फ़िगरेशन D4 से D5 में जा रहा है, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन में कन्वर्ट हो रहा है, इसलिए डेल्टा एच का मान ज्यादा नेगेटिव मिलता है, इसलिए आप कह सकते हो एम एन प्लस थ्री ज्यादा अच्छा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। <coughs> अच्छा, अपन ये बोलते हैं कि एम एन प्लस टू से प्लस थ्री या आई पी थ्री का मान जो है वो ज्यादा पॉजिटिव होता है, ठीक है ना, ज्यादा पॉजिटिव है, इसका मतलब इसके रिड्यूस होने की टेंडेंसी क्या होगी, उतनी ज्यादा इजी होगी। समझ में आ रही बात? उस वे में अपन आंसर कौन सा दे रहे हैं, फर्स्ट। बाकी टेक्निकल टर्म जो है वो M N plus three M N plus two reduce होने के बजाय I P की टर्म ज्यादा फेवरेबल है। उस टर्म्स के अंदर एनसीईआरटी में पेज नंबर 227 पर इस क्वेश्चन को समझाया भी गया है। तो उस वे में आंसर कुछ स्टूडेंट जो है वो थर्ड की ओर जा रहे हैं। आगे बढ़ते हैं student. Arrange the following element in increasing order of first ionization enthalpy. अपन जानते हैं student lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen. अपन आगे बढ़ते हैं तो ये पेनिट्रेशन पावर के कारण बेरिलियम का आईपी बोरोन से क्या होता है, ज्यादा। तो सबसे कम आईपी किसका होगा, लिथियम का, फिर बोरोन का, फिर बेरिलियम का, फिर कार्बन का और उसके बाद में नाइट्रोजन का। तो आंसर देखो स्टूडेंट कौन सा होगा, लिथियम, बोरोन, बेरिलियम, कार्बन और नाइट्रोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट। देखो ये वाला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसके अंदर आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म भी है, लेकिन एक के अंदर थर्ड क्वेश्चन में भी नहीं दे रखा है। तो अपन आगे बढ़ते हैं। इसके अंदर NO2 एम्बिडेंटेड लिगेंड प्रेजेंट है, तो अपन कह सकते हैं लिंकेज आइसोमेरिज्म होगी। तो फर्स्ट में हो गया सेकंड।
ठीक है, उसके बाद में अपन देखते हैं कि इसके अंदर आयोनाइजेशन आइसोमेरिज्म होगी, तो इसमें आएगा आपका आंसर कौन सा, थर्ड। और इसमें अपन कोऑर्डिनेशन आइसोमेरिज्म की ओर जाएंगे तो इसमें कौन सा आ गया, फोर्थ, और डी में क्या आएगा, फर्स्ट। तो आंसर कौन सा होगा?
अब देखिए 59 क्वेश्चन क्या कह रहा है, which reaction is not a redox reaction. कौन सी रिएक्शन रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है? यहाँ पे H2 plus Cl2 gives HCl, H2 में 0, Cl2 में 0, ये प्लस वन, ये माइनस वन, यानी ऑक्सीडेशन रिडक्शन दोनों हो रहा है, इसका मतलब ये रेडॉक्स रिएक्शन है। सेकंड में Ba2 plus Cl minus plus one plus six minus two plus two plus six minus two plus one minus one, यानी यहां पर कोई भी ऑक्सीडेशन नंबर में चेंज नहीं हो रहा है, ना बेरियम की, ना सल्फर, ना ऑक्सीजन, ना सोडियम, किसी में चेंज नहीं हो रहा है। ये आयन एक्सचेंज रिएक्शन है, तो इसलिए ये रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है। यहां पर भी देखिए जो थर्ड रिएक्शन है, Zn plus Cu two plus gives Zn two plus plus Cu, यानी यहाँ पे जिंक का ऑक्सीडेशन हो रहा है, कॉपर का रिडक्शन हो रहा है, यह रिडॉक्स होगी। यहाँ पे chlorine plus five oxidation state में, आयोडीन जीरो, जीरो से प्लस फाइव में गया और प्लस फाइव से जीरो, यानी कि ये भी रिडॉक्स रिएक्शन है। तो केवल कौन सी रिडॉक्स नहीं है, सेकंड रिएक्शन रिडॉक्स रिएक्शन नहीं है।
ये देखिए ऑर्गेनिक का एक और question, aniline doesn't undergo Friedel Craft alkylation reaction. Aniline Friedel Craft alkylation यानी एल्किलीकरण अभिक्रिया नहीं करती है। Second, aniline can not prepare through Gabriel phthalimide, aniline को ग्रेबल थैलेमाइड से अपन नहीं बना सकते हैं। तो बच्चों दोनों स्टेटमेंट है एकदम करेक्ट है। देखिए फर्स्ट में क्या है कि एनिलीन है वो A L C L three के साथ एक कॉम्प्लेक्स बना लेता है तो वो फ्रीडेल क्राफ्ट नहीं देती है। सेकंड, इसमें आप यदि सेकंड वाले में ग्रेबल थैलेमाइड में सिंथेसिस में आप देखेंगे तो इसके अंदर बच्चों क्या होगा कि यहाँ पर क्लोरोबेंजीन को अपने को यूज में लेना पड़ेगा, और जब क्लोरोबेंजीन को अपन यूज में लेंगे तो यहाँ पर रिजोनेंस से पार्शियल डबल बॉन्ड करेक्टर आ जाएगा और ये बॉन्ड इजीली ब्रेक हो नहीं पाएगा, और इजीली ब्रेक नहीं होगा तो एनिलीन का फॉर्मेशन इस वाले प्रोसेस से अपन नहीं कर पाएंगे। इट मीन्स फर्स्ट स्टेटमेंट कि एनिलीन है वो A L C L three के साथ कॉम्प्लेक्स बनाने के कारण एल्काइलेशन रिएक्शन नहीं देती है फ्रीडेल क्राफ्ट, ये भी करेक्ट है। और सेकंड, इससे आप ग्रेबिल सिंथेसिस से एनिलीन को प्रिपेयर नहीं कर पाते हैं, तो ये भी करेक्ट है। तो both statement first and second are true, यानी आंसर इसका बच्चों थर्ड आ जाएगा।
स्टूडेंट NH3 के बारे में दे रखा है, तो NH3 के अंदर आप सभी जानते हो स्टूडेंट कौन सी ज्योमेट्री होगी इसके अंदर, है ना, ट्रायंगुलर पिरामिडल। अगर BrF5 की अपन बात करें स्टूडेंट, तो BrF5 में बोरॉन के पास में वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने होते हैं, सात, तो पांच तो बॉन्ड बना रहा है और एक लोन पेयर, तो ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री में एक लोन पेयर प्रेजेंट होगा, तो वर्ग पिरामिडल इसकी ज्योमेट्री होगी। अक्सी F4 के अंदर दो लोन पेयर प्रेजेंट है यहाँ पर, तो sp3d2 हाइब्रिडाइजेशन होगा और स्क्वायर प्लेनर इसके अंदर है ना, ज्योमेट्री होगी। एस एफ सिक्स के अंदर ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री होगी, तो उसके हिसाब से अपना बेस्ट आंसर कौन सा जाएगा, बी में फोर जाएगा, ए में फर्स्ट जाएगा, है ना, तो आंसर कौन सा जाएगा, third।
Which one the following alcohol react, यानी अब देखो ल्यूकास रिएजेंट आ गया। ल्यूकास रिएजेंट मींस क्या हो गया, HCl, और यहां पर आप यूज में लेंगे एल्कोहल की रिएक्शन करेंगे HCl से, तो ROH से पर रिएक्शन कर रहे हैं। अब ROH से रिएक्शन कर रहे हैं ZnCl2 की प्रेजेंस में, तो यहां पर H और OH रिमूव होने से RCl का फॉर्मेशन व्हाइट टर्बिडिटीज की आएगी। तो ये अपन ल्यूकास टेस्ट में करते हैं कि सबसे ज्यादा जो रिएक्टिव होता है इसमें स्टैंड जिसमें प्रेसिपिटेट या व्हाइट टर्बिडिटी आती है वो 3 डिग्री है, देन 2 डिग्री और लास्ट में 1 डिग्री आता है। इसको अपन इस फॉर्म में भी देख सकते हैं कि 3 डिग्री में OH को अपन यदि रिमूव करेंगे तो स्टेबल है वो कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन होगा। 2 डिग्री में और कम स्टेबल है, 1 डिग्री में सबसे कम स्टेबल बनेगा। इट मींस यहां पर 3 डिग्री जो एल्कोहल है वो सबसे फास्ट रिएक्शन करेगा। देखो यहां पर लिख रखा है ताक्षणिक यानी तुरंत रिएक्शन कर ले तो बच्चों आंसर सेकंड आ जाएगा, 3 degree alcohol.
Next question student, ये क्वेश्चन तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है। के एच का मान जो है वो सॉल्युबिलिटी के बिल्कुल इनवर्सली प्रोपोर्शनल, बात क्लियर है क्या? तो जिसके लिए के एच का मान सबसे कम है, ठीक है ना, सबसे कम इसके लिए है किलोवार के अंदर, तो सबसे ज्यादा सॉल्युबिलिटी इसकी होगी। उसके बाद में है ना 35 किलोवार है और उसके बाद में सबसे ज्यादा के एच का मान दे रखा है 145, इसकी सॉल्युबिलिटी सबसे कम होगी, तो आंसर कौन सा होगा, BCA।
The reagent which which glucose doesn't react, यानी ग्लूकोज इनमें से किससे रिएक्शन नहीं करेगा, तो वे अभिकर्मक जिनके साथ ग्लूकोज अभिक्रिया नहीं करता है। तो अपन जानते हैं टोलेंस टेस्ट ये ग्लूकोज देता है, सिर्फ रिएजेंट के साथ ये रिएक्शन नहीं करता है। यहां पर HCN के साथ साइनोहाइड्रिन का फॉर्मेशन करता है, NH2OH के साथ ऑक्साइम बनाता है, NHSO3 के साथ ये रिएक्शन नहीं करता है। यानी ग्लूकोज है, यहां ग्लूकोनिक एसिड हो गया, साइनोहाइड्रिन हो गया, ऑक्साइम का फॉर्मेशन हो गया, बट इन दोनों के साथ रिएक्शन नहीं करता है, बी एंड ई, तो आंसर अपना करेक्ट है वो फर्स्ट आ जाएगा। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। Next, identify the correct reagent. आपको इस वाले कंपाउंड को, फर्स्ट वाले कंपाउंड को इस प्रोडक्ट में आपको चेंज करना है और अपने को चेक करना है कि करेक्ट जो रिएजेंट है वो कौन सा होगा। तो बच्चों देखिए, फर्स्ट वाले में अपने पास में इधर एल्कीन यानी डबल बॉन्ड है, तो आप यहां पर इसका हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करेंगे, तो हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन करेंगे तो एंटी मार्कोनिकोव से H2O का अपन एडिशन कर पाएंगे।
यहां पर CH and CH2, right. अब आपने क्या किया, ऑक्सीडेशन, हाइड्रोबोरेशन ऑक्सीडेशन किया इसका, BH3 है, H2O2 है, OH नेगेटिव है, तो ये तीनों रिएजेंट अपन साथ में ले लेते हैं। BH3 मैंने लिया, H2O2 लिया और OH, और इनका पूरे का कॉम्बिनेशन का मीन्स क्या होता है, ये एडिशन करेंगे H2O का बाय एंटी मार्कोनिकोफ, तो यहां पर फॉर्मेशन बच्चों हो जाएगा CH2, यहां CH और यहां पर H आ गया और इधर OH आ गया। ये अपना एल्कोहल वन डिग्री है वो फॉर्म हो गया। अब ये एल्डिहाइड में चेंज हो रहा है। अब एल्डिहाइड में एल्कोहल को आपको एल्डिहाइड में चेंज करना है तो आपको वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि स्ट्रॉन्ग से तो क्या होगा, वन डिग्री एल्कोहल है वो एल्डिहाइड में और एल्डिहाइड एसिड में चेंज हो जाएगा। अपने को ओनली यहां पर एल्डिहाइड फॉर्म करना है, इट मींस आपको वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट जैसे पायरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट पीसीसी को यूज में लेना है, और ये पीसीसी बच्चों केवल एल्कोहल को एल्डिहाइड में चेंज करेगा और एल्डिहाइड में चेंज करते ये वाला अपने पास प्रोडक्ट आ जाएगा। तो अपन चेक करते हैं B H three H two O two इसमें है, इसमें नहीं है, ये मार्कोनिकोव, ये वाला गलत हो गया, ये वाला गलत हो गया। अब इन दोनों में बी एच थ्री देखो दे रखा है, पर यहां पर देखिए के एम एन ओ फोर आ गया, स्ट्रॉन्ग आ गया, यहां पर वीक आ गया, तो इट मीन्स फोर्थ इसका आंसर है वो करेक्ट हो जाएगा। तो इसमें अपनों ने क्या किया, एल्किन को पहले एल्कोहल में और एल्कोहल को अपनों ने एल्डिहाइड में, तो आंसर है वो फोर्थ आ जाएगा। नेक्स्ट फेलिंग सॉल्यूशन ए, तो अपने को मालूम है कि फेलिंग सॉल्यूशन दो सॉल्यूशन का मिक्सचर होता है, तो यहां पर एक तो फेलिंग सॉल्यूशन अपन ए लेते हैं और एक अपन फेलिंग सॉल्यूशन बी लेते हैं। ए अपन किसको बोलते हैं, एक्वस कॉपर सल्फेट को, और बी जो होता है alkaline solution of potassium, sodium potassium tartrate, जिसको रोसेल अपन सोल्ट बोलते हैं। तो यहां पर ए का पूछा है तो एक्वस कॉपर सल्फेट, आंसर बच्चों थर्ड वाला जाएगा। और यदि बी का पूछा जाता तो अपन फर्स्ट वाला ऑप्शन कर देते रोसेल सोल्ट वाला।
देखो ये वाला जो क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसके अंदर आपको मैग्नेटिक क्वांटम नंबर के बारे में बात करता है। तो मैग्नेटिक क्वांटम नंबर जो है वो है ना ओरिएंटेशन ऑफ ऑर्बिटल के बारे में जानकारी देती है। स्पिन क्वांटम नंबर जो है वो orientation of spin of electron के बारे में जानकारी देती है, और एजीमुथल या secondary quantum number shape of orbital के बारे में जानकारी देती है, और प्रिंसिपल क्वांटम नंबर जो है वो साइज ऑफ ऑर्बिटल के बारे में जानकारी देती है। तो आंसर कौन सा जाएगा अपने स्टूडेंट, ए में थर्ड जाएगा और बी के अंदर फोर्थ जाएगा, तो आंसर कौन सा होगा, फोर्थ।
अब यहां पे दे रखा है 68 क्वेश्चन नंबर है, 1 ग्राम सोडियम हाइड्रोक्साइड, यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड की रिएक्शन अगर हम लोग कराएं HCl के साथ तो क्या बनेगा, NaCl बनेगा और प्लस वाटर बनेगा।
NaOH is given 1 gram, 1 को 40 से डिवाइड करो और इंटू 1000 कर दो, तो ये कितना आ गया, 25 मिली मोल्स आ जाएंगे। और HCl कितना दे रखा है, 25 मिलीलीटर इंटू 0.75, ये आ जाएगा 18.75 मिलीमोल्स आ गए बेटे। लिमिटिंग रिएजेंट कौन सा हो जाएगा, ये आपका हो गया लिमिटिंग रिएजेंट, और ये क्या हो जाएगा, एक्सेस रिएजेंट। अब जब लिमिटिंग रिएजेंट तो ये जीरो बचेगा, आफ्टर रिएक्शन ये कितना हो जाएगा, 25 माइनस 18.75, यानी कितना बच गया, 6.25 मिलीमोल्स बच गया। और आपसे क्या पूछा गया, the mass of sodium hydroxide left unreacted, तो वेट ऑफ सोडियम हाइड्रोक्साइड जो अनरिएक्टेड बचेगा, इसके मिलीमोल है 6.25 मिलीमोल, 40 से मल्टीप्लाई कर दो तो आंसर मिलीग्राम में आ जाएगा। अगर ग्राम में आंसर होता तो मोल्स में कन्वर्ट करते, तो यहां पे कितना आ जाएगा बेटा, 250 milligram is the right answer. इसका मल्टीप्लाई करेंगे 250 आ जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर 69 क्या कह रहा है बेटे, on heating some solid substance changes from solid to vapor state without passing through liquid state. The technique used for the purification of such solid substances based on the, यानी कि आपको पता है कि process in which solid directly converted into the vapors without changing its states in liquid state, तो वो solid से direct gas में change होता है, that is called chromatography. Sorry, chromatography not sublimation, this is called sublimation, not chromatography, right बच्चों? इसके बाद देखिए 70, क्वेश्चन नंबर 70 क्या दे रखा है, in which of the following process entropy increases, disorderness increases. Entropy का मतलब डिसऑर्डरनेस, रैंडमनेस इंक्रीज करेगी। तो देखिए लिक्विड इवेपोरेट्स टू वेपर, अगर जैसे H2O लिक्विड है और ये इवेपोरेट हो जाए किसमें, गैस में, तो क्या होगा, लिक्विड से गैस की एंट्रोपी हमेशा ज्यादा होती है। Temperature of crystalline solid lowered from 130 kelvin to 0 kelvin. 0 kelvin पे आपको पता ही है एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर हो गया, 0 केल्विन यानी माइनस टू सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस, तो उस पे क्या होता है, डिसऑर्डरनेस जीरो हो जाती है। तो यहां तो डिक्रीज करेगा। यहां पे सोडियम बाइकार्बोनेट सॉलिड है, सोडियम कार्बोनेट बन रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड और H2O, तो यानी एंट्रोपी इंक्रीज करेगी। क्लोरीन मॉलिक्यूल से गैस बन रही है, डेल्टा एनजी पॉजिटिव आ रहा है, डेल्टा एनजी जब पॉजिटिव आता है तो एंट्रोपी क्या होती है, इंक्रीज करती है। तो इसमें बी को छोड़ के ए सी डी तीनों में एंट्रोपी इंक्रीज करेगी।
नेक्स्ट में आते हैं, match the list 1 with list 2। Isothermal process आपको पता है टेम्परेचर कांस्टेंट होता है, तो टेम्परेचर किसमें कांस्टेंट है, इसमें carried out at constant temperature. A का हो गया सेकंड, ए का सेकंड इन दोनों में दे रखा है, अब इसको नहीं, ए का सेकंड तो एक ही में दे रखा है। B isochoric process, isochoric process का मतलब कांस्टेंट वॉल्यूम, बी का थर्ड हो जाना चाहिए। और फिर उसके बाद सी क्या, आइसोबारिक प्रोसेस फोर्थ हो जाना चाहिए, adiabatic no exchange of heat. तो fourth option is right option, right बच्चों।
नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न तत्वों में से किसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के इंक्रीजिंग ऑर्डर में अपने को रखना है? तो अपन जानते हैं स्टूडेंट सबसे ज्यादा फ्लोरीन और उसके बाद में ऑक्सीजन 3.5 होती है, तो आंसर अपने को मिल गया। आंसर कौन सा? थर्ड। बहुत आसान आसान क्वेश्चन पूछे गए। सी ओ एन एस थ्री का होल सिक्स, <coughs> आप जानते हो स्टूडेंट डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन होगा और three D six configuration strong field ligand present है यहाँ पर, तो T two G six E G के अंदर जीरो, तो इसके अंदर आप जानते हो D two S P three hybridization होगा, अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो होगा, डायमैग्नेटिक होगा, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स हो गया। और यहां पर भी C O plus three species है, तो अगेन डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन, लेकिन वीक फील्ड लिगेंड की प्रेजेंस के अंदर टी टू जी के अंदर फोर, ई जी में दो इलेक्ट्रॉन, तो आप कह सकते हो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स बनेगा, S P three D two hybridization होगा, अनपेड इलेक्ट्रॉन का मान कितना आएगा चार, म्यू का मान कितना आएगा फोर पॉइंट नाइन जीरो। तो आप कह सकते हो कि दोनों कॉम्प्लेक्स जो है वो ऑक्टाहेड्रल होंगे, बात क्लियर है, और मैग्नेटिक बिहेवियर में डिफरेंट होंगे, बिल्कुल होंगे। इसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो डायमैग्नेटिक होगा और ये क्या होगा पैरामैग्नेटिक, बात सही है। दिस कॉम्प्लेक्स इज डायमैग्नेटिक, बिल्कुल बात क्लियर है, डायमैग्नेटिक होगा, अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो है, और ये वाला कॉम्प्लेक्स जो है पैरामैग्नेटिक, अनपेड इलेक्ट्रॉन आपको मिल रहा है, इसका मतलब पैरामैग्नेटिक। तो both statement are correct, answer will be third. Ethane के अंदर कार्बन कार्बन के बीच में आप जानते हो स्टूडेंट एक सिग्मा बॉन्ड है। एथिन के अंदर अगर अपन बात करें तो एक सिग्मा और एक पाई, बात क्लियर है क्या? तो एक सिग्मा और एक पाई, तो अपना फोर्थ इसके अंदर होगा। कार्बन सी टू के अंदर एमओटी के हिसाब से अपन जानते हैं स्टूडेंट पाई two P x pi two P Y में चा-, चारों इलेक्ट्रॉन के कारण बॉन्ड ऑर्डर आता है, बोथ बॉन्ड्स आर पाई। इथाइन के अंदर एक सिग्मा और दो पाई, ठीक है ना, एक सिग्मा और दो पाई ये जाएगा। तो फर्स्ट में जाएगा स्टूडेंट थर्ड, सेकंड में जाएगा आपका आंसर फोर्थ, तो आंसर कौन सा हो जाएगा पहला।
Activation energy of any chemical reaction can be calculated if one knows the value. आपको पता है बेटा K equals to होता है A e to the power minus E A upon R T. इसको हम लोग लिख सकते हैं L N K equals to L N A minus E A by R T.
अगर टेम्परेचर हम लोग चेंज करेंगे, आपको पता है टेम्परेचर अगर बढ़ाते हैं kinetic energy of the molecule बढ़ेगी, काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो रैंडमनेस बढ़ेगी, रैंडमनेस बढ़ेगी, नंबर ऑफ कोलिजन्स बढ़ेंगे, कोलिजन्स बढ़ेंगे तो इफेक्टिव कोलिजन्स बढ़ेंगे और क्या होगा, आपकी रेट ऑफ रिएक्शन इंक्रीज करेगी तो रेट कांस्टेंट भी इंक्रीज करेगा। तो क्या होता है इसका formula, log K two by K one equals to, यहां पे आ जाता है एल एन ए से कैंसिल हो जाएगा, E A by two point three zero three R common ले लिया और ये क्या आ जाता है T two minus T one upon T one T two. और ये के वन और के टू क्या है बेटा, के वन और के टू ये टी वन टेम्परेचर पर, ये एट टी वन टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट है, रेट कांस्टेंट, और ये टी टू टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट है। इसका मतलब ये हुआ कि ये दोनों डिफरेंट टेम्परेचर पर रेट कांस्टेंट दिए होने चाहिए, तो इसका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। In which of the following equilibria KP and KC are not equal? बच्चों आपको पता है KP equals to क्या होता है, KC into RT to the power delta NG। अगर डेल्टा NG जीरो होता है तो KP KC के इक्वल होता है, KP KC के इक्वल होता है। और डेल्टा NG अगर आपका ग्रेटर देन जीरो होता है तो KP ग्रेटर देन KC होता है। और अगर delta NG less than zero हुआ तो भी KP क्या होगा, लेस देन KC हो जाएगा, है कि नहीं बच्चों। डेल्टा NG पॉजिटिव हुआ तो ये दोनों का प्रोडक्ट आएगा KP, तो ज्यादा हो जाएगा, अगर अपॉन में चला गया तो कम हो जाएगा। तो यहां पे देखिए फर्स्ट में है तो डेल्टा NG जीरो, सेकंड में डेल्टा NG जीरो, थर्ड में डेल्टा NG पॉजिटिव है। यहां मैटर पॉजिटिव नेगेटिव का नहीं है, ग्रेटर या लेस, क्योंकि KP KC इक्वल नहीं होना चाहिए, ग्रेटर लेस नहीं पूछ रहा है। तो अगर कोई ऐसी रिएक्शन है डेल्टा एनजी पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो तो उसमें केपी केसी इक्वल नहीं होते हैं। अब आगे की बात करते हैं, match the list one with list two. One mole of H two O, H two O से O टू बन रहा है बच्चों, यहां पे माइनस टू, ये जीरो, और इसमें एक मोल वाटर कह रहा है, एक ऑक्सीजन एटम कन्वर्ट हो रहा है किसमें, जीरो में। इसका मतलब कितने फैराडे, टू फैराडे चार्ज, इसका टू फैराडे हो गया। MnO4 माइनस किसमें जा रहा है, Mn2 प्लस में, प्लस सेवन से प्लस टू में जा रहा है, फाइव फैराडे हो जाएगा, बी का हो गया फोर। C A, C A C L two में कन्वर्ट हो रहा है, जीरो से प्लस टू में जा रहा है, वन मोल के लिए टू का चेंज आ रहा है तो वन पॉइंट फाइव मोल के लिए कितना हो जाएगा बेटा, थ्री फैराडे, राइट। तो इसका कितना हो गया, थ्री फैराडे, ये वन हो गया। और FeO converted into Fe2O3, plus two से प्लस थ्री में जा रहा है। यहां पे एटम एक है, बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि यहां तो दो एटम दिया हुआ है सर, अगर इससे इसमें चेंज हो रहा होता तो लो दो लेते, यहां पे एक एटम है इसलिए एक एटम के रेस्पेक्ट में लेना होगा, तो इसका हो जाएगा वन फैराडे। तो which option is correct? A का हो गया सेकंड, बी का हो गया फोर, सी का हो गया फर्स्ट, ए का सेकंड, बी का फोर, सी का फर्स्ट और डी का डी का third. Third option is correct. Okay बच्चों, अब देखिए ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। यहां पर केसी की वैल्यू दे रखी है और यहां पर एक कंसंट्रेशंस दे रखे हैं जब इक्विलिब्रियम डिस्टर्ब्ड होगा, तो यहां पे क्यूसी निकालेंगे और सबके इक्वल हैं, तो यहां पे देखिए concentration of B into concentration of C upon concentration of A square. तो अल्टीमेटली तो सब कैंसिल ही हो जाएगा क्योंकि ये भी स्क्वायर हो गया और ये दोनों भी इक्वल हैं, तो यहां हो जाएगा two into ten to the power minus three का स्क्वायर और यहां पर भी हो गया two into ten to the power minus three का स्क्वायर। इसका मतलब ये कैंसिल, क्यूसी क्या आ गया वन के बराबर, और यहां पे केसी लेस देन वन है तो QC is greater than KC. जब क्यूसी ग्रेटर होगा इसका मतलब प्रोडक्ट का कंसंट्रेशन ज्यादा है, तो इक्विलिब्रियम अचीव करने के लिए रिएक्शन किधर शिफ्ट होगी, बैकवर्ड शिफ्ट होगी। तो क्या कह रहा है, reaction has tendency to go in backward direction. ठीक है बेटे, ये सब टी सिक्स का मैं SOLUTION आपको करा रहा हूं, तो उसी अकॉर्डिंग आंसर देख लीजिएगा आप हर एक।
इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग, अंतःअणुक हाइड्रोजन बंध आपको चेक करना है, यानी मॉलिक्यूल के अंदर ही होना चाहिए। तो अपने को क्लियर दिख रहा है NO2 और OH के बीच में हो जाएगा, आंसर इसका थर्ड करेक्ट आ जाएगा। ये किसी दूसरे मॉलिक्यूल के साथ करेगा, ये दूसरे के साथ करेगा, ये दूसरे के साथ करेगा, तो इंटरमोलिकुलर हो जाएगा। इंट्रा यानी मॉलिक्यूल के अंदर ही दो एटम के बीच में होना चाहिए, दो ग्रुप के बीच में होना चाहिए, तो थर्ड ऑप्शन अपना आ जाएगा। नेक्स्ट देखें, the compound that will undergo S N one reaction. सबसे फास्ट जो रिएक्शन है वो एस एन वन में कौन करेगा? तो इसके लिए बच्चों अपन क्या लेते हैं, एस एन वन की जो रिएक्टिविटी है वो स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। स्टेबिलिटी ऑफ कार्बोकेटाइन, क्योंकि इसमें इंटरमीडिएट है वो एस एन वन में कार्बोकेटाइन बनता है। तो बच्चों ये वाला कार्बोकेटाइन तो कभी स्टेबल हो नहीं पाएगा क्योंकि डबल बॉन्ड पे पॉजिटिव आ गया। इस वाले को कार्बोकेटाइन को अपन बनाएंगे तो बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन आ जाएगा। बेंजाइलिक कार्बोकेटाइन का मतलब क्या हो गया, यहां पर अपने पास डबल बॉन्ड है और इधर ये सी एच थ्री है, यहां पॉजिटिव हो गया, ये बेंजाइलिक ग्रुप हो गया। तो ये बच्चों रिजोनेंस भी करेगा, स्टेबलाइज करेगा इसको, और यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन है, थ्री अल्फा हाइड्रोजन भी प्रेजेंट है।
अगले में आप देखिए केवल हाइपर कॉन्जुगेशन है, एक अल्फा हाइड्रोजन है, इसमें केवल फोर अल्फा हाइड्रोजन है, तो सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोकेटाइन इसमें बनेगा, तो सबसे फास्ट जो एस एन वन रिएक्शन होगी वो सेकंड में हो जाएगी, क्योंकि इसमें बेंजाइलिक है वो कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन हो रहा है। नेक्स्ट वापस देखिए, अपने को फर्स्ट और सेकंड लिस्ट को मैच करना है, मिलान करना है दोनों सूची का, तो चेक करते हैं अपन फर्स्ट ऑप्शन से। ए देखिए ये टू मॉलिक्यूल में चेंज हो रहा है, तो अपने को मालूम है कि ओजोनोलाइसिस में अपन डायरेक्ट जब सोल्व करते हैं, प्रोडक्ट डायरेक्ट का फॉर्मेशन होता है, तो अपन क्या करते हैं कि कहीं पे भी डबल बॉन्ड है उसको अपन रिमूव कर देते हैं और दोनों साइड में एक एक ओ को अटैच कर देते हैं। डायरेक्ट ये प्रोडक्ट करना है, अदरवाइज मैकेनिज्म से करेंगे तो प्रोडक्ट तो यही बनेगा। तो अपन ये देख रहे हैं कि यहाँ पर डबल बॉन्ड को ब्रेक करके और एक एक ओ को लगाया गया है, इट मींस यहाँ ओजोनोलाइसिस हुआ है। तो ओजोनोलाइसिस का फैक्टर इसमें देख लीजिए फोर्थ वाला, तो ए के साथ फोर्थ आ गया। नेक्स्ट बेंजीन को इस वाले कंपाउंड में चेंज किया है, तो इसमें चेंज करने के लिए अपने को क्या चाहिए, यहां पर बेंजीन था और यदि अपन रिएक्शन कर दें इसकी यहां बेंजोइल क्लोराइड के साथ फ्रेडल क्राफ्ट रिएक्शन अपन कर दें, HCl यहां पर रिमूव हो जाएगा और दोनों बेंजीन CO से अटैच हो जाएगा, बेंजोफिनोन का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो ऐसा देखिए ये वाला रहा, फर्स्ट वाला ऑप्शन आ गया। अच्छा, एल्कोहल को कीटोन में, एल्कोहल को अपने को कीटोन में चेंज करना है तो ऑक्सीडेशन करना है, तो ये रहा KMnO4 और CrO3, दोनों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। पर यहां पर अपन पहले वाले क्वेश्चन में भी बात कर चुके हैं, अपने को वीक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट चाहिए यहां पर, तो अपन CrO3 को यूज में लेंगे, सेकंड ऑप्शन आ जाएगा। चलिए फोर्थ चलते हैं। यहां पर इथाइल बेंजीन है, उसको पोटेशियम बेंजोएट में चेंज किया है और पोटेशियम आप देखिए केवल एक में आ रहा है, तो इसका थर्ड आ जाएगा। अदरवाइज अपन ये स्टडी करते ही हैं कि बेंजीन पर यदि कार्बन अटैच है और उसके पास एक एच आ गया, अब इसका अपन यदि ऑक्सीडेशन करेंगे तो ये सी डबल ओ एच में चेंज हो जाएगा और K M N O four K O H की प्रेजेंस है, पोटेशियम इसके अंदर आ रहा है, तो एसिड की रिएक्शन अपन के ओ एच बेस के साथ करेंगे तो पोटेशियम सोल्ट बन जाएगा। ये के एम एन ओ फोर है, इसके पोटेशियम का यानी के एम एन ओ फोर का रोल क्या है, ये सी एच को सी डबल ओ एच में चेंज करते हैं, तो सी डबल ओ एच एसिड बन गया, एसिड की बेस के साथ रिएक्शन करेंगे वाटर एंड सॉल्ट बनेगा, तो ऑप्शन अपने पास ये वाला आ जाएगा। तो अपन चेक करें फोर वन टू और थ्री, फोर वन टू और थ्री, फर्स्ट ऑप्शन अपने पास आ जाएगा।
निम्न में से किन आयनों के लिए प्रचक्रण मात्र चुंबकीय आघूर्ण का मान समान होता है? तो स्टूडेंट सी आर प्लस टू के अंदर थ्री डी फोर कॉन्फ़िगरेशन है, एफ ई प्लस टू के पास थ्री डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन है, अनपेड इलेक्ट्रॉन यहाँ पर चार और यहाँ पर भी चार, तो इनका जो स्पिन ओनली मैग्नेटिक मोमेंट है वो दोनों का सेम आएगा, तो आंसर कौन सा जाएगा इसके अंदर?
बी और डी। तो बी और डी कौन से में है? थर्ड के अंदर। टाइटेनियम में आप जानते हो student three D one configuration होता है, M N plus two three D five configuration है, स्कैंडियम प्लस थ्री आप जानते हो, आर्गन थ्री डी जीरो। तो कौन सी स्पीसीज के अंदर मैग्नेटिक मोमेंट सेम आएगा? बी और डी।
नेक्स्ट अपन चेक करते हैं, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, C six H fourteen ये अपने को फॉर्मूला दे रखा है। इसके पास टू टर्सरी कार्बन है, तो अपन दो कार्बन ले लेते हैं, दोनों टर्सरी होने चाहिए। तो ये वाला भी प्राइमरी है, ये सेकेंडरी हो गया और ये टर्सरी हो गया। इसको भी अपन टर्सरी बनाए तो यहाँ पर ये वाला सेकेंडरी और ये वाला टर्सरी। अब वैलेंसी अपन कंप्लीट करें, यहाँ सी एस थ्री मैंने अटैच किया, यहाँ C S three, C S three, H and H. अब चेक करें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, 1 2 3 4 5 6 कार्बन है, यहाँ 3 6 9 12 13 14, इट मीन्स ठीक है, ये मॉलिक्यूलर फॉर्मूले वाला अपने पास कंपाउंड आ गया। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं 3 डिग्री ये वाला भी है और ये वाला 3 डिग्री है, दो 3 डिग्री अपने पास में आ गए। अब नेम अपन चेक कर लेते हैं इसका, 1, ये वाला 2, ये वाला 3 और ये वाला 4। तो नेम क्या हो गया, 2 3 डाइमिथाइल, 2 3 डाइमिथाइल ब्यूटेन, 2 3 डाइमिथाइल ब्यूटेन। फर्स्ट वाला ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा।
अब देखिए the energy of an electron in ground state of helium ion is minus x. Energy का फॉर्मूला क्या होता है बेटा? E naught, E naught into Z square by N square with minus sign. इसकी दे रखी माइनस एक्स, ई नॉट अपने को निकालनी है। यहाँ पे E naught minus E naught into Z, helium का जेड कितना होता है 2, तो 4 हो गया, ग्राउंड स्टेट पे है 1 हो गया, तो ई नॉट कितना आ जाएगा एक्स बाई फोर आ गया। कितना आ गया एक्स बाई फोर। अब आपको निकालना है then that for an electron n equals to 2 barium, beryllium के लिए E equals to E naught आ गया माइनस एक्स बाई फोर, माइनस तो रखेंगे ही ना, इंटू जेड कितना होगा बेरिलियम का 4 हो गया, है कि नहीं? बेरिलियम का जेड कितना हो जाएगा, hydrogen helium lithium beryllium 4 हो गया, तो ये 4 स्क्वायर हो जाएगा, है कि नहीं? और अपॉन में कितना हो जाएगा 2 का स्क्वायर यानी 4 हो गया, ये पूरा पूरा कैंसिल, अल्टीमेटली कितना आ गया minus x. Third option is correct.
Group 16 के अंदर हाइड्राइडों के बॉइलिंग पॉइंट का ऑर्डर, आ, ये होगा, तो बिल्कुल बात करेक्ट है। एच टू एस से एच टू टी की ओर मास बढ़ेगा, वैन डर वाल फोर्स बढ़ेगा, तो आप ये कह सकते हो कि बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, लेकिन एच टू ओ का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो हाइड्रोजन बॉन्ड के कारण सबसे ज्यादा होगा, बात करेक्ट है। तो यही बात नीचे दे रखी है कि एच टू ओ का अनुमानित क्वथनांक जो है वो समूह के अन्य सदस्यों से कम होता है।
आणविक द्रव्यमान के आधार पर तो कम होना चाहिए, परंतु इसके अंदर हाइड्रोजन बॉन्डिंग के कारण इसका ज्यादा होता है। तो बोथ स्टेटमेंट आर करेक्ट, तो आंसर कौन सा होगा? थर्ड।
अब देखो बच्चों, यहां पे दे रखा है 86 question number, mass in grams of copper deposited by passing this much current through a voltmeter containing copper sulfate solution for 100 second. तो W equals to हम लोग यूज करेंगे EIT by 96,500। E कितना हो जाएगा, इसका मास दे रखा है आपको एटॉमिक मास 63, नॉर्मली 63.5 होता है, बट जो गिवन है उसके हिसाब से अपॉन 2 हो जाएगा। आई कितना है आपका 100, 100 सेकेंड है, आई हो गया 9.6487 इंटू 100 अपॉन 1 फैराडे की वैल्यू दे रखी है 96487, यहां से पॉइंट हटा, दो जीरो कैंसिल, यहां पे 100 आ गया, ये इससे कैंसिल हो गया, इसको कैंसिल करोगे तो ये आ जाएगा 31.25 अपॉन 100, तो वेट कितना आ जाएगा बेटा 0.3125 ग्राम आ गया, 0.315, सॉरी नॉट 25, 0 है ना, ये आ जाएगा। तो इसका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो गया। अब देखिए बच्चों, यहाँ कंपाउंड X contains 32% of A, A 32 हो गया, B कितना है 20%, C कितना हो जाएगा रेस्ट, यानी 32 और 100 माइनस ये हो जाएगा 52 और ये हो जाएगा 48। एटॉमिक मास कितना है A का 64 है, B का कितना है 40, इसका कितना है 32, ये आ गया 1.5, ये आ गया 0.5, ये आ गया 0.5। ये मोलर रेशियो आ गया बच्चों, है ना, क्योंकि ये जो मास कंपोजिशन दिया होता है ये कंपोजिशन बाय मास दिया। आप तीनों को डिवाइड करोगे 0.5, ये आ गया 1, इसको 0.5 से डिवाइड करोगे 1, 1.5 बाई 0.5, ये कितना आ गया 3। A B C 3 is the right answer, fourth option is correct. अब देखिए बेटे, ये 88 क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, है ना, इसमें अपने को देखना है क्या कह रहा है, twice NO gives N2 plus O2, तो Kc equals to concentration of N2 3 into 10 to the power minus 3, concentration of O2 4.2 into 10 to the power minus 3 upon NO का स्क्वायर, तो 2.8 into 2.8 और 10 to the power minus 3 का स्क्वायर किया माइनस 6, ये कैंसिल हो गया, Kc की वैल्यू अप्रोक्सीमेट 1.6 आ गई, है ना। अब twice NO gives N2 plus O2, इसको 0.1 मोल दे रखा है, ये 0 0 0.1 माइनस एक्स, बहुत सारे लोग यहाँ पे माइनस टू एक्स कर देते हैं, बस वहां पे मिस्टेक हो जाती है। और ये क्या हो गया, ये हो गया एक्स बाई टू, और ये भी क्या हो गया एक्स बाई टू। केसी आप निकाल चुके हो तो 1.6 इक्वल्स टू एक्स बाई टू का स्क्वायर अपॉन 0.1 माइनस एक्स का होल स्क्वायर। इसका रूट ले लो, स्क्वायर रूट लोगे, एक्स की वैल्यू निकालोगे, आंसर आ जाएगा 0.717। बस यहां तक ही आपको ध्यान रखना होता है, यहां मिस्टेक नहीं की तो कैलकुलेशन आसानी से हो जाएगा, कोई खास बात नहीं है इसमें। The work done during reversible isothermal expansion of 1 mole of hydrogen gas at 25 degree Celsius from pressure of 20 atmosphere to 10 atmosphere. Pressure decrease कर रहा है, work done equals to क्या होता है, minus two point three zero three N R T log P one by P two. तो क्या होगा, minus two point three zero three, ये टू आर की वैल्यू, सॉरी ये वन मोल दे रखा है तो यहाँ पे वन मोल ले लीजिए, आर की वैल्यू टू कैलोरी क्योंकि आंसर कैलोरीज में दे रखा है, two ninety eight into log P one की वैल्यू कितनी है ट्वेंटी, पी टू कितना है टेन, ये इससे कैंसिल, तो क्या होगा minus two point three zero three into two eight जा sixteen, eighteen one nineteen five into point three zero one zero, तो ये क्या होगा minus zero point six nine three into five ninety six, five ninety six, तो ये बेटा वन से कम है, minus four hundred thirteen point one four calories answer आ जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर नाइनटी है बेटा, the product A and B obtained in the following reaction respectively are. R O H की रिएक्शन जब पीसीएल थ्री के साथ कराते हैं तो एक क्लोरीन इसके साथ आ जाता है और ये H, H three P O three इसके साथ आ जाएगा। ये फर्स्ट प्रोडक्ट हो गया। दूसरा R O H plus P C L five, R C L और एच सी एल, और यहां क्या बन जाएगा बच्चों, P O C L three. The second option is correct, right.
एक कंपाउंड दे रखा है C U N S three whole six, ये होमोलेप्टिक। स्टूडेंट होमोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स किसको बोलते हैं, जिसमें नंबर ऑफ लिगेंड सारे सेम हो, बिल्कुल बात करेक्ट दे रखी है। और ये हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स है, more than one type of ligand present हो तो हेटेरोलेप्टिक कॉम्प्लेक्स होगा, ये बात करेक्ट दे रखी है। अब आते हैं अपन रीजन पे। अगर एक ही प्रकार के लिगेंड होते हैं तो होमोलेप्टिक होता है, और एक से अधिक प्रकार के होते हैं हेटेरोलेप्टिक, तो बहुत स्टेटमेंट आर करेक्ट। आंसर कौन सा होगा, थर्ड।
देखिए question, identify major product C in following reaction sequence. Last अपने को जो मुख्य उत्पाद बनेगा उसको आइडेंटिफाई करना है। तो चलिए चेक करते हैं। सबसे पहले अपने पास एन प्रोपाइल आयोडाइड या वन आयोडोप्रोपेन है। फर्स्ट रिएक्शन अपनों ने की है NaCN से, KCN से या NaCN से करें, आयोनिक है। यहां पर आप देख रहे हैं NaI रिमूव होगा तो ये बच्चों चेंज हो गया CH3, CH2, CH2 और CN में। आगे अपन चलते हैं पार्शियल हाइड्रोलाइसिस। साइनाइड का जब पार्शियल हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो ये एमाइड में फॉर्म होता है। आप याद ऐसे रख सकते हैं इसको, CN है, पार्शियल का मतलब एक H2O, एक H2O को अपन अरेंज करें तो याद रखने का तरीका है CONH2, यहां पर ये एमाइड का फॉर्मेशन करेगा। तो अपन यहाँ एमाइड बना देते हैं, यहाँ CH3, यहाँ CH2 और CH2 CONH2, ये एमाइड बन गया। अच्छा, आप यदि ऐसा कोई मॉलिक्यूल बनाए कि यहां पर आयोडीन है, कार्बोकेटाइन की स्टेबिलिटी से CN इधर भी आ जाए, तो यहां पर अपन इस CONH2 को इस पे अटैच कर देंगे, ठीक है। पर अभी ऐसा कुछ नहीं है इसके अंदर, इसमें अपन डायरेक्ट देखो NaCN अटैच कर दिया पार्शियल, आपने हाइड्रोलाइसिस कर दिया। तो आगे चेक करते हैं अपन NaOH और Br2, ये होपमैन ब्रोमेमाइड रिएक्शन हो गई। होपमैन ब्रोमेमाइड का डायरेक्ट आपको प्रोडक्ट आइडेंटिफाई करना है, तो आपको तरीका मालूम ही है, अपन CO को वहां से रिमूव कर देते हैं। CO को अपन रिमूव कर देंगे तो यहाँ CO हट जाएगा, तो यहाँ पर अपने पास आ जाएगा CH3, CH2, CH2, NH2, N propyl amine, या आप इसको कह सकते हैं प्रोपाइल अमाइन। ऑप्शन है वो थर्ड वाला अपना करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि देखिए यहां पर थ्री कार्बन है, एक कार्बन इसका फोर आ गया और ये वाला भी एक कार्बन को कम करता है, तो प्रोडक्ट में कार्बन तीन ही आएंगे। तो आप वैसे भी चेक कर सकते थे डायरेक्ट कि यहां पर ब्यूट आ रहा है, इसमें यहां पर ब्यूट आ रहा है, इसमें यहां पर ब्यूट आ रहा है, तो ब्यूट तो बनना ही नहीं है, क्योंकि तीन कार्बन से एक कार्बन चार हो गए, लास्ट में एक कार्बन को हटाएगा तो तीन बचेंगे, तो थर्ड ऑप्शन आप डायरेक्ट भी कर सकते थे, पर आप रिएक्शन के थ्रू करें तो भी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट अपन आगे बढ़ते हैं स्टूडेंट, मोर सॉल्ट। मोर सॉल्ट जो है वो अपन जानते हैं स्टूडेंट FAS होता है, ferrous ammonium sulphate, ferrous ammonium sulphate. तो फेरस अमोनियम सल्फेट के अंदर Fe प्लस टू का अपने को सॉल्ट का फॉर्मेशन अगर अपने को करना है तो डाइल्यूट नाइट्रिक एसिड और कंसंट्रेट नाइट्रिक एसिड आप जानते हो ऑक्सीडाइजिंग होते हैं, तो ये तो अपन काम में ले नहीं पाएंगे, है ना। डाइल्यूट HCl भी अपन नहीं ले पाएंगे, इसमें कौन सा आंसर जाएगा, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड। नेक्स्ट देखो, NF3 का डाइपोल मोमेंट जो है वो NH3 की तुलना में ज्यादा होता है, ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया। क्यों? क्योंकि आप जानते हो स्टूडेंट इसके अंदर वेक्टर आएंगे फ्लोरीन की साइड में, ठीक है, और आप जानते हो लोन पेयर के कारण जो है वो एक प्रकार से, तो इसमें सब्सट्रैक्टिव वेक्टर सम आ रहा है, तो इसका अमोनिया के अंदर डाइपोल मोमेंट ज्यादा आएगा क्योंकि इन तीनों का जो पिरामिड का जो वेक्टर आएगा और लोन पेयर का आएगा वो एक ही डायरेक्शन में आएगा, तो इसमें जुड़ेगा।
कार्बोनेट आयन के लिए तीन विहित रूप आरेखित किए जा सकते हैं, है ना, तीन कैनोनिकल फॉर्म, तो बिल्कुल बात करेक्ट है स्टूडेंट, क्योंकि carbon double bond oxygen minus oxygen minus oxygen, तो ये डबल बॉन्ड जो है वो तीनों साइड में वेरी करेगा, तो आंसर इसमें करेक्ट पूछा है तो स्टूडेंट सेकंड ही अपने को मिल गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं स्टूडेंट, कुछ आपको कैटायंस दे रखे हैं जिसको इनऑर्गेनिक एनालिसिस के अंदर आपको ग्रुप के वाइज आपको इनको ऑर्डर में व्यवस्थित करना है। तो अपन जानते हैं स्टूडेंट कॉपर सेकंड ग्रुप का है और उसके बाद में अपन बात करेंगे एल्यूमिनियम जो है वो अपने थर्ड ग्रुप का है, ठीक है ना, तो एक नंबर पे ये आएगा, फिर ये आएगा, और उसके बाद में अपन जानते हैं स्टूडेंट फोर्थ ग्रुप का आ गया कौन, ये वाला, तो फोर्थ ग्रुप का आ गया, तीन नंबर पे इसको रखेंगे अपन। और उसके बाद में बेरियम जो है वो फिफ्थ ग्रुप का है, तो फिफ्थ ग्रुप का है उसको अपन आगे रखेंगे और मैग्नीशियम को सबसे लास्ट में रखेंगे। तो सबसे पहले बी आएगा, उसके बाद में ए, उसके बाद में डी, उसके बाद में सी और उसके बाद में ई। आंसर कौन सा होगा, थर्ड।
देखिए question, given reaction major product आपको आइडेंटिफाई करना है। तो एल्कीन का यहां पर आप देख सकते हैं ऑक्सीडेशन किया है, तो एल्कीन का ऑक्सीडेशन अपन करते हैं तो मान लीजिए डबल बॉन्ड है ये वाले, और यदि इसका ऑक्सीडेशन किया जाए तो क्या होता है कि अपन डायरेक्ट यदि इसको ट्रिक से याद रखें तो डबल बॉन्ड को ब्रेक करते हैं, डबल बॉन्ड को ब्रेक करके दोनों साइड में एक एक ओ को अटैच कर देते हैं। मान लीजिए ऐसा करने के बाद एल्डिहाइड बनाए तो एल्डिहाइड का फिर से ऑक्सीडेशन हो जाएगा और वो एसिड में चेंज हो जाएगा। और यदि यहां पर कीटोन का फॉर्मेशन हो रहा है बाई चांस, तो आप कीटोन को कीटोन ही रखेंगे। थर्ड, मान लीजिए एल्डिहाइड में फॉर्मिक एसिड या फॉर्म एल्डिहाइड बन रहा है, एल्डिहाइड में फॉर्म एल्डिहाइड बन रहा है, तो पहले वो एसिड यानी फॉर्मिक एसिड में चेंज होगा और फॉर्मिक एसिड बच्चों लास्ट में ऑक्सीडाइज होकर CO2 और H2 में चेंज हो जाएगा। तो क्या क्या प्रोसेस था, डबल बॉन्ड को अपने को ब्रेक करना है, डबल बॉन्ड ब्रेक करने के बाद एक एक ओ अटैच किया, ओ अटैच करने के बाद कीटोन बन रहा है तो उसको एज इट इज कीटोन रखना है, एल्डिहाइड बन रहा है तो उसको एसिड में चेंज करना है, और एल्डिहाइड में फॉर्म एल्डिहाइड बन रहा है तो पहले एसिड में चेंज किया फॉर्मिक एसिड, और फॉर्मिक एसिड का और ऑक्सीडेशन हो जाएगा और CO2 H2 में चेंज हो जाएगा। तो अपने को यहां पर ये चेक करना है कि इसमें आपने इसको ब्रेक किया, वन वन ओ बनाया, आप देख रहे हैं सी एच ओ एल्डिहाइड बन गया, और एल्डिहाइड का मैंने बताया था ऑक्सीडेशन करके अपन एसिड बनाएंगे तो एसिड बनेगा, तो ऐसा ऑप्शन बच्चों फोर्थ वाला है कि ये दोनों मॉलिक्यूल एसिड के बन जाएंगे।
लेंथेनाइड आयनों का वह युगल जो प्रतिचुंबकीय है, तो अपन जानते हैं स्टूडेंट सीरियम प्लस फोर जो है वो फोर एफ जीरो कॉन्फ़िगरेशन होता है, अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो, तो ये क्या होगा, डायमैग्नेटिक। इटरबियम, इटरबियम थर्टींथ नंबर का लेंथेनॉइड एलिमेंट है, तो यहाँ पर प्लस टू के अंदर फोर एफ फोर्टीन कॉन्फ़िगरेशन होगा, अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो और ये डायमैग्नेटिक, तो both are diamagnetic in third option, तो आंसर अपना कौन सा जाएगा स्टूडेंट, थर्ड।
PBr3 नॉर्मल सी रिएक्शन है, एल्कोहल की यदि अपन रिएक्शन PBr3 के साथ करें तो ये क्या करता है, OH को रिमूव कर देता है Br से और साथ में H3PO3 का फॉर्मेशन करता है। ये इसको अपन बैलेंस ऐसे कर सकते हैं। तो अब आप देखिए कि यहां पर PBr3 है तो OH की जगह Br आ जाएगा, OH की जगह Br आ जाएगा, फर्स्ट में नहीं है, गलत हो गया। सेकंड में भी ऐसा नहीं है, गलत हो गया। थर्ड में OH की जगह Br है, हो सकता है, OH की जगह Br है, हो सकता है। तो A इन दोनों में करेक्ट है, तो दो ऑप्शन तो कैंसिल हो गए। एल्कोहलिक KOH ये यूज में आता है डीहाइड्रोहेलोजिनेशन के। मान लीजिए अपने पास ऐसे कहीं पे भी हेलोजन है, तो अब एल्कोहलिक KOH के साथ अपनों ने रिएक्शन की तो ये HBr को हटाकर उसको एल्कीन में चेंज कर देंगे। अब एल्कीन अपन बनाएंगे तो सेटजेफ रूल से मोर स्टेबल जो एल्कीन है उसका अपन फॉर्मेशन करेंगे। तो यहां पर अपन देख सकते हैं कि एल्कीन फॉर्म करनी है, HBr को अपने को हटाना है, तो मोर स्टेबल एल्कीन बननी चाहिए। तो यहां पर आप देख सकते हैं एल्कीन बन रही है, यहां एल्कीन बन रही है, इसमें आप देख सकते हैं अल्फा हाइड्रोजन 2 एंड 2 4 है ओनली, इसमें अल्फा हाइड्रोजन 2 है, 4 है, 3 7 है। मोर स्टेबल एल्कीन फॉर्म करनी है तो ये गलत और ये अपना आंसर सही आ जाएगा। तो आंसर इसका थर्ड है वो करेक्ट हो जाएगा। डायरेक्टली भी अपन चेक कर सकते थे, PBr3 OH की जगह Br लगेगा, HBr हटाना है तो यहां से अपन HBr हटाएंगे तो डबल बॉन्ड आ जाएगा, ऑप्शन ये वाला करेक्ट हो गया।
अब देखिए the plot of osmotic pressure versus concentration mole per litre, pi equals to होता है सी आर टी। अब अगर ग्राफ प्लॉट करते हो आप pi versus C, straight line आ जाएगा और यहां पर जो स्लोप आएगा वो किसके बराबर होगा, आर टी के बराबर। और स्लोप की वैल्यू आपको दे रखी है, straight line with slope 25.73 equals to R कितना दे रखा है 0.083 इंटू टेम्परेचर निकालना है आपको, तो T equals to 25.73 by 0.0831, 0.0831 ये आ जाएगा 0.083 दे रखा है। अब इसको सॉल्व करेंगे बच्चों तो 310 कितना आ जाएगा, 310, मगर वो केल्विन में आएगा और आंसर किस में दे रखा है, डिग्री सेल्सियस में दे रखा है। देन आपको माइनस करना पड़ेगा, इसमें से 273 माइनस करोगे तो कितना आएगा, 37 डिग्री सेल्सियस। तो ये क्वेश्चन में ध्यान देने वाली चीज है बच्चों। मैंने पहले भी कहा था कि हम लोग जो जनरल मिस्टेक करते हैं वो आंसर जरूर दिया होता है, पहले की नहीं जगह यहाँ पे आखिरी आंसर दे रखा है। खैर कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं।
The rate of reaction quadruples when temperature changes from 27 to 57 degree Celsius. Calculate the activation energy. अभी मैंने आपको फॉर्मूला बताया log K2 by K1 equals to EA by 2.303 R T2 minus T1 upon T1 T2, right बच्चों। तो ये क्या हो जाएगा, log 4 हो जाएगा क्योंकि 4 टाइम्स हो रहा है, 4K by K हो जाएगा, EA upon 2.303, R की वैल्यू 8.314 और T2 minus T1 इसका डिफरेंस कितना आ जाएगा 30 अपॉन ये हो जाएगा 300 और ये इससे 30 ज्यादा है तो 273 प्लस 57 0 273 और 57 कर लो 330 आ जाएगा, 330। इसको अपन सॉल्व कर लें, ये 2 log 2 यानी 0.6020 into 2.303 into 8.314 into ये से 10 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा तो 3300 इक्वल्स टू कितना हो जाएगा एक्टिवेशन एनर्जी। तो इस एक्टिवेशन एनर्जी की वैल्यू को हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे और जैसे ही आप कैलकुलेट करोगे तो इसका आंसर पता चल जाएगा कि what is the right answer. Calculate आप खुद कर सकते हैं और नहीं कर सकते हैं तो मैं बता देता हूं, किलो जूल में आएगा 38.04 किलो जूल। ठीक है बच्चों, आई होप आपको सब समझ में आ गया होगा और आपके बहुत अच्छे अच्छे मार्क्स आए होंगे। आप इसको देखिए, एंजॉय करिए। जिसके मार्क्स कम हैं वो आगे की तैयारी करना शुरू करिए, जिसके नॉर्मल हैं, जो 650, 640 प्लस हैं वो एंजॉय करें, छुट्टियों का मजा करें और रिलैक्स रहें क्योंकि आपने बहुत मेहनत की है। पिछले 3-4 महीनों में आपने 12-12, 14-14 घंटे मेहनत की है। Till then enjoy, thank you so much.
Hello बच्चों, मैं Manoj Sharma, senior botany faculty CLC Sikar. CLC के लाइव प्लेटफॉर्म पर मैं आपका स्वागत करता हूं। NEET 2024 आपका हो चुका है। आई होप आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। एकदम सिंपल एनसीईआरटी बेस्ड पेपर और बहुत ही शानदार डिट्टो एनसीईआरटी की लाइंस आपसे पूछी गई हैं। तो फिर भी एक बार अपन लाइव सॉल्यूशन आप देख चुके हो, फिर भी एक बार अपन बहुत अच्छे से इसका अच्छे ढंग से प्रॉपर फॉर्म में अपन एक एक क्वेश्चन का क्या देखते हैं, सॉल्यूशन देखते हैं। तो देखें सबसे पहले क्वेश्चन पे बेटा अपन चलते हैं। Which one of the following is not a criteria for classification of the fungi? यानी कि फंजाई के क्लासिफिकेशन के लिए कौन सा क्राइटेरिया सही नहीं है या कौन सा क्राइटेरिया काम में नहीं लिया गया था। तो सबसे पहला मोड ऑफ स्पोर फॉर्मेशन बिल्कुल काम में लिया गया था, फ्रूटिंग बॉडी बिल्कुल था, मॉर्फोलॉजी ऑफ माइसीलियम बिल्कुल था प्यारे बच्चों, मोड ऑफ न्यूट्रिशन इसका कहीं भी फंजाई के क्लासिफिकेशन में आपके यूज नहीं लिया गया था। तो यहाँ आपके कौन सा नहीं आएगा? मोड ऑफ न्यूट्रिशन, यानी कि पोषण की विधि का कहीं भी आपके क्लासिफिकेशन में बच्चों प्रयोग नहीं किया गया था। तो यहाँ करेक्ट आंसर जो जाएगा वो आपके जाएगा कौन सा बच्चों? फोर। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? फोर। एकदम एनसीईआरटी की डाइवर्सिटी जो फंजाई है सेकंड चैप्टर में उसका डिट्टो एज इट आपके क्या है लाइन है, जहाँ फंजाई का आपको क्लासिफिकेशन स्टार्ट कर रखा है फाइकोमाइसिटीज के ऊपर, जस्ट आपको लिख रखा है कि किस किस बेसिस पे, तो तीन बेसिस दे रखे हैं, mode of spore formation, fruiting body और morphology of mycelium. Mode of nutrition यहां नहीं आएगा। प्यारे बच्चों बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Match list first with list second, सूची वन का सूची सेकंड के साथ अपन को मिलान करना है। तो करें अपन। सबसे पहला है आपके न्यूक्लियोलस, यानी कि न्यूक्लियोलस आपके क्या होगी इनमें से? Site for active ribosomal RNA synthesis. तो राइबोसोमल आरएनए का क्या करेगी? सिंथेसिस। तो कौन सा हो जाएगा बेटा? थर्ड। उसके बाद अपन देखें सेंट्रियोल, तो सेंट्रियोल जो है इसका ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आपके कैसा है? कार्ट व्हील शेप। तो यहां आपके क्या आ जाएगा? सेकंड। उसके बाद फिर अपन चलें तो आपके ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट आपके क्या होता है बताओ? तो आपके क्या है? Site for formation of glycolipids, ये तो गोल्जी अपरेटस होता है, फॉर स्टोरिंग न्यूट्रिएंट्स। तो ये न्यूट्रिएंट्स का आपके क्या करता है? स्टोर करता है। तो आपके क्या हो जाएगा? फॉर स्टोरेज का काम करता है ल्यूकोप्लास्ट। गोल्जी अपरेटस, तो गोल्जी अपरेटस क्या है? Site of formation of glycolipid and glycoprotein. तो इसका कौन सा आ जाएगा बच्चों? फर्स्ट। तो थर्ड, सेकंड, फोर और फर्स्ट, थर्ड, सेकंड, फोर और फर्स्ट। इट मींस आंसर जो आपके आएगा वो आपके कौन सा आ जाएगा बेटा? आंसर, आंसर कौन सा आ जाएगा? थर्ड। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बेटा। Tropical region show greatest level of species richness because, उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र उच्चतम स्तर की जातीय बहुलता को प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि ट्रॉपिकल जो भी रीजन्स हैं वहां हाई या स्पीसीज रिचनेस या हाई बायोडाइवर्सिटी पाई जाती है, उस हाई बायोडाइवर्सिटी का रीजन आपके क्या है? तो रीजन्स अपन देखते हैं। देखो बेटा, tropical latitudes have remained relatively undisturbed for the millions of years, hence more time was available for the species diversification. भाई यहाँ आपके क्या है, क्लाइमेट आपके क्या रहता है, अनडिस्टर्ब्ड रहता है, और क्लाइमेट अनडिस्टर्ब्ड रहने के कारण यहाँ किसी भी स्पीसीज को पनपने के लिए बहुत लंबा टाइम मिलता है। इसके लिए यहाँ स्पीसीज रिचनेस आपके क्या है, ज्यादा है बच्चों, तो ये आपके क्या है, सही है। Tropical environment are more seasonal, ना मोर सीजनल नहीं रहता, एनसीईआरटी ने दिया हुआ है। यहाँ क्लाइमेटिक कंडीशंस अप्रोक्सीमेटली क्या बनी रहती हैं, कांस्टेंट बनी रहती हैं, तो ये लेस सीजनल होता है, तो ये आपके नहीं आएगा। More solar energy available in tropics, सही है, ट्रॉपिक्स में आपके क्या है, मोर सोलर एनर्जी जो है वो बेटा आपके क्या है, अवेलेबल है।
Constant environment promote niche specialisation. जो कांस्टेंट एनवायरनमेंट अभी आपको बताया था, ये निके स्पेशलाइजेशन को आपके क्या करता है, प्रमोट करता है, जिससे स्पीसीज रिचनेस बेटा आपकी क्या होगी, बढ़ेगी, तो ये भी ठीक है। Tropical environment are constant and predictable, यानी कि उष्णकटिबंधीय पर्यावर्तन स्थिर एवं आपके क्या होते हैं, पूर्व सूचनीय होते हैं, तो ये भी आपके क्या है, ठीक है। तो यहाँ आपके क्या जाएगा, A C D E only, यानी कि बी आपके क्या है, रॉन्ग है, तो आंसर आपके जाएगा बेटा कौन सा, थर्ड। तो यहां इसका आंसर आपके कौन सा हो जाएगा बेटा, थर्ड। नेक्स्ट फिर अपन बात करें, identify the types of flower based on the position of calyx, corolla, androecium with respect to the ovary from the given features A and B। यानी कि आपके कह रहा है कि ये जो दोनों आपके कंडीशन दी गई हैं वो आपके कंडीशन कौन सी हैं। तो आप क्या कहते हो, अगर ओवेरी आपके क्या हो, सुपीरियर हो, तो कंडीशन कौन सी होती है, हाइपोगाइनस। ओवेरी अगर हाफ इंफीरियर हाफ सुपीरियर हो तो कैसी कंडीशन होती है, पेरीगाइनस। और अगर आपके ओवेरी जो है वो आपके क्या है, इंफीरियर है, तो कंडीशन जो है वो आपके कौन सी होती है, एपीगाइनस। तो यहां आपके सीधा एनसीईआरटी में आपके दिया हुआ है, ये दोनों ही कंडीशन जो है वो आपके किसको बता रही है बेटा, पेरीगाइनस कंडीशन को। यानी कि ओवेरी जो है वो आपके यहाँ आपके क्या हो जाएगी, हाफ इंफीरियर। ओवेरी आपके कैसी होती है, हाफ इंफीरियर एंड हाफ आपके क्या हो जाएगी, सुपीरियर। हाफ आपके क्या हो जाएगी, सुपीरियर। ठीक है बेटा, तो यहां आपके आंसर जो चला जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा, सेकंड। फिर है inhibition of succinate dehydrogenase enzyme by malonate is a classical example of. Malonate द्वारा, बाय मेलोनेट जो है उसके द्वारा सक्सीनेट डिहाइड्रोजनेज जो एंजाइम होता है उसका जो इनहिबिशन होता है वो किस टाइप का है। तो यहाँ जो मेलोनेट होता है वो सक्सीनेट के साथ अटैच होने के लिए आपके क्या करता है, कंपटीशन करता है। तो यहाँ मेलोनेट जो आपके इनहिबिशन शो कर रहा है वो आपके कौन सा इनहिबिशन है, कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन। कौन सा इनहिबिशन हो जाएगा, कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन। आंसर जो आएगा बेटा वो आपके कौन सा आएगा, फर्स्ट। हाँ बेटा, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। In given figure, which component has thin outer wall and highly thickened inner wall? तो इससे आप समझ गए किसके बारे में पूछना चाह रहा है आपसे, गार्ड सेल के बारे में। किसके बारे में बेटा, गार्ड सेल। ये आपसे पूछना चाह रहा है क्या, गार्ड सेल। अब यहां पर देखें कि गार्ड सेल आपके कौन सी है, तो ये सबसे पहले है क्या, एपिडर्मल सेल। बी जो है वो है सब्सिडियरी सेल, सी जो है वो आपके क्या है, गार्ड सेल, और डी जो है वो आपके क्या है, स्टोमेटल एपर्चर। क्या है, स्टोमेटल अपर्चर। तो यहाँ outer wall and highly thickened inner wall किसकी होगी, गार्ड सेल की। तो यहाँ गार्ड सेल जो है वो बेटा आपके कौन सी है, ये सी वाली जो है वो आपके क्या है, गार्ड सेल। तो यहाँ गार्ड सेल जो हो जाएगी वो आपकी कौन सी है, सी। तो आंसर जो आपके आ जाएगा वो बेटा आपके कौन सा आ जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं अपन। The type of conservation in which the threatened species are taken out from their natural habit and placed in special setting where they can be protected and given special care is called. देखो नेचुरल हैबिटेट में अगर किसी भी स्पीसीज का आप कंजर्वेशन करते हो तो उसको तो अपन क्या कहते हैं, इन सीटू। क्या कहते हैं, इन सीटू। और अगर नेचुरल हैबिटेट से बाहर अगर इसका आप कंजर्वेशन करते हो तो इसको अपन कहते हैं कौन सा, एक्स सीटू कंजर्वेशन। क्या कहते हो, एक्स सीटू कंजर्वेशन। चूंकि एक्स सीटू यहाँ दिया हुआ है नहीं तो अपन दोनों ही कंजर्वेशन आपके किसमें आते हैं, बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व कर रहे हैं अपन, किसी भी स्पीसीज को अपन बचा रहे हैं तो किसको बचा रहे हैं, बायोडाइवर्सिटी को। तो एक कंजर्वेशन जो होगा वो आपकी कौन सा कंजर्वेशन है, बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन। तो इसका आंसर जो आपके हो जाएगा बेटा वो आपके कौन सा है, 4।
हाँ बेटा नेक्स्ट देखो, ये जेनेटिक्स से है, इसमें पूछा गया बेटा which one of the following can be explained on the basis of Mendel law of dominance। कहने का मतलब यह है कि मेंडल के प्रभाविकता के नियम से संबंधित जो व्याख्या है की जा सकती है वो कौन-कौन से हैं इनमें से, मैं निम्न में से क्या मेंडल के प्रभाविकता नियम के आधार पर व्याख्या की जा सकती है, किन की व्याख्या की जा सकती है। देखो पहला, out of one pair of factor one is dominant and another is a recessive। भाई अपने पास जैसे मान लो अपन यूं कहें कि ये कैपिटल टी और स्मॉल टी है। अब यहां से देखें कि फैक्टर एक जोड़े में एक प्रभावी और दूसरा अप्रभावी। अब जैसे ये डोमिनेंसी है, ये रिसेसिव स्टेप में है, तो इसका मतलब क्या कह रहा है ये कि out of one pair of factors are, जैसे क्या one is dominant and another is recessive, इसका मतलब ये लॉ ऑफ डोमिनेंस के आधार पे एक सही व्याख्या शो हो रही है। फिर दूसरा है allele do not show any express. देखो यहां क्या लग गया बेटा, डू नॉट शो। अब डू नॉट आ गया भाई, ब्लेंडिंग की स्टेप अलग है कि एलील कोई अभिव्यक्ति प्रदर्शित नहीं करता, एनसीईआरटी की लाइन है और ये नहीं आपके सामने आया। फिर ये आगे कह रहा है कि both character appear as such as F two generation.
ये अपने को पहले से ही मालूम चल गया था क्या कि बी इसमें क्या हो गया, रॉन्ग, कि एलील कोई अभिव्यक्ति प्रदर्शित नहीं करता है। अगर ऐसा होता तो एलील अगर मान लो कोई एक्सप्रेस नहीं करता, तो मान लो कैपिटल ए है तो इसका मतलब एक्सप्रेस्ड स्टेज है ना डोमिनेंस की, स्मॉल में है तो इसका मतलब रिसेसिव की है, इसलिए गलत हो गया। फिर तीसरा करेक्टर है क्या, factor occur in pair in normal diploid plant, सामान्य द्विगुणित पादपों में फैक्टर जोड़ों में पाए जाते हैं। बिल्कुल ये बात करेक्ट है, हम जानते भी हैं, इसमें भी आपके कोई दिक्कत नहीं हुई है। फिर है the discrete unit control particular character is called factor. NCERT की लाइन है बेटा, क्या किसी गुण विशेष को नियंत्रित करने वाली एक व्यक्त इकाई फैक्टर कहलाती है। सही बात है, बिल्कुल ये एनसीईआरटी की लाइन है। फिर क्या कह रहा है, the expression only one of the parental character is found in the monohybrid cross, कि एकल संकरण, जो भी संकर संकरण में केवल एक जनक के गुण ही वहां अभिव्यक्ति होती है। अब देखो, अगर मान लो मैं मोनोहाइब्रिड क्रॉस की बात करूं, मान लो अपने पास ये एक डोमिनेंट करेक्टर है और एक इरिसेसिव करेक्टर है। अब हम मान लो एफ वन जनरेशन लें तो हमारे पास क्या आया, इस प्रकार की स्ट्रक्चर आ गई। फिर आप इसको क्रॉस करवाते हैं तो यहाँ आपके पास क्या हो गया, कैपिटल टी कैपिटल टी, फिर कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर कैपिटल टी स्मॉल टी, फिर small T and small T. तो ये कह रहा है कि मोनोहाइब्रिड क्रॉस में केवल एक जनक के गुण ही क्या होते हैं, अभिव्यक्ति होती है। और वो मालूम ही है कि अपने लंबाई ली है, तो लंबाई के आधार पे आपने देखा एक लंबा और एक बौना। भाई जैसे मान लो एक लंबा एक बौना है, तो मोनोहाइब्रिड क्रॉस से का मतलब ही यही निकल रहा है, सिंगल करेक्टर के फॉर्म में ही इसका मतलब ये भी करेक्ट हुआ। अब बी को छोड़कर बाकी इसमें सही है। अब देखो थोड़ा सा अगर आपने आई क्यू यूज लिया होगा तो देखो बी इसमें है, बी इसमें है और बी इसमें है, तो इसका मतलब ये तो आंसर हो भी नहीं सकते। तुम्हारे पास कौन सा आया, फोर्थ, तो इसका मतलब इसका आंसर कौन सा चला गया, ए सी डी एंड ई। यहां से ये स्टेप हो जाती है। तो यहाँ आपके पास कितना आंसर चला गया, फोर्थ। और मुझे उम्मीद है गलत भी नहीं हुआ होगा, और अगर हल्की फुल्की मिस्टेक रही है तो बेटा आगे से इसको, जिनका मतलब मैं समझता हूँ कि वैसे आपने देखा कि एग्ज़ाम दिया, अगर आप किनारे पे हैं और मार्क्स मान लो छः सौ, छः सौ पंद्रह, बीस के आसपास है, तो आपको जल्दी ही CLC ज्वाइन कर लेनी चाहिए मेरे हिसाब से, है ना, क्योंकि थोड़ी सी आपको मालूम है अभी कट ऑफ हाई जाएगी, तो थोड़ी बहुत गलतियां जो हुई है वो काफ़ी सुधार कर लेंगे। फिर देखो नेक्स्ट,
फिर आपके है auxin is used by gardeners to prepare weed free lawns but no damage is caused to grass auxin. भाई आपके क्या है, खरपरवा, खरपतवार मुक्त बगीचा निर्मित करने के लिए माली ऑक्सिन का उपयोग करते हैं, लेकिन इससे घास की कोई क्षति नहीं होती। क्यों? क्योंकि ऑक्सिन जो है वो केवल और केवल किसको, डाइकॉट्स पे अपना इफेक्ट दिखाता है। डाइकॉट वीड को आपके क्या कर देगा, डिस्ट्रॉय कर देगा, लेकिन मोनोकॉट यानी कि ग्रास पे आपके कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा। Does not affect mature monocot plants. तो ये मोनोकॉट प्लांट जो है उसको आपके अफेक्ट नहीं करता। तो आंसर आपके हो जाएगा कौन सा, फर्स्ट। फिर अपन कहें a transcription unit in a DNA defined primarily by the three regions in the DNA, these are with respect to the upstream and downstream. तो यहाँ डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम में यहाँ आपके क्या है, अपस्ट्रीम पे आपके कौन होता है, प्रमोटर होता है, फिर आपके क्या होता है, स्ट्रक्चरल जीन होता है, और लास्ट में आपके क्या आता है, टर्मिनेटर। लास्ट में आपके क्या आ जाएगा, टर्मिनेटर। ऐसा जो भी ऑप्शन आपको दे रखा है वो देख लो आप। पहला है प्रमोटर, स्ट्रक्चरल जीन, फिर आपके क्या है, टर्मिनेटर। आंसर जो आ जाएगा बेटा वो आपकी कौन सा आ जाएगा, सेकंड। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करें the lactose present in the growth medium of the bacteria is transported to the cell by the action of. भाई सेल है, ये सेल के अंदर अगर आपको क्या करना है, लैक्टोज को क्या करना है, ट्रांसपोर्ट करना है, ये आपके लैक्टोज जो है इसको पहुंचाना है। तो लैक्टोज के लिए आपके परमिएबिलिटी जो है, लैक्टोज के लिए जो परमिएबिलिटी जो है, इस परमिएबिलिटी को आपके इंक्रीज कौन करता है, परमिएबिलिटी को इंक्रीज आपके कौन करता है, बोलो परमिएज। कौन करेगा, कौन करेगा, परमिएज। ठीक है, तो यहाँ आपके जो भी दे रखा है परमिएज, आंसर आपके चला जाएगा कौन सा, फर्स्ट।
इसमें देखो बेटा, आपसे पूछा गया इन प्लांट बैक क्रॉस क्या कर रहा है, capital B B and capital B and small B is the dominant और white seed colour small B B. In order to find out the genotype of back seed plant with the following genotype will you cross. एक पादप में बीज का काला रंग या तो क्या है, डोमिनेंट है, वो भी ब्लैक है, और एक हेटेरोजाइगस कंडीशन में ब्लैक है। और दूसरा क्या कह रहा है कि इसको हम इस वाइट से क्या करवाते हैं, क्रॉस करवाते हैं। तो वो कह रहा है कि काले बीज वाले पादपों का जीनोटाइप ज्ञात करने के लिए आप कौन सा संकरण निम्न में से किस जीन प्रारूप पादप के साथ करवाएंगे। ये बिल्कुल लॉजिकल था, आप अच्छी तरह जानते हैं एनसीईआरटी में अननोन पेरेंट के लिए आपको मालूम है ना टेस्ट क्रॉस करवाते हैं। और टेस्ट क्रॉस क्या होता है कि कोई हेटेरोजाइगस का क्रॉस किसके साथ करवाते हैं हम, उसके रिसेसिव के साथ करवाते हैं। और आपको मालूम है कि वो प्लांट अगर मान लो क्रॉस हो रहा है और अननोन जीनोटाइप अगर मान लो हम देखें, क्योंकि genotype will be you cross it, तो अपन किसके साथ करवाएंगे, स्मॉल बेबी के साथ करवाएंगे। और आप जानते हैं कि इसमें फोर्थ आंसर चला जाता है। और इसमें भी कोई मिस्टेक वाली बात नहीं थी, केवल लॉजिकल था कि इसमें ये पूछना चाह रहा था कि हम जीनोटाइप को चेक करते हैं तो कैसे करते हैं, और वो टेस्ट क्रॉस से होता है, और test cross recessive parental form पे क्रॉस होता है। तो ये भी मुझे उम्मीद है सही हो गया होगा। देखते हैं आगे नेक्स्ट।
फिर अपन कहें the capacity to generate a whole plant from a any cell of the plant is called. आपके क्या है, प्लांट सेल जो है इसमें एक सिंगल सेल जो है इसमें एक कैपेसिटी होती है कि ये होल प्लांट को क्या कर सके, जनरेट कर सके। ये होल प्लांट जो है उसको आपके क्या कर सकती है, जनरेट कर सकती है। ये जो कैपेसिटी है बेटा, इस कैपेसिटी को अपन कहते हैं टोटीपोटेंसी। क्या बोलते हो आप? टोटीपोटेंसी। प्लांट सेल में एक सिंगल सेल से कंप्लीट प्लांट को जनरेट करना, एक कंप्लीट प्लांट के फॉर्मेशन की जो कैपेसिटी है, कंप्लीट प्लांट को जो बनाने की कैपेसिटी है, इसको अपन कहते हैं टोटीपोटेंसी। क्या बोलते हैं बेटा? टोटीपोटेंसी। तो यहाँ आंसर दे रखा होगा, क्या है आंसर, क्या हो जाएगा आपके थर्ड। क्या कहोगे बेटा इसको? पूर्ण सशक्तता या आपके टोटीपोटेंसी। फिर आप कहोगे these are regarded as the major causes of biodiversity loss. आपके क्या है बायोडाइवर्सिटी लॉस जो है उसके मेजर कॉजेज आपसे पूछे हैं, किसके आपके मेजर कॉजेज क्या हैं, या इसको एनसीईआरटी क्या डिफाइन करती है, एविल क्वाड्रेट। तो यहां आपके कौन कौन से आ जाएंगे उसमें, ओवर एक्सप्लॉयटेशन है, को एक्सटिंक्शन है, म्यूटेशन का कहीं नाम नहीं है, हैबिटाट लॉस एंड आपके क्या है फ्रेगमेंटेशन बिल्कुल है, माइग्रेशन आपके नहीं है। तो यहां आपके क्या हो जाएगा ए बी और डी। तो ऐसा ऑप्शन देख लो आपके कौन सा है, A B and D only. तो आंसर आपके जो आएगा बेटा वो आपके कौन सा आ जाएगा, सेकंड। तो आंसर आपके कौन सा होगा, सेकंड।
नेक्स्ट है आपके the equation of Wallace per logistic growth is dn upon dt is equals to Rn k minus n by k। अब देखो यहाँ आपसे k पूछा है, अगर ये पूछता 1 माइनस एन बाई के और क्या k minus n by k, तो ये तो आपके क्या होता है एनवायरमेंटल या नेचुरल रेजिस्टेंस। क्या होता है ये एनवायरमेंटल रेजिस्टेंस, ठीक है। लेकिन आपसे केवल और केवल क्या पूछा है के, तो यहाँ के जो होती है वो बेटा आपकी क्या होती है कैरिंग कैपेसिटी। क्या होती है कैरिंग कैपेसिटी, ठीक है। तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा, ये आपके क्या है कैरिंग कैपेसिटी, यानी कि आपके धारण क्षमता या वहन क्षमता। तो यहाँ आंसर जो बेटा आपके जाएगा वो आपके कौन सा जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ अपन बढ़ते हैं। देखें आप, given below are two statements, नीचे आपके क्या हैं दो कथन दिए गए हैं, सीधा सीधा एनसीईआरटी से लिए गए हैं, सेल डिवीजन के दो स्टेटमेंट हैं जो सीधा एनसीईआरटी से आपको उठाए गए हैं। तो देखो, chromosome become gradually visible under the light microscope during the leptotene stage. Leptotene stage में आपको ग्रेजुअली लाइट माइक्रोस्कोप से आपके क्या हो जाता है, दिखने लग जाता है। तो बिल्कुल सही है ये स्टेटमेंट। फिर दूसरा है the beginning of diplotene stage the recognised is recognised by the dissolution of synaptonemal complex, यानी कि डिप्लोटीन स्टेज जो है उसमें साइनेप्टोनीमल कॉम्प्लेक्स जो है डिसॉल्व हो जाता है। इससे आप इस डिप्लोटीन स्टेज को क्या कर सकते हो, पहचान सकते हो। तो ये भी बेटा आपके क्या है, सही है। स्टेटमेंट फर्स्ट भी ठीक है, स्टेटमेंट सेकंड भी ठीक है। तो यहां आपके दे रखा होगा ऐसा कोई, both statement first and second are true, दोनों स्टेटमेंट जो हैं वो आपके क्या हैं, सही हैं। तो आंसर जो आपके चला जाएगा वो आपके चला जाएगा बेटा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट अपन बात करें formation of interfascicular cambium from fully developed parenchymatous cell is example of. देखो आप क्या कहते हो, प्रोमेरिस्टेम आपके क्या है, मेरिस्टेम है। इस मेरिस्टेम से प्राइमरी परमानेंट टिश्यू का बनना, प्राइमरी परमानेंट टिश्यू का बनना जैसे कि कौन है, पैरेन्काइमा, है ना। इसको तो अपन कहते हैं क्या, डिफरेंशिएशन। क्या कहते हैं, डिफरेंशिएशन। और जब इस प्राइमरी परमानेंट टिश्यू से, ठीक है, सेकेंडरी आपके क्या बनता है, मेरिस्टेम।
सेकेंडरी क्या बनता है, मेरिस्टेम। प्राइमरी परमानेंट टिश्यू से सेकेंडरी मेरिस्टेम या पे-, आपके पेरेन्काइमा से सेकेंडरी मेरिस्टेम का बनना आपके क्या होता है, डी डिफरेंशिएशन। क्या होता है बेटा, डी डिफरेंशिएशन। क्या हो जाता है ये, डी डिफरेंशिएशन। तो यहाँ आपके ऐसा दे रखा होगा, ये रहा डी डिफरेंशिएशन। भाई इंटरफेसिकुलर कैम्बियम जो है वो आपके क्या है, जो मेडुलरी रिज की पेरेन्काइमेटस सेल्स में किससे बनती है, डी डिफरेंशिएशन से बनती है। वो पेरेन्काइमेटस सेल्स होती हैं जो अपनी आपके क्या है, डिवीजन करने की कैपेसिटी को क्या करती हैं, रिगेन करती हैं, जिसको आप कहते हो क्या, डी डिफरेंशिएशन। तो ये आपके डी डिफरेंशिएशन से आपके क्या होगा, फॉर्म होगा। तो आंसर जो यहाँ आपके जाएगा बेटा वो आपके क्या जाएगा, फर्स्ट यानी कि वन। फिर है the cofactor of the enzyme carboxy peptidase. Enzyme carboxy peptidase का सहकारक जो है वो बेटा आपके कौन होता है, जिंक। कौन होगा, जिंक। तो यहाँ आंसर जो आपके जाएगा वो आपके क्या है, थर्ड। कार्बोक्सी पेप्टाइडेज का जो आपके क्या है, कोफैक्टर है, सहकारक है, वो आपके कौन होता है, जिंक। कौन होता है, जिंक। फिर आपके bulliform cells are the responsible for, आवर्ध त्वक कोशिकाएं उत्तरदायी होती हैं। आवर्ध त्वक कोशिकाएं क्या होती हैं, जो मोनोकॉट लीफ होती हैं, वहां आपके रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन जो है उसको आपके क्या कर सकती हैं, कंट्रोल कर सकती हैं। इसकी कर्लिंग का या सरफेस एरिया को बढ़ाने का क्या करती हैं, काम करती हैं। तो यहां देखो, इंक्रीज फोटोसिंथेसिस नहीं, प्रोवाइडिंग लार्ज स्पेस नहीं, inward curling of leaves in monocots. आपके एक बीजपत्री मोनोकॉट्स में पत्तियों का अंदर की तरफ मुड़ना जब वाटर की क्या हो, डेफिशिएंसी हो, तो ये जैसे ही मुड़ेंगी तो सरफेस एरिया कम हो जाएगा और सरफेस एरिया कम हो जाएगा। भाई अगर ये आपकी क्या हुई है, श्रिंक हुई है, इसका मतलब टीपी कम हुआ है, जिससे सरफेस एरिया कम होने के कारण रेट ऑफ ट्रांसपिरेशन आपके क्या हो जाती है, घट जाती है। तो यहां आप क्या कहोगे, inward curling of leaves in monocots, एक बीज पत्रियों में मोनोकॉट्स में पत्तियों के अंदर की ओर मुड़ने के लिए। तो इसके अलावा protecting the plant from the salt stress, पादप को लवण तनाव से बचाने के लिए, तो ऐसा भी आपके कुछ नहीं है। तो आंसर जो आपके जाएगा यहाँ आपके कौन सा जाएगा, थर्ड। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा आपके, match the list first with list second, यानी कि आपके सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से आपको मिलाना है। तो क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम, इससे आपके क्या है, ब्यूटायरिक एसिड प्राप्त होगा, तो ये रहा, तो कौन सा आ जाएगा यहाँ, थर्ड। सैकेरोमाइसिस सेरेविसी, तो इससे बेकरी प्रोडक्ट और इथेनॉल आपके क्या होता है, प्राप्त होता है, तो यहाँ आपके क्या आ जाएगा, फर्स्ट। फिर है ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, ठीक है, तो नेक्स्ट आपके दे रखा है क्या, ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम, इससे आप क्या प्राप्त करते हो, साइक्लोस्पोरिन, तो यहाँ क्या आ जाएगा, फोर्थ। स्ट्रेप्टोकोकस स्पीसीज से आपके क्या है, स्ट्रेप्टोकाइनेज आपको क्या होता है, प्राप्त होता है, जो क्लोट ब्लस्टर का क्या करता है, काम करता है। तो थर्ड फर्स्ट फोर सेकेंड, Third first four second, third first four second. तो आंसर जो चला जाएगा वो आपके जाएगा बेटा कौन सा, फर्स्ट। तो यहाँ आंसर जो आपके आएगा वो आपके कौन सा आएगा, फर्स्ट, है ना। तो बहुत ही सिंपल सा पेपर था। नेक्स्ट टीचर अब आपके साथ जुड़ेंगे जो आपके सॉल्यूशन को क्या कराएंगे, कंटिन्यू। अगर आपने देखा बेटा एनसीईआरटी की लाइन टू लाइन, अगर कोई भी बच्चा एनसीईआरटी को अच्छा कंसंट्रेट होके पढ़ लेता है तो आपके NEET के पेपर को आराम से फुटबॉल कर सकता है, शानदार फोड़ सकता है। आई होप आपका पेपर बहुत Best हुआ होगा। Thank you.
Hello guys, this is Gaurav Batheja and आप सबका स्वागत है CLC के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। तो गाइस आप सब और हम मिलके कर रहे थे NEET का सॉल्यूशन। बॉटनी वाले पार्ट में हम सब पहुंच चुके हैं क्वेश्चन नंबर 121 तक। जेनेटिक्स का एक बहुत प्यारा क्वेश्चन और पेपर ओवरऑल बहुत सिंपल था। आप सब लोगों ने बहुत अच्छा किया है और आप सब जानते हैं कि CLC के मोर देन 43 बच्चे ओनली फ्रॉम Sikar क्लासरूम सेंटर 700 प्लस स्कोर कर रहे हैं। तो अगर आप थोड़े से मार्क्स से रह गए हैं या आप बिल्कुल फ्रेश हैं ट्वेल्थ के बाद, तो गाइस जितना जल्दी हो सके आप विजिट करें हमें और एज सुन एज पॉसिबल आप यहाँ पे आए, हमसे जुड़ें और अपने डॉक्टर बनने के ड्रीम को पूरा करें, राइट। चलिए आइए पर्टिकुलर क्वेश्चन पे बात करते हैं। 121 नंबर क्वेश्चन है, pink flower snapdragon plant was crossed with a red flower snapdragon plant. तो आप सब जानते हैं कि स्नैपड्रैगन में पिंक फ्लावर मिलने का मतलब इसका जो जीनोटाइप होगा पिंक का, वो कंडीशन क्या होगी, कैपिटल आर स्मॉल आर। ये किस फ्लावर का जीनोटाइप होगा राजा, पिंक का। अब डोमिनेंट जीनोटाइप ये क्या बोल रहा है, किससे क्रॉस कराना है, रेड से। तो रेड से क्रॉस कराऊंगा तो रेड का जीनोटाइप क्या होगा, कैपिटल आर कैपिटल आर। ये किसका जीनोटाइप हुआ, रेड का। आप सब जानते हैं ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस का एक बहुत बढ़िया एग्जांपल है, राइट। तो ये क्या कह रहा है, what type of phenotypes are expected in the progeny. इससे पहले प्रोजेनी बनवाते हैं, तो सबसे पहले इससे गैमीट बनाऊं अगर मैं, तो इससे ऑब्वियसली एक ही टाइप का गैमीट बनेगा, दैट इज कैपिटल आर। ये मेरे क्या है राजा, गैमीट्स, सही है। अगर मैं इससे गैमीट बनाऊं तो इससे मेरे पास दो टाइप के गैमीट बनेंगे, कैपिटल आर और स्मॉल आर। अब यहाँ पे मेरे को ज्यादा वो, आ, चेकर बोर्ड या पुनेट स्क्वायर बनाने की नीड नहीं है, तो मैं बेसिक से, बेसिक से क्रॉस कराऊंगा। कैपिटल आर का इससे क्या क्रॉस होगा तो क्या बनेगा, capital R capital R. Phenotype यहाँ पे क्या आएगा राजा, रेड। इसका इससे क्रॉस होगा तो क्या बनेगा, capital R small R. Phenotype क्या आएगा बेटा, पिंक, राइट। तो मेरे पास क्या क्या बन रहा है, मेरे पास रेड भी बन रहा है और पिंक भी बन रहा है। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन में ओनली पिंक गलत, रेड पिंक व्हाइट, व्हाइट नहीं बनता बेटा गलत, ओनली रेड गलत, तो क्या बना, red as well as pink flowers दोनों ही मेरे पास बनते हैं। तो ऑब्वियसली एक बहुत सिंपल क्वेश्चन है और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बीटी टॉक्सिन बायोटेक से है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़ना। क्वेश्चन है, BT toxin are insect group specific and coded by a gene cry A one A C.
करेक्ट स्टेटमेंट है, एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है, एनसीईआरटी ने इसको एक्सटेंड किया है स्टेटमेंट को, named cry one AC named cry करके लिखा हुआ है, बट इसने उस स्टेटमेंट को इतना ही लिखा है तो सही स्टेटमेंट है। नेक्स्ट स्टेटमेंट पढ़ते हैं। Beta toxin exists as inactive protoxin in Bacillus thuringiensis, correct. However, after ingestion by the insect, the inactive protoxin can convert into active form due to acidic pH of the gut. यहाँ पे एक लाइन गड़बड़ा गई क्योंकि आप सब जानते हैं this is due to basic pH of the gut, not acidic, right? तो बेसिक होने के कारण यहाँ पे ये स्टेटमेंट क्या हो जाता है, इनकरेक्ट, ये स्टेटमेंट क्या रहता है, करेक्ट। तो ऑप्शन ढूंढेंगे जहां पे statement one is true but the statement second is false. First option यहाँ पे चला जाएगा। One of the very simple question again. Next question देखते हैं बेटा, करेक्ट स्टेटमेंट ढूंढनी है, ढूंढते हैं, बहुत ध्यान से ढूंढना है, मेरे साथ लगेंगे। आइए, the flowers of Vallisneria are colourful and produce nectar, incorrect बेटा, क्यों इनकरेक्ट, ढूंढना क्या था, करेक्ट। वेलिसिनेरिया आप याद करो बेटा, वेलिसिनेरिया में पॉलिनेशन का टाइप क्या है, वाटर पॉलिनेशन, और वाटर पॉलिनेशन के अंदर ना तो नेक्टर की नीड है ना कलरफुल होने की नीड है, क्योंकि वाटर एबायोटिक एजेंट है, आपको किसी को अट्रैक्ट नहीं करना। इसके बाद दूसरा पॉली, आ, दूसरा question, flowers of water lily are not pollinated by water, correct है, जनरली विंड वगैरह से होता है पॉलिनेशन, बट वाटर से नहीं होता। In most of the water pollinated species pollen grain are protected from wetting, correct है बेटा, पॉलन ग्रेन को वेटिंग से प्रोटेक्ट करते हैं म्यूसिलेजिनस कवरिंग से। Pollen grain of some hydrophytes are long and ribbon like, बिल्कुल होते हैं बेटा, जोस्टेरा टाइप्स या सी ग्रासेस के अंदर long long and ribbon like ही होते हैं, तो ये भी मेरे को करेक्ट लग रहा है। In some hydrophytes pollen grain are carried passively inside water, ये भी ऑब्वियसली करेक्ट है। तो क्या क्या पूछा है, करेक्ट ढूंढना है, तो बी भी करेक्ट है, सी भी करेक्ट है, डी भी, ई भी, मतलब second option is more correct, B C D E all are correct, right. Next question, spindle fibre attach to kinetochore of chromosome, cell biology का again a very simple question, overall paper की लेवल ही सिंपल था, एंड मैं आपको बहुत प्राउडली कह सकता हूं कि सारा का सारा पेपर हमारी test series से, हमारी मैराथन सेशन से, हमारी बायोकेम से, हमारे दंगल से, सारा रेफर वहीं से ही है, राइट। तो CLC के बारे में सबसे इंपॉर्टेंट बात यही है कि क्लासरूम टीचिंग के साथ साथ जो लेवल ऑफ क्वेश्चन, जो वेराइटी ऑफ क्वेश्चन हम आपको प्रैक्टिस कराते हैं थ्रू आउट द ईयर, वो हमें सबसे खास बनाता है। And you all know we are the most premier institute of whole India for preparation of whether NEET, IIT, NDA and so on. Question को देखते हैं, आइए, spindle fibre attach to kinetochore of chromosome. Guys simple सा क्वेश्चन है, आप सब जानते हैं कि एंड ऑफ प्रोफेज के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन गायब होने लगती है और जैसे ही मेटाफेज शुरू होती है वैसे ही कहीं ना कहीं स्पिंडल फाइबर कहां से आके जुड़ जाते हैं, क्रोमोसोम से। और क्रोमोसोम से जुड़ने के लिए आप सब जानते हैं कि क्रोमोसोम के सेंटर के साइड में थोड़ी डिस्क शेप्ड स्ट्रक्चर होती है जिनको अपन क्या बोलते हैं, काइनेटोकोर, सेंट्रोमियर के दोनों साइड में, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन, दोनों लिस्ट को मैच करना है, अगेन जेनेटिक्स का क्वेश्चन है, आइए देखते हैं।
क्वेश्चन क्या है, मैच करनी है लिस्ट को, so we will match here. देखते हैं, हिंदी में करते हैं इस वाले को। एक जीन के दो या दो से अधिक वैकल्पिक संरूप, मतलब two alternative forms of an gene. तो ऑब्वियसली एक जीन के मोर अल्टरनेटिव फॉर्म्स क्या कहलाते हैं रजा? एलील्स। तो ए से ऑब्वियसली थर्ड आएगा। हालांकि मैं अगर ऑप्शन गेम को देखूं तो मेरे पास फर्स्ट ऑप्शन यही से मुझे समझ आ जाता है, बट फिर भी मैं आपके कॉन्सेप्चुअल क्लियरेंस के लिए आगे सॉल्व करूंगा। ये क्या बोल रहा है? Cross of F one progeny with homozygous recessive parent. Homozygous recessive parent से क्रॉस क्यों कराया जाता है? To know the genotype of that particular parent. तो इसको क्या बोलते हैं? इसको अपन क्या बोलते हैं? टेस्ट क्रॉस, राइट। और किसी भी पेरेंट से करा दो, एनी ऑफ द पेरेंट, तो इसको अपन क्या बोलते हैं बेटा? बैक क्रॉस। बहुत सिंपल डेफिनेशन है। तो ए से क्या आएगा? थर्ड, बी से टेस्ट क्रॉस मतलब फोर्थ, सी से बैक क्रॉस मतलब फर्स्ट, और नंबर ऑफ क्रोमोसोम सेट ये क्या होती है? प्लॉइडी। मोनोप्लॉइड है, यूनिप्लॉइड है, डिप्लॉइड है, ट्रिप्लॉइड है, ये प्लॉइडी है, कितने सेट मिल रहे हैं, राइट। तो एक बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन, आगे देखते हैं। ये अलग अलग क्वेश्चन बोल रहा है, ध्यान से देखते हैं। सबसे पहले है राइजोपस। आप सब जानते हैं बेटा कि जो राइजोपस होता है उसको अपन क्या बोलते हैं? ब्रेड मोल्ड, है ना। तो ए से मेरे पास क्या आ जाएगा? थर्ड, याद है। उस्टिएगो से क्या होता है? स्मट। तो बी से क्या आ जाएगा? सेकंड। अगेरिकस किसको बोलते हैं बेटा? मशरूम को। तो फर्स्ट से क्या आ जाएगा? डी। और पक्सीनिया से क्या होती है? रस्ट, मतलब आपके सी से क्या आ जाएगा? फोर्थ। तो ऑप्शन मैच करने करेंगे, ध्यान से देखते हैं। ए से यहाँ पे राइजोपस है, तो राइजोपस से मेरा क्या आएगा? थर्ड। तो ए से थर्ड इन दो ऑप्शन में, बी से सेकंड आएगा, ऑब्वियसली कोई इश्यू नहीं है। सी से पक्सीनिया, पक्सीनिया से क्या आएगा? फोर्थ। सी से फोर्थ, ए के ऑप्शन में ये थर्ड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट जाएगा। फिर से देख लो, राइजोपस ब्रेड मोल्ड ए से थर्ड, उस्टिएगो स्मट बी से सेकंड, पक्सीनिया रस्ट सी से फोर्थ और अगेरिकस मशरूम डी से first. Again a very simple question. Next question 127 देखते हैं। हमारे पास यहाँ पे दो स्टेटमेंट्स गिवन है, ध्यान से देखते हैं। क्वेश्चन है पैरेन्काइमा, पहली स्टेटमेंट है parenchyma living correct, collenchyma dead incorrect. ये स्टेटमेंट इनकरेक्ट हो गया। Collenchyma is also living tissue, sclerenchyma is dead tissue, right. Next statement क्या है? जिम्नोस्पर्म में जाइलम वेसल्स नहीं होती, बट जाइलम वेसल्स किसमें होती है? कैरेक्टरिस्टिक है किसका? एंजियोस्पर्म का। ये स्टेटमेंट करेक्ट है बेटा। तो statement one is false but statement second is true. One is false, second is true. Second option यहाँ पे क्या चला जाएगा बेटा? करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है question number 128। Again a very simple question, plant physiology से केल्विन साइकिल का क्वेश्चन है, मतलब फोटोसिंथेसिस का क्वेश्चन हुआ है। How many molecule of ATP and NADPH are required for every molecule of CO2?
आप सब जानते हैं केल्विन साइकिल में तीन स्टेप होते हैं, राइट? कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन और रीजनरेशन। कार्बोक्सिलेशन एनर्जी नील स्टेप है, कोई खर्चा नहीं है, ठीक है। रिडक्शन में एक CO2 के लिए बताओ, एक CO2 के लिए क्या लगती है? दो एटीपी और दो NADPH2, है ना। और रीजनरेशन में एक CO2 के लिए एक एटीपी, तो टोटल यहाँ पे कितनी एटीपी हो गई? तीन, और NADPH2 दो। तो ऑप्शन देखते हैं कौन सा बैठेगा। सेकंड ऑप्शन देखिए करेक्ट है, three molecule of ATP and two molecules of NADPH। Again a very simple question. Next question, endangered species की लिस्ट कौन निकालती है? कहने का मतलब बेटा रेड डाटा लिस्ट या रेड डाटा बुक। तो रेड डाटा निकालने का क्रेडिट आप सब जानते हैं अपन किसको देते हैं? IUCN, International Union for Conservation of Nature and Natural Resources। ये बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है again, right. Friend of Arakata Marsh, genetic engineering approval committee, इसका इससे कोई लेना देना नहीं है बेटा। नेक्स्ट, लेसिथिन। लेसिथिन ये पूछ रहा है क्या होता है? ग्लिसराइड नहीं, कार्बोहाइड्रेट नहीं, अमीनो एसिड नहीं, फॉस्फोलिपिड है बेटा लेसिथिन। एनसीईआरटी में लेसिथिन के स्ट्रक्चर भी गिवन है, राइट। एक फॉस्फोलिपिड मॉलिक्यूल है। बहुत simple question again. Next question क्या है मेरे सामने? Which of the following is an example of actinomorphic flower. ये अच्छा क्वेश्चन है, मॉर्फोलॉजी का क्वेश्चन है। एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर आपको ढूँढने को बोला है बेटा। ध्यान से देखो, पाइजम सटाइवम, मटर, मटर कैसा होता है बेटा? पूरी फेबेसी फैमिली, जाइगोमॉर्फिक, ठीक है। केसिया, केसिया भी आपका कैसा है? जाइगोमॉर्फिक। याद करो, पी, गुलमोहर, बीन, केसिया, ये सब क्या है बेटा आपके जाइगोमॉर्फिक। धतूरा, मस्टर्ड, धतूरा, चिली, ये आपके क्या होता है बेटा? एक्टिनोमॉर्फिक फ्लावर। तो धतूरा आपका कैसा आएगा? एक्टिनोमॉर्फिक। आसान सा सवाल है अगेन, तो पूछा आपसे एक्टिनोमॉर्फिक ही था। Next question, what is the fate of, ये बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन की लैंग्वेज में उसने बहुत अच्छा आपको घुमाने की ट्राई किया, बहुत अच्छा आपको यू नो आपसे कॉन्सेप्चुअल मिस्टेक कराने की ट्राई किया। हालाँकि मुझे पता है आप लोगों ने नहीं कराया एरर, फिर भी देखते हैं अपन। क्वेश्चन क्या है? What is the fate of piece of DNA carrying, ध्यान सुनना please, carrying only gene of interest है, मतलब ऐसा एक डीएनए का टुकड़ा है जिसमें सिर्फ जीन ऑफ इंटरेस्ट है, वो किसी भी प्लाज्मिड से, किसी भी दूसरे वेक्टर से जुड़ा हुआ नहीं है, सिर्फ जीन ऑफ इंटरेस्ट है, राइट। और ये एलियन ऑर्गेनिज्म मतलब दूसरे ऑर्गेनिज्म में आपने ट्रांसफर किया है तो क्या होगा? फर्स्ट ऑप्शन है the piece of DNA would be able to multiply itself independently in the progeny cells of organism. Incorrect. Incorrect क्यों? क्योंकि बेटा आपने अकेला डीएनए अगर भेजोगे तो वो खुद से मल्टीप्लाई नहीं करेगा। हाँ, आप उसको प्लाज्मिड के साथ जोड़ के भेजते, किसी वेक्टर के साथ जोड़ के भेजते, तब वो मल्टीप्लाई करता, that was, that will be correct. But ये बोल रहा है कि आपने ओनली जीन ऑफ इंटरेस्ट को भेजा है, राइट, तो ये इनकरेक्ट है। ये जीनोम ऑफ द रेसिपिएंट में जुड़ सकता है, तो ऑब्वियसली एनसीईआरटी स्टेटमेंट है। It can multiply and be inherited along with the host DNA, obviously it can possible, it may be possible.
Alien piece of DNA is not an integral part of chromosome, गलत है बेटा, इंटीग्रल पार्ट है। और ये रेप्लिकेट भी हो सकता है, नहीं बेटा खुद से रेप्लिकेट नहीं होगा, जब तक किसी वेक्टर से नहीं जुड़ा होगा या होस्ट के डीएनए से नहीं जुड़ेगा तब तक खुद से रेप्लिकेट कैसे होगा, क्योंकि ओआरआई वगैरह की नीड होती है, आप सब जानते हैं। तो ओनली यहाँ पे बी एंड सी जो स्टेटमेंट्स है वही आपकी क्या ढूंढते हैं बेटा, करेक्ट स्टेटमेंट मिलता है आपको। बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, बहुत ही अच्छी कैटेगरी है। Next, Hind second always cut DNA molecule, obviously palindromic CNA sequence पे काटता है, क्योंकि आप सब जानते हैं Hind second is a restriction endonuclease, right. और इसका जो पैलिंड्रोमिक सीक्वेंस होता है वो याद करने का था, छह बेस पेयर जितना लंबा होता है। Next question, which of the following are required for dark reaction not light. अपने को अंदर डार्क रिएक्शन में चाहिए जो क्या चाहिए देखते हैं बेटा। लाइट की जो रिक्वायरमेंट है वो लाइट रिएक्शन में होती है, डायरेक्टली लाइट की रिक्वायरमेंट डार्क रिएक्शन में नहीं होती, राइट। आप सब जानते हैं कि डार्क रिएक्शन लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट पर डिपेंड करती है। ऑब्वियसली क्लोरोफिल का एक्साइटेशन ये सब भी बेटा किसका पार्ट है, लाइट रिएक्शन का। लाइट रिएक्शन के अंदर आपको पता है कि रिएक्शन सेंटर होता है, इलेक्ट्रॉन एक्साइट होता है, इलेक्ट्रॉन इधर उधर घूमता है, जिससे एटीपी और एनएडीपीएच2 बनते हैं at the end of the product. CO2 चाहिए, इसी से ग्लूकोज बनेगा, एटीपी चाहिए, एनएडीपीएच चाहिए, और ये एटीपी एनएडीपीएच तो चाहिए ना, ये कौन बना के देती है, लाइट रिएक्शन बना के देती है। तो मेरे को सी डी ई करेक्ट पूछा था, तो मेरे को ये तीनों की रिक्वायरमेंट है, लाइट और क्लोरोफिल की मेरे को कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है डायरेक्टली। तो गाइस इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में क्या पूछा है, identify the part of seed from the given figure which is destined to form root when the seed germinate. तो अपने को क्या बनाना है यहाँ पे, रूट। आप सब जानते हैं कि बेटा रूट कैसे बनती है, रूट बनती है रेडिकल से, राइट। रूट किससे ओरिजिनेट होती है, रेडिकल से। और अगर मैं यहाँ पे लेबलिंग देखूं तो मेरे पास ये जो सी वाला पार्ट है, ये एनसीईआरटी की लेबलिंग है, और ये सी वाला पार्ट किसको डिनोट कर रहा है बेटा, रेडिकल को। तो अल्टीमेटली यही पार्ट से क्या बनेगी, रूट। डी मेरा क्या है, रेडिकल के कवरिंग मोनोकोट है, मतलब कोलियोराइजा, ए कोलियोप्टाइल। पर मेरे पास जो सेंसेबल आंसर है वो रेडिकल चाहिए मेरे को, तो रेडिकल वाला पार्ट कौन सा है, सी। तो बेटा अब अपन लोग डिस्कस कर रहे हैं, मेरे पास स्टेज बी वाला पार्ट है बॉटनी का, बहुत अच्छा पार्ट है, बहुत अच्छे क्वेश्चंस थे कुछ। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बेटा मेरे पास क्वेश्चन नंबर 136, ये इस पूरे पार्ट का मोस्ट कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है। आइए इसको बहुत इजीली डील करने की कोशिश करते हैं, राइट। क्वेश्चन है, if an ecosystem, if uh, the net primary productivity of first trophic level is 100x, what would be the GPP of third trophic level? देखो बेटा, टेक्निकल बात करेंगे तो ये क्वेश्चन ये गलत हो गया। क्यों? क्योंकि थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे जीपीपी ढूंढना पॉसिबल ही नहीं है, है ना। प्राइमरी प्रोडक्टिविटी हमेशा T1 के लेवल पे होती है, तो ये थर्ड ट्रॉफिक लेवल पे आपको प्राइमरी प्रोडक्टिविटी ढूंढने को बोल रहा है, टेक्निकली करेक्ट नहीं है। टेक्निकली ये क्वेश्चन कैसा हो जाता है, इनकरेक्ट। फिर भी अपन एक आंसर तक पहुंचना चाहते हैं तो अपन कैसे पहुंचेंगे, ध्यान से देखो।
अब यहाँ पे क्वेश्चन है, आपको एनपीपी दिया है T1 का, T1 के एनपीपी आपको दी है 100x, राइट, और इससे आपको T2 और T3 के लेवल पे जाना है और T3 पे आके आपको क्या निकालनी है, जीपीपी आपका क्वेश्चन है, ये आपका पूरा क्वेश्चन की लैंग्वेज है। अब देखो आप सब जानते हैं एनर्जी हमेशा 10% लो फॉलो करती है, तो अगर T1 पे 100x है तो ऑब्वियसली T2 पे 10x और T3 पे क्या आएगी, x। ये है क्या, ये अमाउंट है किसका बेटा, एनपीपी का, ठीक है। और आप सब जानते हैं कि जो पिछले लेवल की एनपीपी होती है वो नेक्स्ट लेवल के लिए क्या होती है, जीपीपी। तो अगर यहाँ पे जीपीपी पूछा T3 के लिए तो T3 के लिए जीपीपी टेक्निकली क्या देना चाहिए, 10x। अब इसका 10x आंसर भी गलत नहीं है आंसर, और टेक्निकली देखा जाए तो x भी कहीं ना कहीं नॉर्मल लेवल पर देखा जाए, अगर नॉर्मली सोचें T3 तक जाते जाते तो वो भी कहीं कहीं ना कहीं कुछ लोगों के हिसाब से, कुछ कॉन्सेप्ट्स के हिसाब से सही बैठता है। ओवरऑल इस क्वेश्चन में पहली बात तो टेक्निकल मिस्टेक है, NDA को इस पे देखना चाहिए। उसके बाद इसके आंसर्स मैंने आपको दोनों तरीके से समझा दिया क्या क्या हो सकता है। अब अल्टीमेटली आंसर NDA को देना है और अल्टीमेटली हम उनकी की पे रिलाई करेंगे कि क्या आंसर इसका जाता है। बाकी अगर बेसिकली सोचा जाए बिल्कुल ही लेवल पे जाके, NEET के लेवल पे जाके, तो डायरेक्ट 10% को सोचते हुए एक्स यहाँ पे एक अच्छा आंसर दिख रहा है बच्चों के हिसाब से। बाकी मैंने आपको टेक्निकलिटीज क्लियर कर दी और मैंने आपको सबसे पहले ये क्लियर किया है कि ये क्वेश्चन ही ठीक नहीं है, राइट। ये ध्यान रखना, आप थर्ड लेवल पे जाकर जीपीपी मतलब प्राइमरी प्रोडक्टिविटी ढूंढना, ये क्वेश्चन ही मतलब बहुत अच्छा नहीं है, राइट। बाकी NDA का वेट करेंगे कि NDA क्या बोलता है। मैंने आपको सारी कॉन्सेप्चुअल थिंग समझा दी है, ठीक है। अभी के लिए आप लोग इसको थोड़ा सा दिमाग में एक रखें, होल्ड के नजर में रखें, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन है match list one with list second. सबसे पहले पूछा आप सिट्रिक एसिड साइकिल, मतलब कहीं ना कहीं आपसे क्या पूछा है, क्रेब साइकिल, और क्रेब साइकिल की लोकेशन क्या होती है, माइटोकॉन्ड्रिया मैट्रिक्स। ग्लाइकोलाइसिस की लोकेशन क्या होती है, साइटोप्लाज्म। मतलब ए से सेकंड और बी से फर्स्ट, आपका ऑप्शन तो यहीं पे बन गया फोर्थ। फिर भी ईटीएस माइटोकॉन्ड्रिया की मेम्ब्रेन इनर वाली पे चलती है और proton proton gradient inter membrane space of mitochondria during the case of oxidative phosphorylation होता है। तो आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन भी अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना है। यहाँ पे यहाँ पे भी लिस्ट मैचिंग है। देखो बेटा, हमने जो जो प्रेडिक्शन किए थे वो सारे प्रेडिक्शन सही हुए हैं। पहले ही आपको बोला था कि NDA बस एक ही ट्राई कर सकते। देखो बेटा, बायोलॉजी में पेपर लंबा आने के पूरे आसार थे और वैसा ही हुआ है। थोड़ा सा पेपर लेंथी देने की कोशिश की है, हालांकि ऑप्शंस बहुत इजी दिए, अगर इसी ऑप्शंस को थोड़ा उथल पुथल कर दे, क्वेश्चन नहीं बोल रहा, सिर्फ ऑप्शंस की उथल पुथल कर दे तब भी क्वेश्चन को थोड़ा और लेंथी बनाया जा सकता था, पर NTA ने वो नहीं किया। बहुत अच्छी बात है, तुम्हें फिजिक्स में टाइम मिला और तुम लोग फोड़ के आए हो, राइट। चलिए आइए क्वेश्चन को करते हैं। क्वेश्चन है मोनाडेल्फस कंडीशन, इनमें ऑप्शंस में सब देख पाए तो मोनाडेल्फस कहाँ मिलता है बेटा? चाइना रोज, ए से क्या आएगा fourth, diadelphous Fabaceae family, P condition, D से क्या, बी से क्या आएगा सेकंड ऑप्शन मिल गया। फिर भी पॉलीडेल्फस सिट्रस होता है। एपिफाइलस, ना एपिसिपेलस ना पिटेलस, फाइलस मतलब पेरियंथ कहाँ मिलता है? लिली में, तो डी से क्या आएगा थ्री। ऑब्वियसली एक आसान सा सवाल आपके सामने बनके तैयार है। नेक्स्ट 139 देखते हैं, फोकस करें। In C3 plants some oxygen bind to rubisco, hence CO2 fixation is decreased. ये बेटा करेक्ट स्टेटमेंट है क्या कि C3 के अंदर कुछ ऑक्सीजन है जो रुबिस्को से बाइंड हो जाती है, और जब ये कुछ ऑक्सीजन रुबिस्को से बाइंड होगी तो CO2 fixation गिरेगा। क्यों गिरेगा? क्योंकि वहां पे क्या हो जाएगा? फोटो रेस्पिरेशन। और आप सब जानते हैं C3 plants की बहुत बड़ी कमी थी जो C4 में नहीं मिलती थी। तो C4 में क्या क्वेश्चन है? Statement second, in C4 plant mesophyll cells show very little photorespiration while bundle sheath cells do not show photorespiration. नहीं बेटा, दोनों ही फोटो रेस्पिरेशन शो नहीं करती, राइट। मेसोफिल सेल में तो यहाँ पे बेटा लोकेशन पे होता ही पेपकेज है, रुबिस्को होता ही नहीं है, ठीक है। तो ये इनकरेक्ट हो गया। Correct statement one is correct but two is false. 140 question देखते हैं, which of the following statement is correct regarding the process of replication. अच्छा, डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज की एक्टिविटी पूछिए, तो आप सब जानते हैं बेटा डीएनए डिपेंडेंट डीएनए पॉलीमरेज सिर्फ एक ही डायरेक्शन में काम करता है, that is 5 prime to 3 prime, एक ही डायरेक्शन में कैटलाइजेशन करता है वो। ऑप्शन देखें, पॉलीमराइजेशन 5 3 3 वेल 3 5 गलत, ओनली 5 3 डायरेक्शन, ठीक है बेटा, सेकंड ऑप्शन इज करेक्ट यहाँ पे, बाकी ऑप्शन ये भी इनकरेक्ट लग रहा है। और DNA dependent RNA polymerase catalyse polymerization is one direction, that is, ये बेसिक यहाँ पे पूछा रेप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में है, तो रेप्लिकेशन के रिस्पेक्ट में यहाँ पे DNA dependent DNA polymerase enzyme ही चाहिए, तभी तो नया डीएनए बनेगा, तो यहाँ पे ऑप्शन चला जाएगा सेकंड। तो यहाँ पे ये कुछ एक पार्ट का SOLUTION मैंने आपको कवर कराया। गाइस एक चीज फिर से बोल रहा हूँ, ध्यान रखना, अगर आप मार्जिन केस के स्टूडेंट हैं तो CLC ने न्यू स्कॉलरशिप्स भी लॉन्च कर दिया आप लोग के लिए। अगर आपका अटेम्प्ट अच्छा नहीं हुआ तब भी कोई दिक्कत नहीं है, है ना, आप लोग बहुत बड़ा मार्जिन कवर कर सकते हो और हमने ऐसे कवर करते हुए एग्जाम्पल्स देखे हैं। बॉस अपने लाइफ में आपको डेली बेसिस पे बताते हैं कि ऐसे हमारे पास थाउजेंड्स ऑफ एग्जाम्पल हैं जिनके एक अटेम्प्ट में कुछ भी मार्क्स नहीं थे और अगले अटेम्प्ट में वो टॉप कर गए। अगर आपके बिल्कुल मार्जिन रेंज पे फंसे, आप 610, 615, 620 तक भी, मैं तो यही बोलूंगा कि आप वापस आ जाओ, अगले अटेम्प्ट में बहुत बड़ा रिजल्ट लेके जाओ और बहुत अच्छा कॉलेज अचीव करो, है ना। बहुत बुरे कॉलेज से एमबीबीएस करने की तुलना में बहुत बड़े कॉलेज से एमबीबीएस करो। तो अगर आप बिल्कुल मार्जिनल केस के स्टूडेंट है, स्कॉलरशिप लॉन्च है और scholarship are on the basis of पहले आओ पहले पाओ, so please come as soon as possible, visit us as soon as possible. Take care of yourself, take care of your parents. Bye bye, see you.
Hello बच्चों,
अब अपन 141 से लेकर 160 नंबर तक क्वेश्चंस के बॉटनी के अपन सॉल्यूशन करेंगे। मैं Karan Yadav, team CLC Sikar botany faculty. तो देखिए बेटा 141 नंबर क्वेश्चन हमें क्या कह रहा है, read the following statement and choose the set of correct statement in the member of Phaeophyceae के रिगार्डिंग। फियोफाइसी आपको पता है कि हमारे पास में एल्गी के अंदर आती है। अब इसमें क्या क्या कह रहा है, पहला कह रहा है asexual reproduction occur usually by biflagellated zoospore. आपको पता है कि फियोफाइसी में बाइफ्लैजिलेटेड जूस्पोर बनते हैं, चाहे एसेक्सुअल हो चाहे सेक्सुअल हो। Sexual reproduction is by oogamous method only, तो ये गलत हो गया। ऊगेमस मेथड ओनली तो कभी नहीं आएगा क्योंकि अपने पास में फ्यूकस में ही ऊगेमस होता है, बाकियों में अपने पास में एनाइसोगेमस कंडीशन और आइसोगेमस कंडीशन पाई जाती है। फिर नेक्स्ट कह रहा है stored food is an in the form of carbohydrate which is either mannitol and laminarins. बिल्कुल सही बात है, मैनिटोल और लेमिनेरिन्स जो कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट हैं इसके रूप में फूड संग्रहित रहता है, तो ये सही है। The major pigment found in the chlorophyll AC carotenoid and xanthophyll, जिसके कारण से ब्राउन कलर आता है, ये भी सही है। Vegetative cells have a cellulosic cell wall usually covered on the outside by gelatinous and coating of algin, बिल्कुल सही बात है, एल्जिन से कोटिंग होती है। तो ये अपने पास में चार स्टेटमेंट जो है वो सही है, एक स्टेटमेंट गलत है, तो आंसर हो जाएगा फर्स्ट।
नेक्स्ट देखो बेटा, ये एक मिक्स प्रकार का टाइप का देखा आपने कि इसमें पूछा गया match list first and second. First कह रहा है यहाँ ग्लूट फॉर। आप अच्छी तरह जानते हैं कि ये एक ट्रांसपोर्टेशन में जो संभव बनाता है, जैसे अपन यूँ कहें कि like enables to glucose transport into the cell, इसका मतलब फर्स्ट में या फोर्थ आया। इंसुलिन आपको मालूम है हमारे पैंक्रियाज एक हेट्रोक्राइन ग्लैंड होती है हार्मोन प्लस एंजाइम के लिए, और वहाँ पर आपने देखा कि जो बीटा सेल्स है वो एक इंसुलिन से रिलेटेड है, वो क्या है, एक हार्मोन है, इसका मतलब इसमें फर्स्ट चला गया। ट्रिप्सिन जो कि आप जानते हैं कि एंजाइम है जो प्रोटीन डाइजेस्टिव एंजाइम के रूप में आपको मालूम है यहाँ काम करता है, तो यहाँ सेकंड चला जाता है। और ये जो कोलेजन है वो क्या करता है, एक इंट्रासेलुलर ग्राउंड सब्सटेंस के रूप में काम करता है, तो आपको मालूम है यहाँ पर ये थर्ड चला जाता है। तो देखो इसमें फोर्थ सेकंड और देखो फर्स्ट में फोर्थ, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, एक को देख के ही आंसर आ रहा था। तो देखो फर्स्ट में फोर्थ हो गया, सेकंड में फर्स्ट हो गया, सी में यहाँ सेकंड है और डी में थर्ड है। हिंदी में देखो बेटा यहाँ कहा गया गुलेट फॉर कोशिकाओं के, कोशिकाओं में ग्लूकोज के अभिगमन को संभव बनाता है। इसका मतलब यहाँ आपके पास कौन सा चला गया, फोर्थ। फिर है इंसुलिन एक प्रकार का हार्मोन है, ट्रिप्सिन एक एंजाइम है, और कोलेजन क्या है, अंतराकोशिकीय एक आधारीय पदार्थ के रूप में जाना जाता है। और एक में ही था फोर्थ, इसलिए आंसर आपके पास कौन सा चला गया बेटा, थर्ड। और मुझे उम्मीद है गलत नहीं हुआ होगा, बिल्कुल सिंपल सा था ये।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर आपके लिस्ट मैचिंग का क्वेश्चन आ गया, match list first with the list second. Frederick Griffith, आपको पता है कि ग्रिफिथ ने हमारे पास में ट्रांसफॉर्मेशन एक्सपेरिमेंट किया था, आर स्ट्रेन और एस स्ट्रेन बैक्टीरिया वाला। फिर अपने पास में जैकब और मोनार्ड ने, आपको पता है लैकोपेरॉन का कॉन्सेप्ट दिया था, तो जैकब और मोनार्ड इसमें आ गए। हरगोविंद खुराना ने जेनेटिक कोड ट्रिपलेट होता है इसको एक्सपेरिमेंटली प्रूफ किया था, तो जेनेटिक कोड से रिलेटेड खुराना जी आ गए। और मिसेल्सन एंड स्टाल ने सेमी कंजर्वेटिव मेथड जो एन पंद्रह वाले मीडियम में किया था वो हमारे पास में इन्होंने किया था। तो ये मैच हो गए, अपने पास क्या हो गया, ए में थर्ड हो गया, बी में हमारे पास में फोर्थ हो गया, तो आंसर हो गया फोर्थ। बेटा ज्यादातर क्वेश्चन CLC की test series से हैं, आपको पता है दंगल में इसी तरह के क्वेश्चंस का पैटर्न रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में 44, sparing sugarcane crops with which of the following plant growth regulator increasing the length of stem thus increasing the yield। आपको पता है जिब्रेलिन जो होता है वो इंटरनोड की लंबाई बढ़ा देता है, 20 टन तक हमारे पास में उपज क्या हो सकती है बेटा, इंक्रीज हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 45, तो आपको लिस्ट फर्स्ट से लिस्ट सेकंड का मैच करना है। रॉबर्ट मे, आपको पता है ये साइंटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले बताया था कि global species diversity approx 7 million के लगभग है। अलेक्जेंडर वॉन हेम्बोल्ट जिन्होंने अपने पास में स्पीसीज एरिया रिलेशनशिप दिया था, जर्मन साइंटिस्ट थे, सी ए की पावर जेड से रिलेटेड। पॉल अल्हेरिक जिन्होंने रेवेट पॉपर हाइपोथेसिस दी थी अपने बायोडाइवर्सिटी के कंजर्वेशन को समझाने के लिए, इनडायरेक्टली एरोप्लेन से तुलना की थी इकोसिस्टम की, और रिवेट जो थे पुर्जे और पॉपर मतलब चुराने वाला। डेविड टिलमान, इन्होंने अपने पास में, अ, long term ecosystem experiment using outdoor plots ये किए थे। आपको पता है इन्होंने बताया था कि जिनकी बायोडाइवर्सिटी ज्यादा होती है उनकी प्रोडक्टिविटी में वेरिएशन कम होते हैं। नए अब इसको अपन देखें तो मैच कर लेते हैं, ए में थर्ड है, बी में फर्स्ट है, तो आंसर 4 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको पूछा गया है the DNA present into chloroplast is.
आप लोगों को पता है बेटा क्लोरोप्लास्ट जो होता है वो प्रोकैरियोट की तरह बिहेवियर करता है और उसका डीएनए खुद का होता है और वो कैसा होता है, single molecule double standard circular DNA. तो फोर्थ आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास में आता है क्वेश्चन नंबर 147। आपको फिर क्वेश्चन दिया गया है match list first with the list second और आपको इसमें मैच करना है। तो रोज जो है आपको पता है प्लम, पीच और रोज में हमारे पास में पेरीगाइनस कंडीशन होती है। पेरीगाइनस पर इस बार कुछ ज्यादा ही मेहरबानी रही, डायग्राम भी पेरीगाइनस का आया और इधर एक मैच द कॉलम का भी पेरीगाइनस कंडीशन का आ गया। पी जो है वो हमारे पास में क्या होता है बेटा, मार्जिनल प्लेसेंटेशन शो करता है। कॉटन जो होता है इसमें ट्विस्टेड एस्टिवेशन होता है और मैंगो जो होता है एक कैसा फ्रूट होता है, ड्रू फ्रूट होता है, अष्टी फल होता है। तो अगर इसको मैच करते हैं तो ए में सेकंड है, बी में फोर्थ है और हमारा आंसर जो है वो थर्ड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है identify the step in the tricarboxylic acid cycle which does not involve oxidation of substrate. देखो बेटा ऑक्सीडेशन प्रोसेस में क्या होता है, हाइड्रोजन आयन निकलता है। क्रेब्स साइकिल की बात कर रहा है, हाइड्रोजन आयन निकलेगा, हाइड्रोजन आयन निकलेगा तो एनएडी जो होगा वो हाइड्रोजन को गेन करेगा और क्या बन जाएगा, एनएडीएच प्लस। जिस भी स्टेप में एनएडीएच प्लस और एफएडीएच प्लस बन रहा है इसका मतलब वो ऑक्सीडेशन स्टेप है। क्रेब्स साइकिल में तीन एनएडीएच प्लस बनते हैं और एक अपने पास में एफएडीएच प्लस बनता है। तो हम वहां पर बात करते हैं तो चार बार ऑक्सीडेशन होता है। अब इसमें पूछा है कि किसमें ऑक्सीडेशन नहीं होगा, तो पहला ही है सक्सिनाइल कोएंजाइम से सक्सिनिक एसिड जब बनेगा तो ये कोएंजाइम निकल जाएगा जो वहां पर स्टेप में इन्वॉल्व हुआ था और इसमें कोई भी ऑक्सीडेशन नहीं होता, तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में which of the following are fused in somatic hybridization involving two variety of plant. पादप की दो किस्मों को सम्मिलित करने का कायिक संकरण निम्नलिखित में से किसका युग्मन होता है। देखो बेटा प्रोटोप्लास्ट डायरेक्ट लिख दिया, सेल वॉल हटाने के बाद जो बचता है प्लांट सेल का पार्ट वो क्या कहलाता है, प्रोटोप्लास्ट। और प्रोटोप्लास्ट का क्या किया जाता है बेटा, फ्यूजन। तो प्रोटोप्लास्ट का फ्यूजन होता है। नेक्स्ट है identify the correct description about the given diagram. आपको ये डायग्राम दिया गया है, इसके बारे में आपको बताना है। तो आपको ये दिख रहा है फैदरी अपने पास में स्टिग्मा है, तो इसका मतलब ये विंड पोलिनेशन अपने आप शो कर रहा है। तो यहां पर विंड पोलिनेशन क्या चला जाएगा आंसर। क्लेस्टोगेमस है ही नहीं, क्लेस्टोगेमस में तो अपने पास में फूल खिलेगा ही नहीं। Compact inflorescences showing complete autogamy नहीं, इन्फ्लोरेंसिस भी नहीं है। Wind pollination plant inflorescences showing flower with expose stamen, ये हमारे पास में हो जाएगा। ठीक है भाई। हाँ तो बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन अपन देखते हैं, match list first with list second.
अल्फा एंटीट्रिप्सिन, आपको पता है एंटीट्रिप्सिन जो होता है एम्फिसेमा के निदान में इसको काम में लिया जाता है। दूसरा हमारे पास में क्राइफेस्ट एबी, कॉर्न बोरर के लिए अपने पास में जीन जो काम में आती है, क्राइफेस्ट एसी कॉटन बॉलवरम। और एंजाइम रिप्लेसमेंट थेरेपी जो होती है वो एडीए की डेफिशिएंसी में ली जाती है। आपको पता है कि लिम्फोसाइट में इंजेक्शन लगा करके और ये किया जाता है। तो अब इसको मैच द कॉलम का क्वेश्चन था, सिंपल क्वेश्चन बन जाता है मैच द कॉलम का जितना भी होता है। तो ए में थर्ड हो गया, बी में फर्स्ट हो गया और सी में, बी में हो गया फोर्थ, ए में थर्ड बी में फोर्थ, तो फर्स्ट आंसर हो गया।
Hello dear students, myself Bharat Dadhich, team zoology CLC Sikar. देखो अपन सॉल्यूशन करने जा रहे हैं, ये 5 मई 2024 को जो पेपर हुआ था उसमें जूलॉजी पोर्शन देखो, और मुझे उम्मीद है काफ़ी अच्छा गया होगा। और बाई चांस अगर मान लो आपकी रैंक जो हम कहें या फिर आपकी कट ऑफ से अगर मान लो कम जा रही है, 620 से अगर मान लो कम नंबर है, तो बिना टाइम वेस्ट किए आप जल्दी ही CLC ज्वाइन करें। और आपको मालूम है CLC के दंगल से, बायोकेम डीटीएस से, उसके अलावा मैराथन जो कि एक अल्टीमेट आइडिया था, उससे बाहर पेपर नहीं आया, तो अपन देखते हैं। देखो बेटा, पहला यहाँ पूछा गया, given below there are two statement. Statement first क्या कह रहा है, the presence और absence of hymen is not reliable indicator of virginity. बिल्कुल सही बात है, एनसीईआरटी के पैराग्राफ से है कि एक जो हाइमन होती है उसकी उपस्थिति या अनुपस्थिति कुंवारे का एक विश्वसनीय सूचक नहीं है, सही बात है। फिर दूसरा स्टेटमेंट है, the hymen is torn during the first coitus only. एक हाइमन केवल पहले संभोग के दौरान ही फटता है, ऐसा नहीं है बेटा। हमने एनसीईआरटी में देखा बहुत से रीजन है कि वहाँ पर मान लो हॉर्स राइडिंग से या टेम्पोन का यूज़ करने से या और भी साइकिलिंग से, इनसे भी ये हट जाती है। तो आपको मालूम है यहाँ पर सेकंड स्टेटमेंट गलत है, केवल फर्स्ट सही है। तो देखो statement first is true and second is the false, नीचे जाने की जरूरत ही नहीं है, आपको मालूम है फर्स्ट ही आंसर चला जाता है। मुझे उम्मीद है बिल्कुल सही हुआ होगा। नेक्स्ट देखो, यहाँ से ये अपने एनिमल किंगडम से लिया गया है, जिसमें आपको मालूम है मैच द फॉलोइंग से ही है, लाइक लिस्ट फर्स्ट का सेकंड से मैच करवाना है। अब ये है एक पहला टेरोफिलम। अब देखो पी साइलेंट है, टेरोफिलम एक तरह से आप जानते हैं एक एंजल फिश के नाम से जानी जाती है। इसमें आपके सामने कौन सा आया, थर्ड। फिर उसके बाद में मिक्सिंग जो कि एक हैंग फिक्स के रूप में, पिस्टी एक सा या आरा मछली के रूप में, एक्सो सीटस जो कि एक फ्लाइंग फिश के रूप में जानी जाती है। तो आपने देखा तीन एक, यहाँ पर तीन एक, फिर दो और चार। इधर देख लो यहाँ टेरोफिलम जो कि एक आप जानते हैं।
एंजल फिश के रूप में है, तो 3 नंबर आपके सामने है। फिर आया मिक्सिंग जो कि हैंग फिश है, स्टी जो आ रहा मछली के रूप में है, और एक्सोसिस्टस यहाँ पर आपको मालूम है 4, और डी में 4 आपको मालूम है। वैसे बहुत जगह है, लेकिन अब हम देखते हैं स्टार्टिंग से। फर्स्ट में देखो यहाँ थर्ड नहीं है तो दो तो आपने देखा ये क्रॉस कर दी हम। अब देखो यहाँ से फर्स्ट ए में आपको थर्ड मिल रहा है, इसमें भी मिल रहा है। बी में यहाँ सेकंड जो कि आपको मालूम है गलत हो गया, इस कारण से यहाँ आपके पास ये आया, और आंसर आपको मालूम है सी में सेकंड और डी में फोर्थ, मतलब यहाँ आपके पास कौन सा आंसर चला गया, 4 नंबर। मुझे उम्मीद है गलत भी नहीं हुआ होगा। फिर नेक्स्ट देखो, यहाँ आपसे पूछा गया स्टेटमेंट में ए और बी दो स्टेटमेंट है जो ए आर के रूप में है और बहुत ही सुपर बना के दिया है अगले ने। यहाँ से देखो F S S act upon the ovarian follicles in female and like Leydig cell in male. आप जानते हैं सर्टोली सेल से रिलेटेड होता, इस कारण से यहाँ आपको मालूम है कि स्पेशली ये लीडिंग सेल पर कार्य कर रहा है या आपको पूछ रहा है, तो जबकि दूसरा क्या कह रहा है यहाँ, the growing ovarian follicle secrete estrogen and female while the interstitial cell secrete androgen in male. आप अच्छी तरह जानते हैं इंटरस्टिशियल फॉर्म में ही ये रिएक्ट हो रहा है, तो मादा में वृद्धि करते हुए अंडा से पुटकों में एस्ट्रोजन स्रावित होता है। देखो आपको मालूम है कि जैसे आपने पीरियड देखा होगा, यहाँ जैसे एफ एस एच है, पहले आपको मालूम है ये धीरे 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 यूँ बढ़ता है, तो इसका मतलब यहाँ primary follicle, secondary, tertiary, Graafians, तो आपको मालूम है थीका, यहाँ एक्सटर्नल जो पार्ट है वो धीरे धीरे आपको मालूम है जो बढ़ती जा रही है। तो ये कह रहा है कि मानव वृद्धि में जो पुटक थे या ओवेरियन फॉलिकल्स थे वो एस्ट्रोजन स्रावित करते हैं, जबकि मानव नर में अंतराली कोशिका में एस्ट्रोजन स्रावित होता है। और मुझे उम्मीद है गलत भी नहीं हुआ होगा। और आप जानते हैं कि इसमें इसने पूछा तो इसका मतलब ए यहाँ पर क्या है, असत्य, और आर क्या है, यहाँ सत्य के रूप में कार्य कर रहा है। इसका मतलब इसका आंसर कौन सा चला गया, 2 नंबर। मुझे उम्मीद है गलत भी नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट देखो, यहाँ से पूछा गया निम्न में से कौन सा फैलोपियन नलिका का एक पार्ट या एक अवयव नहीं है। विच ऑफ द, क्या कह रहा है, which of the following is not a compart of fallopian tube. आप अच्छी तरह जानते हैं बेटा, जैसे मान लो हमने देखा ये फैलोपियन ट्यूब यहाँ से बन रही है और आप जानते हैं यहाँ ये वाला पार्ट इस प्रकार से यहाँ वाला था, तो यहाँ आप देखो कौन कौन सा है, इनफंडिबुलम हो गया, उसके बाद एम्प्यूला हो गया, उसके बाद एस्थेमस हो गया, तो आपको मालूम है 3 पार्ट हो गए। तो यूट्राइन फंडस पार्ट जो हुआ वो तो यहाँ से है, और ये एक तरह से आपको मालूम है यूट्रल पार्ट है, तो गर्भाशय फंडस इसका पार्ट नहीं है। और इसका आंसर कौन सा चला गया, 3 नंबर। मुझे उम्मीद है ये भी आपका गलत नहीं हुआ होगा। देखो बेटा इसमें आपने पूछा क्या which of is not natural traditional contraceptive method, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक एक परंपरागत एक परंपरागत गर्भ निरोधक विधि नहीं है। आप अच्छी तरह जानते हैं ये लैक्टेशनल एमेनोरिया जो स्पेशली बच्चे को आपको मालूम है स्टार्टिंग ये छः महीने तक दूध पिलाया जाता है, ये एक नेचुरल मेथड में आता है। फिर है कॉइटस इंटरप्शन, ये भी है। पीरियोडिक यहाँ से या कैलेंडर मेथड, ये भी है। एक वॉल्ट आप जानते हैं ये अलग ही हो गया, इसका मतलब इसमें आंसर कौन सा चला गया, दो नंबर। और मुझे उम्मीद है बिल्कुल सही किया होगा आपने। ये डिजीज वाले चैप्टर से हैं जो मैच वाला है, लिस्ट फर्स्ट से और सेकंड को मैच। टाइफाइड आपको मालूम है साल्मोनेला टाइफी से होता है, तो इसका मतलब एज ए बैक्टीरियल फॉर्म पे आ गया। लेस्मानिया आपको मालूम है एक तरह से प्रोटोजोअन है जिससे लेस्मेनियासिस डिजीज हो रही है, तो इसका मतलब तीन नंबर यहाँ आ जाते हैं। उसके बाद में रिंग वॉर्म जो कि एक फंगल के रूप में होता है, आपको मालूम है यहाँ पर एक माइक्रोस्पर्म है, एपिडर्मोफाइटोन है, है ना, ट्राइकोफाइटोन है, ये एक तरह से रिंग वॉर्म से रिलेटेड है। फाइलरिसिस ये एक निमेटोड से आपको मालूम है, यहाँ पर ये हो गया कौन सा सेकंड। और मुझे उम्मीद है जब आपको मैच सिस्टम से मिल रहा है तो ज़रूरत ही नहीं है। अब देखो यहाँ फर्स्ट ये हुआ, फिर थर्ड हुआ, फिर फर्स्ट, फिर सेकंड, तो यहाँ ए में फोर्थ के रूप में आपने देखा फर्स्ट में यहाँ ए में फोर्थ, तो इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है। बड़ा सिंपल सा एग्जामिनर को धन्यवाद देना चाहेंगे कि एक ही आपको मालूम है पेपर सेटर ने एक ऑप्शन से आंसर निकाला है, तो ज़्यादा टाइम भी नहीं लगा, टाइम बच रहा है। इधर आप समझ गए होंगे टाइफाइड उसका रिलेशन किससे है, बैक्टीरिया से है। लेस्मिनिया था ये प्रोटोजोआ से रिलेटेड हो गया, रिंग वॉर्म ये कवक से हो गया, ये फाइलरिसिस एक सूत्रकृमि से हो गया, और आपके पास आंसर कौन सा चला गया, फोर्थ। और मुझे उम्मीद है गलत भी नहीं हुआ है। नेक्स्ट देखो, ये बहुत ही शानदार एक बहुत सटीक बनाया हुआ है कि यहाँ ए आर से रिलेटेड है। ये पूछ रहा है यहाँ पर क्या कि breast feeding during initiating period is infant grow in recommended by the doctor for the being healthy baby. क्या कि शिशु के स्वस्थ विकास के लिए यहाँ पर उसकी वृद्धि आरंभिक काल में कुछ समय तक डॉक्टर शिशु को स्तनपान कराने की सलाह देता है। बिल्कुल सही बात है, क्योंकि उसके बहुत सी आपको मालूम है एंटीबॉडी होती है, जिसमें एंटीबॉडी में आपको मालूम है आईजीए बहुत अधिक होता है, फिर आईजीएम और आईजीजी भी होता है। तो इसका आर क्या कह रहा है वो देखो कि कोलेस्ट्रम कंटेन सेवरल एंटीबॉडीज, बिल्कुल सही बात है, absolutely essential to the developed resistance for the newborn baby, कि कोलेस्ट्रम में कई प्रकार की प्रतिरक्षा पाई जाती है जो नवजात शिशु में प्रतिरोधी क्षमताओं को उत्पन्न करने के लिए परम आवश्यक है। मतलब ए सही है, आर सही है, और आर उसका एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। तो देखो ये कह रहा है ए करेक्ट आर रॉन्ग, यहाँ इनकरेक्ट इस गलत हो गया, एक इनकरेक्ट ये फिर गलत हो गया, both A and R correct and R is the correct explanation of the A, बिल्कुल सही बात है। यहाँ पर आपके पास तीन नंबर आंसर चला जाता है।
नेक्स्ट देखो बेटा, यहाँ पर आपको मालूम है हार्डी, यहाँ एच डब्ल्यू इक्वेशन जो है उसमें से आपको मालूम है कि अच्छी तरह हम जानते हैं कि P square plus two P Q plus Q यहाँ पर आपको मालूम है स्क्वायर से, या P plus Q equal one होता है। इसको फैक्टर जो होते हैं वो इफेक्ट करने वाले कौन से होते हैं, जैसे मैं कहूँ M R M D and N S. आप जानते हैं कि यहाँ जीन माइग्रेशन है, रिकॉम्बिनेशन है, म्यूटेशन है, जेनेटिक ड्रिफ्ट है और एक नेचुरल सिलेक्शन है। तो इसका मतलब जीन माइग्रेशन इसमें इन्वॉल्व हो रहा है, वो पूछ रहा है नॉट, है ना, तो इसका मतलब ये तो कर रहा है। उसके बाद में दूसरा रिकॉम्बिनेशन भी कर रहा है, ड्रिफ्ट भी कर रहा है। क्या है, कांस्टेंट जीन पूल, इसका मतलब एक स्थिर जीन पूल इससे रिलेटेड नहीं होगा और मुझे उम्मीद है सही गया होगा, ये भी बहुत ईजी सा था। उसके बाद देखो बेटा,
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which of the following statement is incorrect. Incorrect statement आपको छांटना है। Bioreactors are used to produce small scale bacterial culture. ये गलत हो गया क्योंकि बायोरिएक्टर लार्ज स्केल पर लगाए जाते हैं इंडस्ट्रियल कल्चर में, तो यहाँ पर लार्ज स्केल आएगा, तो ये देखते ही स्टेटमेंट अपने पास में इनकरेक्ट हम छांट लेंगे। बाकी हमारे पास में अदर स्टेटमेंट की बात करें, bioreactors have an agitator system and oxygen delivery system and foam control system, बिल्कुल सही बात है, ताकि उत्पादकता ज्यादा हो सके, उसमें उत्पादन हम ज्यादा ले सके। A bioreactor provide optimal growth condition for achieving and desired product, बिल्कुल सही बात है, ऑप्टिमल कंडीशन के लिए हम बायोरिएक्टर को यूज करते हैं। मोस्ट कॉमन यूज होते हैं वो स्टेयरिंग टाइप बायोरिएक्टर्स होते हैं, तो ये भी सही है। तो फर्स्ट आंसर हमारे पास में इसका हो जाएगा।
आप देखते हैं ये आपको मालूम है 7.6, यहाँ पर 7 डायग्राम में आपने देखा होगा कि स्पेशली ये जो मसल्स वाला टिश्यू वाला चैप्टर है उसमें मसल्स के टाइप्स हैं, वो डायग्राम दिया हुआ है। आप अच्छी तरह जानते हैं ये एज ए स्केलेटल मसल्स है, उसके बाद में ये एक तरह से स्मूथ मसल्स है और उसके बाद ये कार्डिक मसल्स है। अब देखो यहाँ ये स्केलेटल मसल्स है, इसका मतलब ये एक तरह से बाई बाईसेप्स हो सकती है, ट्राइसेप्स हो सकती है, है ना। अब देखो क्या गलती की इसने, यहाँ हार्ट में स्मूथ मसल्स रॉन्ग हो गया, यहाँ पर चलो ठीक है, फिर है इनवॉलेंट्री नॉस्टिव, फिर उसके बाद में स्केलेटल मसल बोन, फिर कार्डिक मसल्स हार्ट, फिर यहाँ smooth muscle thigh, skeletal legs, cardiac muscles heart. यहाँ पर आप जानते हैं स्पेशली जो ये स्केलेटल मसल्स है, ट्राइसेप्स, स्मूथ मसल्स, यहाँ stomach and cardiac muscles heart से रिलेटेड, मतलब 4 नंबर आंसर चला जाता है। मुझे उम्मीद है गलत नहीं हुआ होगा, बहुत इजी सा था, सिंपल था और ये आपने किया होगा।
फिर है नेक्स्ट, ये हमारे हेल्थ एंड डिजीज से जो ड्रग्स होती है वहाँ से लिया गया है, आपको मालूम है। यहाँ पर देखो ये स्पेशली क्या है, यहाँ पर एक कोकीन के रूप में इसको नाम दिया और आप अच्छी तरह जानते हैं ये एक इरिथ्रोजाइलम के रूप में जानी जाती है, इसका मतलब ए में थर्ड चला गया। हेरोइन के रूप में आप जानते हैं पेपेवर, यहाँ सोमेनिफेरम के रूप में चार नंबर चले जाते हैं। मार्फिन आपको मालूम है इफेक्टिव सेडेटिव इन सर्जरी के रूप में काम आती है फर्स्ट नंबर। और मैंजुराइना एक कैनाबिस सटाइवम के रूप में यहाँ इसको यूज लिया जाता है। तो आपको मालूम है यहाँ पर आप जैसे देखें, मैं कह रहा था ना कि बहुत ही सटीक तरीके से एक से ही मालूम चल रहा है। देखो ए में थर्ड एक में ही है और मुझे उम्मीद है आपने एक से ही आंसर निकाल दिया होगा। तो इसमें आप हिंदी में देखते हैं तो एक कोकेन, एक इरिथ्रोजाइलम, फिर हेरोइन है तो पेपेवर सोमिनिफेरम, मार्फिन है जो कि एक शल्य चिकित्सा में के एक प्रभावी शामक के रूप में, और मेजुराइना यहाँ मेरुजुआना जो कि एक कैनाबिस सटाइवम के रूप में यहाँ से इसका रूप है। तो ए में थर्ड आप जानते हैं केवल एक में ही था, बाकी इसमें टाइम भी बचा होगा आप लोगों का। नेक्स्ट देखो बेटा, ये हमारे नर्व सिस्टम से लिया गया अच्छा एक मैचिंग वाला है, जिसमें आप देखते हैं कि पॉन्स आप अच्छी तरह जानते हैं कि पॉन्स क्या है, connective different region of the brain part से होता है। जैसे आपने देखा, जैसे मान लो यहाँ से ये पार्ट आप देखते हैं, अब आपने देखा कि मान लो यहाँ पर ये रिएक्ट है, तो यहाँ आपको मालूम है जैसे ये एक तरह से ऊपर से आ रहा है, बाइपोलर के फॉर्म में ये यहाँ पर रिएक्ट हो रहा है, यहाँ पर पुरकिंजे सेल्स की आप मालूम होती है, फिर नीचे भी ये रिएक्ट होता है। तो इसका मतलब क्या है कि connection different region of the brain, इसका मतलब आपने देखा इसमें आपके पास थर्ड चला गया। फिर उसके बाद में हाइपोथैलेमस डायग्राम है, आपको मालूम है, आपने देखा होगा न्यूरोसेक्रेटरी सेल्स के रूप में 22.2 डायग्राम जो एनसीईआरटी का है इलेवेंथ का, तो यहाँ पर आप जानते हैं ये वाला चला गया। मेडुला है तो आप अच्छी तरह जानते हैं एनसीईआरटी की लाइन है control the respiration and gastric secretion, इसका मतलब आपके पास दो यहाँ चला जाता है। फिर है सेरिबेलम, आपको मालूम है यहाँ पर provide the addition space for the neurons and regulate posture of body, balance के रूप में काम करता है। इसका मतलब आपके पास यहाँ पर कौन सा स्पेशली फर्स्ट चला जाता है। अब देखो ए में थर्ड, आप अच्छी तरह जानते हो, यहाँ पर देखो ये दोनों गलत हो गए और यहाँ पर भी नहीं है, गलत हो गया, इसका मतलब चार यहाँ से आंसर चला जाता है। मुझे उम्मीद है गलत नहीं हुआ होगा। हिंदी में देखो पॉन्स क्या है कि मस्तिष्क के विभिन्न भागों को आपस में जोड़ता है, सही बात है। हाइपोथैलेमस एक तंत्रिका स्रावित कोशिकाओं के रूप में। मेडुला है तो आप जानते हैं श्वसन व जठर जो भी पार्ट होते हैं जीआईटी उनसे कंट्रोल से रिलेटेड होता है। और यहाँ सेरिबेलम जो होता है वो तंत्रिकाओं का एक अतिरिक्त स्थान प्रदान करता है, अपनी स्थिति को बनाए रखता है, वह संतुलन में नियंत्रण करता है। आप जानते हैं अल्कोहल पीने के बाद में ये पार्ट इम्बैलेंस टाइप में होता है। तो यहाँ पर आपने देखा ए में थर्ड केवल एक में ही है, इसका मतलब इसका आंसर फोर चला जाता है। मुझे लग रहा है कि आपको मालूम होगा कि आपको यूँ लगा होगा कि यार मतलब आप CLC का ही पेपर दे रहे हैं और वहाँ बैठे होंगे तो यूँ लग रहा होगा कि यार ये पेपर तो हमने दिए हैं और उनमें से ही पेपर आया है। देखो नेक्स्ट, उसके बाद में ये ऑटो इम्यूनिटी डिसऑर्डर से पूछा है कि कौन से इसमें एग्जाम्पल है स्वप्रतिरक्षा विकार के। आप अच्छी तरह जानते हैं माइस्थेनिया ग्रेविस जो कि एक ऑटो इम्यूनिटी रोम है, यहाँ रोमेटॉइड आर्थराइटिस ये भी एक पार्ट है, आपको मालूम है ये यहाँ यूरिक एसिड के जमाव के कारण गाउट होता है। और ये एक मस्कुलर डिस्ट्रॉफी जो कि एक, एक जेनेटिक डिसऑर्डर के रूप में आता है, ये नहीं है। और सिस्टेमिक ल्यूपस एरिथ्रोमेटोसस जिसे अपन एल यहाँ एस एल ई के रूप में जानते हैं, ये भी एक डिजीज़ है। और वैसे देखा जाए तो अगर आपको दो का हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस था और ये दो आपके गलत थे तो निश्चित है इसमें ऑप्शन ही ऐसा दिया एग्जामिनर ने कि ए सही है, बी आ गया और ई आ गया। इसका मतलब आपने बिल्कुल एक आईक्यू बेस्ड के रूप में भी अगर निकाला होगा, भाई एनसीईआरटी में नहीं है तो भी आपने देखा ये दो तो आपको मालूम है, पहले से ही अच्छी तरह मालूम था, क्योंकि ये तो आपको मालूम है मसल्स वाले में मिल गया था और ये आपको मालूम है यहाँ जो स्पेशली ऑटो इम्यूनिटी डिजीज़ वाले चैप्टर में आपने देखा होगा वहाँ पर है। और जब ये दो यहाँ मैच कर रहे हैं तो निश्चित है आपने आइडिया लगा लिया होगा, तो इससे भी आंसर चला गया होगा। वैसे आप जानते हैं कि ये डिफरेंट पार्टिकल्स जो बॉडी के पार्ट्स होते हैं, है ना, ऑर्गन्स, उनको इफेक्ट करने वाला पार्ट होता है, फिर वहाँ जॉइंट में इन्फ्लामेशन की स्टेज होती है, तो ऐसे करके ये ऑटो इम्यूनिटी में आता है।
तो हेलो स्टूडेंट्स, जो ये पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये आपका बायोटेक से क्वेश्चन है, प्लाज्मिड का सवाल है, बहुत सिंपल सवाल है। इसने पूछा है कि जो एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफिकेंस, अ, जो है उसके अंदर जो टीआई प्लाज्मिड है उसमें जो टीआई है वो किसके लिए स्टैंड करता है। तो आप सब जानते हैं वो टीआई प्लाज्मिड का जो मतलब होता है that is what, tumour inducing plasmid. तो अपने को सीधा सीधा एक ऑप्शन ढूंढना है जिसके अंदर आपके सामने बेसिक इंफॉर्मेशन हो, ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड। तो अगर मैं यहाँ पे देखूं तो मेरे पास फर्स्ट ऑप्शन आएगा जहां पे आपके पास है ट्यूमर इंड्यूसिंग प्लाज्मिड, राइट।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो question number 166, match list first with the list second. List first को सेकंड के साथ में अपने को मैच करना है। तो यहां लिखा हुआ है sub phase of prophase first and specific characters, मतलब प्रोफेज फर्स्ट के जो सब फेज है उनके स्पेसिफिक कैरेक्टर के साथ मैच करना है। तो सबसे पहले अपन डाइकाइनेसिस यहां पर दे रखी है, और डाइकाइनेसिस में आपको पता है बेटा कि हमारे पास में क्या हो जाता है, कियाजमेटा जो हमारे पास में बनते हैं उनका टर्मिनलाइजेशन हो जाता है, मतलब वो खत्म हो जाते हैं। आप लोगों को पता है कि पहले हमारे पास में क्रोमोसोम आएंगे, फिर बाइवेलेंट टेट्राड बनेंगे, फिर क्रॉसिंग ओवर होगा, जहां से जुड़े हुए होंगे वहां कियाजमेटा एक्स टाइप की स्ट्रक्चर बनेगी, उनका टर्मिनेशन हो जाएगा। नेक्स्ट है पैकाइटिन। पैकाइटिन में आपको पता है क्रॉसिंग ओवर होता है, तो अपीयरेंस ऑफ रिकॉम्बिनेशन नोड्यूल्स अपने पास में इसके अंदर होंगी। और फिर जाइगोटिन में आपको पता है सिनोप्टिनेमल कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है, तो कॉम्प्लेक्स इसमें बनेगा। और लेप्टोटिन में क्रोमोसोम थ्रेड लाइक या बुक्के जैसे दिखाई देते हैं, इसलिए अपन इसको बुक्के स्टेज भी बोलते हैं। तो ये हमारे पास में हो गए मैच। तो हमारे डी में आ गया बेटा सेकंड, मतलब ए में आ गया सेकंड और बी में आ गया फोर्थ और सी में आ गया फर्स्ट, तो आंसर हमारा फर्स्ट ही हो गया।
अब देखो ये हमारे रिप्रोडक्टिव हेल्थ से उठाया गया है, यहाँ लिस्ट फर्स्ट से सेकंड में मैच करवाया है। अब आपको मालूम है यहाँ से पूछा गया कि यहाँ नॉन मेडिकेटेड जो आईयूडी है वो कौन सा है, तो ये लिपेस लूप के रूप में यहाँ आपके पास तीन नंबर आंसर आ जाता है। फिर है कॉपर रिलीज्ड यूआईडी, तो मल्टीलोडेड पार्ट जो कि इसमें फर्स्ट आ गया। फिर हार्मोनल एनएनजी ट्वेंटी, ये कई बार NEET में आ चुका है। और यहाँ इम्प्लांट जो कि एक प्रोजेस्टिन के रूप में या पार्ट जो होता है, तो यहाँ सेकंड। अब देखो फर्स्ट में ए, तो आपको मालूम है यहाँ देखो फर्स्ट में, यहाँ आप देखते हैं ए में थर्ड है, ए में थर्ड है, फिर बी में सेकंड, बी में फर्स्ट सॉरी, फिर हार्मोनल में एल एन जी ट्वेंटी फोर और फिर उसके बाद में डी में सेकंड। अब आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर आपके पास यही आंसर था और था ही नहीं। तो यहाँ देखा औषधि रहित कौन सी होती है, तो लिपेस लूप, यहाँ पर आपके पास तीन नंबर आ गए। उसके बाद आप देखते हैं तांबा मोचक, तो मल्टीलोडेड 375 ये आ गया। फिर उसके बाद में हार्मोनल, तो एन एल जी ट्वेंटी हो गया। फिर अंतरारोप के रूप में यहाँ प्रोजेस्ट्रॉन के रूप में आपके पास ये आ जाता है, तो आंसर दो चला जाता है। मुझे उम्मीद है आपने अच्छी तरह इसको किया होगा। नेक्स्ट, ये हमारे एनिमल किंगडम से लिया गया है, बहुत सिंपल है, इसमें कोई ज़्यादा सोचने वाली बात नहीं थी, बस थोड़ा सा ध्यान रखना था। देखो क्या इसमें पूछा यहाँ पर कि एनेलिड्स आर ट्रू सिलोमेट। आप जानते हैं कि जैसे मान लो एक एसिलोमेट होता है, दूसरा शुडोसिलोमेट होता है और तीसरा कौन सा है, ट्रू सिलोमेट होता है। अब ट्रू सिलोमेट में साइजो और एंट्रो के रूप में जाना जाता है। अब एसिलोमेट में तो आपको मालूम है प्लेटिहेल्मिन्थीज है और सूडोसिलोमेट में एस्केलमिन्थीज है। इसमें आपको मालूम है एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा और मोलस्का है। इसमें इकाइनोडर्मेटा और कॉर्डेटा वाले स्ट्रक्चर आ जाते हैं हेमिकॉर्डेट्स में। तो अब देखो पहला इसने कहा कि यहाँ पर एनेलिड्स आर ट्रू सिलोमेट्स, बिल्कुल सही बात है। फिर कह रहा है पोरीफेरा आर स्यूडोसिलोमेट, जब ये एस्केलमिन्थीज होना चाहिए तो ये रॉन्ग हो गया। फिर एस्केलमिन्थीज आर एसिलोमेट, ये फिर रॉन्ग हो गया क्योंकि स्यूडोसिलोमेट होना चाहिए। प्लेटिहेल्मिन्थीज आर एसिलोमेट, यहाँ पर स्यूडोसिलोमेट कर दिया, इसका मतलब ओनली ए जो है वो यहाँ पर सही विकल्पों में से ये चुना जा रहा है। तो आपको मालूम है कि यहाँ पर ओनली ए जो है वही करेक्ट है, इसका मतलब आपके चार नंबर आंसर चला जाता है। मुझे उम्मीद है सही भी हुआ होगा। फिर उसके बाद देखो ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम्स हैं, आपको मालूम है यहाँ पर एच बी का ओ टू के साथ जो एक फेवरेबल कंडीशन होती है वो कौन सी है वो पूछी गई है। Which of the following is factor are favourable for the formation of oxyhaemoglobin in life. आप जानते हैं हम बोहर इफेक्ट पढ़ते हैं। देखो यहाँ आप देखते हैं ये सिग्मोइड स्टेप होती है, ये लेफ्ट साइड स्टेप है और ये राइट साइड है। अब राइट साइड में क्या होता है, जैसे मान लो यहाँ पर आपके पास सी ओ टू बढ़ रहा हो, हाइड्रोजन आयन की स्टेप बढ़ रही हो, पी एच यहाँ से डाउन हो रहा हो, पी ओ टू यहाँ से कम हो रही हो, पी फिफ्टी है वो यहाँ पर क्या हो रहा हो, इंक्रीज हो रहा हो। ये सब चीज़ें ये पूछ रहा है यहाँ से इसके साथ ये वाला पॉइंट जो कि क्या हो सकता है, इसका उल्टा होगा। देखो यहाँ से क्या हो जाएगा, जैसे पी ओ टू तो यहाँ इंक्रीज हो जाएगी, प्लस पी सी ओ टू यहाँ से डिक्रीज हो जाएगी। टेम्परेचर आपको मालूम है यहाँ पर क्या होता है, इंक्रीज होता है, तो यहाँ पर टेम्परेचर कम हो जाएगा। तो अब देखते हैं लो पी सी ओ टू यहाँ पर ठीक है, लेकिन यहाँ हाई हाइड्रोजन कंसंट्रेशन, जबकि हाई तो यहाँ होना चाहिए था, इसलिए ये तो रॉन्ग हो गया। दूसरा है लो P O P C O two and high temperature, ये फिर गलत हो गया, अपोजिट हो गए। High P O two and high C O two, ये तो हो ही नहीं सकता। अब है high P O two and less hydrogen ion, यहाँ से क्या हो जाएंगे, डिक्रीज हो जाएंगे, और पी सी ओ टू क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, और ये इस प्रकार से इसके साथ रिएक्ट हो जाएगा। तो आपको मालूम है कि कुपिकाओं में एक घटक ऑक्सीहीमोग्लोबिन के लिए अनुकूलनता होगी क्या, कम सी ओ टू व उच्च हाइड्रोजन आयन, ये गलत हुआ इस कारण से। यहाँ कम सी ओ टू है लेकिन यहाँ तापमान अधिक है, यहाँ कह रहा है दोनों ही उच्च, तो ये हो नहीं सकता। तो आपके पास क्या हुआ, उच्च पी ओ टू अपेक्षाकृत कम हाइड्रोजन सांद्रता के रूप में आपके पास चार नंबर आंसर चले जाते हैं। मुझे उम्मीद है आपने अच्छी तरह किया होगा इसको। फिर नेक्स्ट देखो, ये हमारे जॉइंट्स वाले से हैं, आपने देखा इसमें बहुत सिंपल सा है, बिल्कुल इजी फॉर्म में दिया है कि फाइब्रस जॉइंट आप जानते हैं कि स्कल में है, जो कि एक do not allow any movement, इसका मतलब यहाँ पर आपके पास कौन सा आ गया, थर्ड आ गया। फिर है यहाँ से ये स्पेशली क्या है, कार्टिलेजिनस जॉइंट है, जो स्पेशली लिमिटेड क्या करते हैं, स्पेशली ग्रोथ करवाने का मतलब मोमेंट करवाने का काम करते हैं। और वैसे देखा जाए तो देखो आपने देखा ए में थर्ड केवल एक में ही है, फिर यहाँ पर कौन सा आ गया, फर्स्ट स्पेस है। हिंज जॉइंट में कौन सा हो गया, नी, जो कि आपको मालूम है चार नंबर में। और फिर ball and socket joint, humerus and pectoral, जो रोटेशनल मोमेंट के रूप में काम करता है, दो नंबर। तो आपने देखा एक में यहाँ पर थ्री, बी में यहाँ का आ रहा है फर्स्ट, सी में फोर आ रहा है और डी में यहाँ सेकंड आ रहा है, सेकंड आंसर चला जाता है। हिंदी में देखो, एक रेसी संधियों के रूप में कपाल जो कोई गति नहीं करवाता है, मीन्स तीन नंबर आंसर यहाँ चला गया। फिर उपास्थि युक्त संधियाँ जो होती है वो स्पेशली यहाँ पर लिमिटेड ग्रोथ के रूप में या मोमेंट के रूप में, सॉरी, तो यहाँ पर मोमेंट करवाती है एक निकटवर्ती कशेरुक में, तो यहाँ पर आपके पास ये आ गया। फिर कब्जा संधि जो कि घुटना वाली जो चलने में सहायता कर रही है। और फिर पूछा यहाँ पर बॉल एंड सर्किट जो कि ह्यूमरस और अंश मेखला के है ना, आपको मान लो गैलेनाइट कैविटी में ये फिट होता है, वहाँ बॉल एंड सर्किट के रूप में ये है। तो यहाँ आपने देखा थर्ड, फिर फर्स्ट, फिर उसके बाद फोर्थ और सेकंड, तो इसका मतलब यहाँ आंसर आपके पास दो नंबर चला जाता है। फिर नेक्स्ट देखो, यहाँ से पूछा गया, ये एक सिंपल सा फॉर्म है जो कि एक आप जानते हैं, ये बॉन्ड से पूछा गया है। देखो लाइपेज आप जानते हैं एस्टर बॉन्ड से रिलेटेड होता है, तो इसका मतलब एस्टर बॉन्ड यहाँ पर यह आया। फिर है न्यूक्लिएज, आप अच्छी तरह जानते हो फास्फोडाइएस्टर के रूप में काम करता है। फिर है प्रोटीएज, ये पेप्टाइड बॉन्ड के रूप में जाना जाएगा। और एमाइलेज जो आप जानते हैं स्पेशली यहाँ पर बचा आपके पास एक ही है ग्लाइकोसाइडिक रूप में, तो ये वाला है। तो यहाँ दो चार और फिर यहाँ से प्रोटीएज कौन सा हो गया फर्स्ट, यहाँ पर ये थोड़ा सा है ना फर्स्ट, इस कारण से यहाँ फर्स्ट है। तो यहाँ आप जानते हैं कि यहाँ दो चार एक और फर्स्ट के रूप में यहाँ थर्ड, तो यहाँ पर आपके पास इसी में है और किसी में भी नहीं है। तो आपको मालूम है ए में आपके सेकंड आ गया, फिर बी में आपके पास फोर्थ आ गया, सी में आपके पास ये फर्स्ट है और डी में आपके पास ये थर्ड। तो इसका मतलब इसका आंसर कौन सा चला जाता है, यहाँ आपको मालूम है स्पेशली आप जानते हैं फर्स्ट आंसर यहाँ चला गया। फिर नेक्स्ट देखो, यहाँ से पूछा, ये हमारे आपको मालूम है जेनेटिक्स से हैं, जो कि आप जानते हैं जेनेटिक डिसऑर्डर में डाउन सिंड्रोम है या क्रोमोसोमल डिसऑर्डर या एक मेंडेलियन डिसऑर्डर के रूप में है। तो यहाँ मैच फर्स्ट और लिस्ट सेकंड से मैच करवाना था। आप जानते हैं यहाँ से लिस्ट सेकंड और सेकंड में, फर्स्ट और सेकंड में पहला है डाउन सिंड्रोम, और आप जानते हैं कि डाउन सिंड्रोम 21वें क्रोमोसोम में ट्राइसोमी होने से यहाँ पर ये होता है, तो इसका मतलब यहाँ थर्ड आंसर चला जाता है। अल्फा थैलेसीमिया जो होता है वो स्पेशली 16 क्रोमोसोम से रिलेटेड होता है, तो इसका मतलब ये यहाँ चला गया। फिर है बीटा थैलेसीमिया जो कि आपको मालूम है 11 नंबर से चला जाता है। फिर है यहाँ से कौन सा क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम जो कि एक एक्स स्टेप, क्योंकि आपको मालूम है ये वाली स्टेज आ जाती है ट्राइसोमिक स्टेप में ही, तो आपको मालूम है यहाँ पर सेकंड चला जाता है। तो देखो ए में थर्ड, वैसे बहुत ही किस्मत वाले हो आप कि इस बार देखा आपने कि आपको एक से ही आंसर मिल रहा था, ज़्यादा ढूंढने की ज़रूरत नहीं थी। ए में थर्ड आपने देखा केवल एक में है, फिर बी में फोर्थ, फिर सी में फर्स्ट और फिर डी में आपने देखा सेकंड। इसका मतलब आपका आंसर फर्स्ट ही चला जाता है। डाउन सिंड्रोम 21वें से रिलेटेड हो गया, अल्फा 16 से रिलेटेड हो गया, बीटा 11 से रिलेटेड हो गया और क्लाइनफेल्टर जो कि एक्स बॉडी से रिलेटेड, यहाँ एक्स क्रोमोसोम से रिलेटेड है। इसका मतलब आपके पास यहाँ पर फर्स्ट में ए में थर्ड केवल एक में ही है, इसलिए यह आंसर चला जाता है।
फिर देखो नेक्स्ट, ये हमारे आपको मालूम है ह्यूमन इवोल्यूशन से रिलेटेड एक है, जिसमें आपको मालूम है कि होमो हिबिलस की स्ट्रक्चर और होमो सेपियंस की रिलेटेड ये बात है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ए से लास्ट, मतलब ए से यहाँ पर बी वाला स्ट्रक्चर, बीच में कुछ भी आए तो देखो किस्मत, यहाँ आप जानते हैं कि ए का रिलेशन अगर देखा जाए तो कहीं भी नहीं है, केवल दो में है। तो आपको मालूम है पहले कौन सा हो गया, होमो यहाँ एबिलस हो गया, फिर उसके बाद में दूसरा कौन सा हो गया, होमो इरेक्टस हो गया, तो ये होमो इरेक्टस। फिर उसके बाद में कौन सा हो गया, होमो यहाँ निएंडरथेल्स के रूप में यहाँ आपके पास ये आ गया। फिर लास्ट में स्पेशली होमो सेपियंस के रूप में तो ये बी आ गया। और मुझे उम्मीद है गलत नहीं हुआ होगा, बिल्कुल सिस्टम से किया होगा, तो दो नंबर आंसर इसके चले जाते हैं। फिर नेक्स्ट देखो, ये फिर से आपको मालूम है क्लासिफिकेशन से ही है, उठाया गया यहाँ से। देखो प्लूरोब्रैंकिया आप जानते हैं टीनोफोरा का एक एग्जाम्पल है, इसलिए ए में यहाँ सेकंड चला जाता है। रेतीविजीविया जो कि एक तरह से रेडुला जो कि मोलस्का में है, स्टेमोकोड जो हेमिकोडेटा से रिलेटेड है आप जानते हैं, और एयर सेक आप जानते हैं ऑस्टिक्थिस के रूप में, तो यहाँ पर तीन नंबर चला जाता है। तो देखो ए में सेकंड ऑप्शन यहाँ है और यहाँ है, चलो दो तो आपने क्रॉस कर दिए। फिर यहाँ बी में फर्स्ट, अब बी में फर्स्ट आपके पास एक में ही है, इसका मतलब फोर्थ आंसर जा रहा है। और सी में आपने देखा फोर्थ आपको मालूम है, और डी में थर्ड, तो इसका मतलब अब देखो Pleurobranchaea is the example of the Ctenophora के रूप में। फिर है radula related to the Mollusca, फिर उसके बाद में stomochord is related to the यहाँ से Hemichordata and air bladder are related to the कौन सा, ऑस्टिक्थिस। और मुझे उम्मीद है बहुत सही तरीके से आपने किया होगा इसको। नेक्स्ट देखो, यहाँ आपने देखा ये हमारे होमोलोगस एनालोगस वाले पॉइंट से लिया गया है। तो आप जानते हैं ये पूछ रहा है the example of flippers of penguin and dolphin, क्या कि पेंगुइन व यहाँ से डॉल्फिन के फ्लिपर्स का उदाहरण जो पूछा गया है वो कौन सा है। तो आप अच्छी तरह जान गए कि यहाँ डिफरेंट ओरिजिन स्टेप के रूप में है और फंक्शन सेम, तो आपको मालूम है ये कन्वर्जेंस इवोल्यूशन से रिलेटेड हुआ, डाइवर्जेंट नहीं हो सकता है, एडेप्टिव रेडिएशन यहाँ नहीं हो सकता है, नेचुरल सिलेक्शन नहीं है, तो इसका मतलब अभी सारी यहाँ आपको मालूम है फर्स्ट इसका एग्जाम्पल यहाँ से बनता है। और मुझे उम्मीद है आपने बहुत अच्छा खासा किया होगा। कट ऑफ देखो जो ट्वेल्थ के साथ है और उनके अगर मान लो 630 कॉलेज मिल जाएगी, लेकिन ध्यान रखें 630 में अच्छी कॉलेज नहीं मिलेगी तो आप तुरंत CLC जो अपना 16 तारीख को बैच स्टार्ट हो रहा है।
उसको ज्वाइन करें। आप जानते हैं उसके बाद हर सोमवार और गुरुवार को बैच स्टार्ट होता है, फट से ज्वाइन करें, टाइम वेस्ट नहीं करें, क्योंकि कई लड़के आप जानते हैं ज्वाइन कर चुके हैं, अच्छी रैंक आ जाएगी ट्वेल्थ के साथ। और ख़ास तौर से जो फ्रेशर है उनकी रैंक कम आई है, तुरंत ज्वाइन करें बेटा, क्योंकि 4 मई को आपको मालूम है अगली बार एग्जाम होना है, उसमें अच्छा खासा फोड़ क्या होगे। CLC के आपने देखा, पेपर की क्वालिटी देखी आपने, दंगल या बायोकेम्प या फिर मैराथन, उससे बाहर एक भी फिजिक्स केमिस्ट्री जूलॉजी बॉटनी में बाहर से एक भी प्रश्न नहीं था। और मुझे उम्मीद है आपने अच्छा खासा किया होगा। आप थोड़ा ध्यान रखें, जल्दी से ज्वाइन करें और अपने आप पे विश्वास रखें, CLC पे विश्वास रखें। आपने बहुत अच्छा पेपर किया है, आप टेंशन नहीं करें, थोड़े बहुत मार्क्स से रहे हैं तो तुरंत ज्वाइन करें। जय जय CLC, विजय CLC।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको ये डायग्राम दे रखा है, क्या कह रहा है? The following diagram showing restriction site of E coli cloning vector PBR 322। आपको पता है पीबीआर 322 एक आर्टिफिशियल वेक्टर है। Find the role of X and Y gene. X जो होता है ये आरओपी होता है, तो और अपने पास में वाई जो होता है, वाई जो होता है आरओपी, और एक्स जो है हमारे पास में कौन सी है, ओआरआई। तो ओआरआई जीन क्या करेगी, प्रतिकृति के नियमन को करेगी कि भाई कितनी अपने पास में कॉपी बनेगी, और आरओपी जीन हमारे पास में क्या करेगी कि इसको स्टार्ट करवाएगी। तो अपन देखते हैं, the gene X is for protein involving in replication of plasmid and Y gene resistance for antibiotic. ये गलत हो गया, वाई जीन अपने पास में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस नहीं है, यहाँ पर एम्फिसिलिन और टेट्रासाइक्लिन वाली ये आ जाएंगी। X gene responsible for recognising site, ये रिकॉग्नाइजिंग साइट के लिए भी रेस्पॉन्सिबल नहीं है। X gene responsible for restriction site, ये रेजिस्टेंस टू एंटीबायोटिक, ये भी नहीं होगा। फिर हमारे पास में क्या होगा, the gene X is responsible for control copy number, क्योंकि ओआरआई कॉपी नंबर को कंट्रोल करेगी of the linked DNA, and Y gene protein involved in replication of plasmid। तो आरओपी और हमारे पास में ओआरआई, तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा, फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, following are the stage of cell cycle. ये सेल साइकिल की स्टेज दी गई है। Choose the correct sequence of stage from the option given below. Correct sequence देखनी है। सबसे पहले क्या आएगी बेटा, गैप फर्स्ट आएगा, जी वन। जी वन के बाद में कौन आएगी, एस, जिसको अपन सिंथेसिस फेज बोलेंगे। एस के बाद में क्या आएगी अपने पास में जी टू, जिसको अपन क्या बोलेंगे, गैप टू बोलेंगे। फिर अपने पास में क्या आ जाएगा बेटा, एम फेज, कैरियोकाइनेसिस, जिसको अपने पास में डी से रिप्रेजेंट करेंगे। और फिर लास्ट में क्या हो जाएगा, साइटोकाइनेसिस, जिसको अपन सी से रिप्रेजेंट करेंगे, वो सॉरी बी से रिप्रेजेंट करेंगे। तो हमारे पास में आंसर जो है वो हो जाएगा E C A D B, second option.
देखो बेटा नेक्स्ट, इसमें देखो क्या है, Match list with match second से देखो, फर्स्ट यहाँ क्या, कॉमन कोल्ड, राइनो वायरस, इसका मतलब इसमें कौन सा चला गया, थर्ड। वैसे आपको मालूम है थर्ड एक में ही है यहाँ, इसलिए आंसर तो वैसे ही हो गया। फिर भी आगे देखो हीमोजोइन, हीमोजोइन मतलब आप जानते हैं ना प्लाज्मोडियम, जब हम मलेरिया की लाइफ साइकिल देखते हैं तो उसमें ये पॉइंट आता है। फिर उसके बाद विडॉल टेस्ट, आप जानते हैं टाइफाइड टेस्ट के रूप में विडॉल टेस्ट और एलर्जी, डस्ट माइट्स, इसमें आगे कौन सा, फोर्थ। तो देखो third, first, second and fourth. First समझ गए होंगे कि सामान्य जुकाम में राइनोवायरस, उसके बाद हीमोजोइन में प्लाज्मोडियम, विडॉल टेस्ट, टाइफाइड में एलर्जी, धूल, चिचड़ी। इसका मतलब वैसे आपने देखा होगा फर्स्ट से आंसर थर्ड से ही जा रहा है, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इसमें आंसर कौन सा आ गया, फर्स्ट। चलो बेटा नेक्स्ट देखो, इसमें पूछा गया in both sex of the cockroach a pair of joint filament structure called anal. यहाँ जो गुदीय लूम होते हैं या एनल सरकाई या सरसाई के रूप में जो संरचनाएं होती है वो कौन से सेगमेंट में प्रेजेंट होती है। आपको मालूम होगा कि जैसे मान लो आप देखते हैं कि मेल होता तो यहाँ एनल स्टाइल अनसेगमेंटेड पॉइंट होता है, लेकिन मान लो ये मेल और फीमेल दोनों को देखें तो आपको मालूम है टेन सेगमेंट में यहाँ सेगमेंटेड स्ट्रक्चर जो प्रेजेंट होता है, जिसे गुदीय लूम या फिर क्या एनल क्या बोलते हैं, एक सर से सर के रूप में जाना जाता है। कौन से सेगमेंट में है ये, दसवें सेगमेंट में मिलता है। तो इसका मतलब टेंथ या यहाँ पर फोर्थ आंसर चला गया, और मुझे उम्मीद है गलत भी नहीं हुआ होगा।
180 क्वेश्चन क्या कह रहा है, फिर ये अपने पास में क्वेश्चन सिंपल सा है, match list with the list second, first को सेकंड से बनाना है। एक्सोनीमा जो है, एक्सोनीमा आपको पता है कि हमारे पास में सीलिया फ्लेजिला की जो आउटर ग्रोथ होती है सेल मेम्ब्रेन में, ये एक्सोनीमा है। फिर हमारे पास में कार्ट व्हील पैटर्न जो है वो सेंट्रियोल में देखने को मिलता है, बैलगाड़ी के पहिए के समान नाइन प्लस जीरो के अरेंजमेंट में। क्रिस्टी जो है वो हमारे पास में माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन पर मिलेंगे, और सैटेलाइट रीजन जो है वो किसका रीजन है बेटा, क्रोमोसोम का रीजन है। तो अब इसको मैच करेंगे तो ए में हमारे पास में सेकंड है, बी में फर्स्ट है, सी में फोर्थ है और डी में थर्ड है। तो आंसर हमारा सेकंड हो जाएगा।
आप देखते हैं इसमें पूछा गया which of the following is not a steroid hormone. अब देखो इसमें प्रोजेस्ट्रॉन स्टेरॉइड है, यहाँ पर कॉर्टिसोल स्टेरॉइड है, टेस्टोस्टेरोन स्टेरॉइड है, कौन सा बचा हुआ है? ग्लूकेगॉन। और मुझे उम्मीद है ये भी कोई गलत होने के चांस नहीं थे। दो आंसर इसका चला जाता है। नेक्स्ट देखो, ये हमारे नेफ्रॉन के जो टू टाइप्स होते हैं वहाँ से लिया गया है। इससे पूछा गया है given like two statement, like first one in the nephron the descending limb of Henle loop is impermeable to water. ये गलत हो गया बेटा। आप जानते हैं जैसे ये डिसेंडिंग पार्ट है तो यहाँ से तो वाटर का क्या होता है, यहाँ से रीऑब्जर्व होता है, परमिएबल होता है, इसलिए ये स्टेटमेंट क्या हो गया गलत। और कह रहा है परमिएबल टू द इलेक्ट्रोड, वो ऊपर वाला पार्ट होता तो होता, तो इसका मतलब ये पहला स्टेटमेंट क्या हुआ, रॉन्ग हुआ। अब देखो दूसरा, the PCT is the line by simple columnar brush border. ये इस वाले स्ट्रक्चर के कारण गलत हो गया, क्योंकि आप जानते हैं क्यूबॉइडल, आपने देखा होगा पेज नंबर 101 पे सेकंड पैराग्राफ में फोर्थ लाइन में लिखा हुआ है क्यूबॉइडल टिश्यू में आपने देखा ट्यूब्यूल्स ऑफ नेफ्रॉन एंड यहाँ पर डक्ट ऑफ ग्लैंड्स आपने देखा होगा, तो यहाँ पर ये भी गलत हुआ, तो यहाँ दोनों ही गलत है। तो स्टेटमेंट कौन सा, फर्स्ट भी यहाँ देखो ये ट्रू कर रखा है, गलत हो गया, ये ये फॉल्स है लेकिन ये ट्रू है, इसका रंग गलत हो गया। यहाँ पर ये फर्स्ट एंड सेकंड ट्रू गलत हो गया, तो बचा तुम्हारे पास यही था, like both first and second statement are false, दोनों ही जो कथन है वो असत्य है। इसका मतलब यहाँ आंसर कौन सा चला गया बेटा, चार नंबर।
हाँ तो बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में, which one is the correct product of DNA dependent RNA polymerase to the given template. आपको आरएनए पॉलीमरेज मतलब आपको पता है कि आरएनए पॉलीमरेज हमारे पास में क्या करता है, एमआरएनए बनाने का काम करता है। तो अब आपको क्या बनाना है, इससे एमआरएनए बनाना है। तो एमआरएनए बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आरएनए पॉलीमरेज की डायरेक्शन का पता करना पड़ेगा। अब आपको पता है बेटा आरएनए पॉलीमरेज की डायरेक्शन क्या होती है, ये थ्री डैश टू फाइव डैश है, तो वो अपने पास में नई स्ट्रैंड बनेगी, वो कैसे बनेगी, फाइव डैश से थ्री डैश। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये इसकी कोडिंग स्ट्रैंड बना लो और फिर थायमिन की जगह क्या लगा दो, यूरेसियल लगा दो। तो हम इसकी कोडिंग स्ट्रैंड बना लेते हैं। तो थायमिन की जगह एडिनिन आएगा, एडिनिन की जगह अपने पास में थायमिन, फिर अपने पास में ग्वानिन, फिर अपने पास में thymine, adenine, cytosine, cytosine, guanine, फिर थायमिन, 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 एडिनिन, फिर अपने पास में thymine, adenine, guanine, guanine, thymine, फिर हमारे पास में एडेनिन एडेनिन और फिर गुआनिन और थाइमिन। ये हमारे पास में बन जाएगी फाइव डैश से थ्री डैश, कौन सी स्ट्रैंड बन गई है, कोडिंग। अब कोडिंग से एमआरएनए बनाने के लिए हम सिंपल सा तरीका कर देंगे, जहां जहां हमारे पास में थाइमिन है वहां वहां क्या लगा देंगे, यूरेसियल, क्योंकि आपको पता है डीएनए जो होता है उसमें यूरेसियल नहीं होता, आरएनए में हमारे पास में क्या होता है, यूरेसियल। ये सीक्वेंस बन गई बेटा, ठीक है। तो सीक्वेंस बनेगी हमारे पास में five dash adenine uracil guanine, तो एयूजी से शुरू होगी, तो एयूजी से हमारे पास में तीन हो रही है शुरू, फिर एयूजी के बाद में ये एयूजी हो गया, फिर यूसी यूएसी यूएसी और इधर भी यूएसी, तो ये कैंसिल हो गया, दो में चलेंगे हम आगे। फिर हमारे पास में क्या आएगा, सीजीयू, तो सीजीयू, फिर हमारे पास में यूयूयू, फिर यूयूयू आ जाएगा और इधर भी सीजीयू यूयूयू आएगा। फिर इसके बाद में अपने पास में नेक्स्ट आएगी ए यू ए, ए यू ए आ गया, फिर अपने पास में जी जी यू, जी जी यू आ गया, फिर अपने पास में क्या आएगा, ए ए जी और यू, तो इसका मतलब आंसर हमारा क्या हो जाएगा, थर्ड।
ये हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम में यहाँ पर वॉल्यूम एंड कैपेसिटी से जो रिएक्शन होती है उसके आधार पे पूछा गया। देखो इसे बोलेंगे एक्सपायरेटरी कैपेसिटी मतलब ईसी। यहाँ आप जानते हो ईसी बराबर क्या होता है, टीवी प्लस यहाँ पर ईआरवी। इसका मतलब टीवी प्लस ईआरवी जो देखा गया वो कौन से पे आया, यहाँ सेकंड नंबर पे आया बेटा। फिर उसके बाद फंक्शनल रिड्यूस कैपेसिटी के रूप में देखें तो आप जानते हैं यहाँ जैसे कि आरवी प्लस ईआरवी यहाँ पर ये आंसर आता है। तो यहाँ पर जैसे ये हो गया पहला और यहाँ हो गया आरवी, तो इसमें कौन सा चला गया, चार नंबर। फिर यहाँ पर सारे ही आएंगे, कौन कौन से, जैसे मैं कहूँ ई आर वी आ गया प्लस टी वी आ गया प्लस आई आर वी आ गया। इसका मतलब यहाँ पर आया ये वाला, ये हो गया ई आर वी, ये हो गया टी वी और ये हो गया आई आर वी। तो इसका मतलब यहाँ कौन सा आ गया, फर्स्ट, और फिर आया यहाँ कौन सा, आई सी। आई सी में क्या हो गया, टी वी प्लस कौन सा, I R V, T V plus I R V, यहाँ तीन नंबर पे ये चला जाता है। अब देखो मैच करवाओ, सेकंड नंबर, फिर फोर्थ, फिर फर्स्ट और थर्ड। यहाँ पर आपके पास थर्ड में मिलता है। इसमें सेम आपने देखा निःश्वसनीय क्षमता में आप देखते हैं कौन सा हो गया, जवारी आयतन और निःश्वसन सुरक्षित आयतन, दो नंबर यहाँ चला जाता है। फिर उसके बाद में ये आपको मालूम चल ही गया कि यहाँ पर ये वाला स्ट्रक्चर बन जाता है। फिर उसके बाद में इसमें कंप्लीट ये आ जाता है।
और उसके बाद आप देखते हैं ये वाला स्ट्रक्चर है तो इसमें आपके पास ये वाला पॉइंट बन जाता है, तो इसका मतलब आपके तीन नंबर आंसर चला जाता है। मुझे उम्मीद है ये गलत भी नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट देखो बेटा, ये हमारे कंडक्टिव सिस्टम से आया है हार्ट का, क्योंकि आपको मालूम है कि जैसे मान लो ये हार्ट है, इस हार्ट पे यहाँ पर राइट कौन सा एट्रियम के अपर राइट कॉर्नर पर कौन सा होता है, जैसे आपने कहा कौन सा, यहाँ कौन सा बन गया, ऐसे नोड बन गया ये। फिर आप देखते हैं यहाँ पर लोअर साइड पे राइट एट्रियम पे ही कौन सा हो गया, यहाँ पर ये ऐसे नोड, फिर ये हो गया एवी नोड। फिर यहाँ से आप देखते हैं ये बंडल ऑफ हिस के रूप में जाना जा रहा है, तो आप जानते हैं इसे हम एवी बंडल भी बोलते हैं। और यहाँ से ये फाइबर का स्ट्रक्चर निकल रहा होता है, ये हो गया कौन से, पुरकिंजे फाइबर के रूप में। तो ये हो गया पुरकिंजे फाइबर, और ये ब्रांचेज का स्ट्रक्चर हो गया इधर राइट साइड लेफ्ट साइड, तो ये ब्रांचेज हो गया। तो इसका मतलब क्रम से देखो आप, पहले कौन सा हुआ ऐसे नोड, ये हो गया, फिर उसके बाद कौन सा हो गया एवी नोड, फिर उसके बाद में कौन सा हो गया बंडल वाला पार्ट, फिर उसके बाद में कौन सा हो गया यहाँ बंडल की ब्रांचेज, और फिर कौन सा हो गया पुरकिंजे फाइबर। तो इसका मतलब आप देखो एक नंबर पे यहाँ ई आ रहा है और ई के बाद में सी आ रहा है, यहाँ से इसमें ए आ रहा है, तो ये गलत हो गया। इस कारण से आंसर कौन सा चला गया, थर्ड नंबर। बहुत इजी सा था, ये गलत भी नहीं है। नेक्स्ट देखो, यहाँ से हमारे जो टिश्यू वाला स्ट्रक्चर आप देखते हैं, आप जानते हैं यूनिसेलुलर ग्लैंडुलर एपिथेलियल पार्ट, जो आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ पर goblet cell of alimentary canal, इसमें थर्ड के रूप में आंसर चला गया। फिर उसके बाद में यहाँ देखते हैं कंपाउंड एपिथेलियल, तो ये कौन सा हो गया, यहाँ से यहाँ moist surface of buccal cavity, इसमें हो गया कौन सा, चार नंबर। फिर मल्टी ग्लैंडुलर एपिथेलियल, ये हो गया कौन सा, सेलेवरी ग्लैंड। और एंडोक्राइन ग्लैंडुलर एपिथेलियल तो आपको मालूम है पैंक्रियास, यहाँ से ये वाला पार्ट। तो इसका मतलब थर्ड, उसके बाद फोर्थ, फिर फर्स्ट और कौन सा सेकंड। और आपको अच्छी तरह मालूम है एक को देख के ही आंसर निकल रहा है, इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। और आपने देखा होगा NDA ने इस बार खास तौर से जूलॉजी वाले पोर्शन में देखा होगा एक ऑप्शन से ही आंसर निकल रहा है, इसलिए गलत होने के चांस भी बहुत ही कम रखे गए हैं, कोई सिली मिस्टेक वाले चांस भी नहीं है बेटा। अब देखो ये हार्मोनल वाले स्ट्रक्चर से हैं, आप देखो इसमें अब हमारे पास क्या आया, एल एच, उसके बाद ए, तो ये कौन सा हो गया, एफ एस एच। एल एच का रिलेशन कौन सा हो गया, यहाँ से लीडिंग सेल से, ये कहाँ हो गया, स्पेशली सर्टोली सेल से। वहाँ फैक्टर काम करेगा और क्या करवाएगा, इस पर म्योजेनेसिस के रूप में जाना जाएगा। तो देखो F S H, Leydig cell, Sertoli cell और स्पर्मियोजेनेसिस, इसका मतलब तीन नंबर आंसर चला जाता है। बहुत इजी सा था, चार्ट को पूरा करना था आपको।
देखो बेटा, regarding catalytic cycle of an enzyme action select the correct sequential step. एक एंजाइम की क्रियाविधि में उत्प्रेरक के चक्कर के संदर्भ में सही अनुक्रमणीय चयनों का चुनाव कीजिए। तो सबसे पहले क्या होगा, कोई भी एंजाइम होगा वो सबसे पहले सबस्ट्रेट से बाइंड होगा या सबस्ट्रेट जो होगा वो एंजाइम की एक्टिव साइट से बाइंड होगा। तो हमारे पास में यहाँ क्या आ गया, ई। फिर अपने पास में क्या बनेगा, एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनेगा, तो इसका मतलब फिर क्या आ गया, ए। फिर अपने पास में क्या होगा, केमिकल बॉन्ड जो होंगे वो सबस्ट्रेट के ब्रेकडाउन होंगे, प्रोडक्ट में चेंज होगा, तो फिर हमारे पास में डी। फिर हमारे पास में क्या होगा, प्रोडक्ट रिलीज होगा, और अपने पास में फिर एंजाइम अदर के बाइंड होने के लिए क्या हो जाएगा बेटा, फ्री। तो ई ए डी सी बी, तो हमारे पास में आंसर हो जाएगा थर्ड।
यहाँ से ये हमारे ईसीजी से उठाया गया पॉइंट है। देखो आपको मालूम है कि जैसे मान लो हमने देखा यहाँ पर ये वेव्स के रूप में आप जानते हैं कि जैसे आपने देखा इस प्रकार से ये पॉइंट यूं है, ये पी वेव है, ये क्यू आर एस और ये टी। अब वो पूछ रहा है कि यहाँ पर जो पी वेव है वो क्या शो कर रहा है। एनसीईआरटी की लाइन है कि डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया, मतलब एट्रियल सिस्टोल 0.1 के लिए टाइम होता है, आपको मालूम ही है। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ डीपोलराइजेशन ऑफ एट्रिया मीन्स यहाँ पर आपके पास कौन सा चला गया, थर्ड। फिर देखो एनटीए ने क्या किया, थर्ड इसी में रखा है। फिर उसके बाद में बी देखो, Q R S complex depolarisation of the ventricles, ये भी बड़ा सिंपल सा था। उसके बाद देखो टी वेव्स, यहाँ पर क्या आया, like repolarisation of the ventricles, वैसे एंड ऑफ सिस्टोल के रूप में एनसीईआरटी में भी लिखा है। फिर उसके बाद में टी और दूसरा कौन सा पी, जो आगे की स्ट्रक्चर के रूप में देखा जाए तो यहाँ से क्या हो रहा है, तो ये heart muscles are electrically silent, इसका मतलब फर्स्ट स्ट्रक्चर के रूप में। तो यहाँ third, second, fourth and first आपके फोर्थ ऑप्शन में मिलता है। और मुझे उम्मीद है आपने बहुत सही तरीके से किया होगा, और वैसे एक से ही मिल रहा है बेटा। फिर नेक्स्ट देखो, यहाँ से आपने देखा
नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, स्पेलिंग मिस्टेक करवाने के लिए बहुत अच्छा रहा है। आपसे कहा गया है given below are two statement, नीचे दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। Mitochondria and chloroplast are both double membrane bounded cell organelle, ये हर बच्चा जानता है, नाइन्थ क्लास से आ जाता है कि ये double membrane bounded cell organelle है। नेक्स्ट क्या कह रहा है, inner membrane of mitochondria is relatively less permeable as compare to chloroplast. ये मामला गड़बड़ हो गया क्योंकि क्लोरोप्लास्ट से आप कंपेयर नहीं कर सकते, दोनों अलग-अलग सेल ऑर्गेनेली हैं, और अगर हम बात करते हैं उसी की आउटर मेम्ब्रेन से वो लेस परमेबल होती है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया रॉन्ग, और ये स्टेटमेंट क्या हो गया बेटा सही। तो स्टेटमेंट फर्स्ट करेक्ट है और स्टेटमेंट सेकंड क्या है इनकरेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास में है मैच लिस्ट फर्स्ट को लिस्ट सेकंड से आपको मैच करना है। अब हमारे पास में यहाँ आरएनए पॉलीमरेज थर्ड की बात कर रहा है, आपको पता है आरएनए पॉलीमरेज थर्ड एसएनआरएनए और टीआरएनए का फॉर्मेशन करता है। दूसरा है टर्मिनेशन ऑफ ट्रांसक्रिप्शन, आपको पता है रो फैक्टर टर्मिनेशन में हेल्प करता है। स्प्लाइसिंग ऑफ एक्सॉन आपको पता है एसएनआरपी द्वारा किया जाता है। और टाटा बॉक्स जो होता है वो आपको पता है प्रमोटर साइट की तरफ होता है और प्रमोटर को पहचानने में हेल्प करता है। तो इसको मैच करते हैं तो हमारे पास में ए में आ जाएगा फोर्थ, बी में आ जाएगा थर्ड और सी में आ जाएगा फर्स्ट। तो ये हमारे हो गया।
अब देखो ये हमारे नर्व सिस्टम से लिया गया पॉइंट है, इसमें पूछा गया दो स्टेटमेंट दिए हुए हैं, इसमें आपको चेक करना है राइट और रॉन्ग। तो देखा cerebral hemisphere are connected by nerve tract is known as corpus callosum. आप अच्छी तरह जानते हैं कि यहाँ एक बैंड टाइप का स्ट्रक्चर होता है और ये कॉर्पस कैलोसम होता है और दोनों हेमिस्फेयर्स को जोड़ने का काम करता है। इसका मतलब ये फर्स्ट स्टेटमेंट क्या हो गया, करेक्ट हो गया। और दूसरा क्या है, the brain stem consist of the medulla, दूसरा है पॉन्स और तीसरा सेरिब्रम। यहाँ गलत हो गया, यहाँ सेरिबेलम होता, तो फर्स्ट सही है और सेकंड क्या हो गया, रॉन्ग। तो इसमें देखो first is correct and second is the incorrect, आपको अच्छी तरह मालूम चल गया, आगे जाने की जरूरत ही नहीं है। फर्स्ट में ही आपने देखा first is correct and but second is the incorrect, यहाँ पर आप जानते हैं, इसलिए आपका आंसर कौन सा चला गया, फर्स्ट आंसर चला जाता है। और मुझे उम्मीद है कि यहाँ पर है मस्तिष्क गोलार्ध तंत्रिका पट्टी द्वारा जुड़ी हुई संरचना, जिसे हम क्या बोलते हैं, कॉर्पस कैलोसम। आप अच्छी तरह जानते हैं एनसीईआरटी की लाइन है, बिल्कुल सही बात है। और एक मस्तिष्क स्तंभ में मेडुला ऑब्लांगेटा पॉन्स और यहाँ पर सेरिबेलम आना चाहिए, ब्रह्म आ गया इसलिए गलत हुआ, इसका मतलब फर्स्ट सही है और सेकंड इसमें गलत है। फिर नेक्स्ट देखो, हाँ बेटा इसको देखते हैं, इसमें टू स्टेटमेंट है, like first, bone marrow is the main lymphatic organ where all blood cells including lymphocyte are produced. कहने का मतलब अस्थि मज्जा मुख्य लसिका अंग है जहां लसिकाणु सहित सभी कोशिका जो रक्त कोशिका का उत्पादन है। बिल्कुल सही बात हुई। फिर दूसरा कह रहा है both bone marrow and thymus provide micro environments for the development and maturation of T lymphocyte. बिल्कुल सही बात है, दोनों अस्थि मज्जा व थाइमस दोनों मिलकर टी लिम्फोसाइट्स के विकास व परिपक्वन के लिए सूक्ष्म वातावरण प्रदान करती है। सही है, दोनों ही सही है यहाँ पर। इसका मतलब बोथ आर करेक्ट के रूप में होगा। Like statement first is correct and second is correct, ये गलत हुआ। स्टेट इनकरेक्ट, ये गलत हुआ। Both first and second are correct, इसका मतलब इसमें तीन नंबर आंसर चला जाता है और मुझे उम्मीद है गलत भी नहीं हुआ होगा। यहाँ ये हमारे कॉकरोच से लिया गया है। अब देखो इसमें the structure used for storing of the food, आप अच्छी तरह जानते हो क्रॉप में यहाँ पर जो भोजन संग्रहित का उपयोग करने का काम जो संरचना है वो अनुपुट के रूप में यहाँ पर आपके पास चार चला जाता है। दूसरा पूछा गया the ring of six to eight blind tubules at junction of foregut and midgut, ये गैस्ट्रिक सिका या हेपेटिक सिका के रूप में आप जानते हैं ये वाला स्ट्रक्चर बनता है। तो यहाँ पर आपके पास दो चला गया। फिर यहाँ से पूछा गया next ring of 100 to 150 yellow coloured thin filament at junction of midgut and hindgut, इसका मतलब मेलपिगी ट्यूब के रूप में यहाँ पर ट्यूब्यूल्स के रूप में यहाँ आंसर कौन सा चला गया, थर्ड। फिर उसके बाद में पूछा गया like the structure used for the यहाँ से grinding of the food particle, भोजन को पीसने के लिए पेशनी या गिजार्ड काम करता है। तो चार दो तीन एक, चार दो तीन और एक, अब जगह चार, उसके बाद में दो के स्ट्रक्चर के रूप में आ रहा है यहाँ पर देखो, यहाँ पर या चार, फिर उसके बाद में दो, फिर तीन, फिर एक। यहाँ पर आपको मालूम है थोड़ा सा स्टेक हो गया, ये इसके आधार पे आंसर कौन सा चला गया, तीन नंबर आंसर चला जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है given below are two statement, फिर आपको दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। Gauss competitive exclusion principle state the two closely related species competed for different resource. यहां से स्टेटमेंट गलत हो गया, यहां पर आएगा same resource can not exist independent indefinitely, मतलब अपने पास में लंबे समय तक अपने पास में क्या नहीं रह सकती है, साथ नहीं रह सकती है, तो ये तो गलत हो गया। अगर हमारे पास में रिसोर्स सेम होते हैं तो लंबे समय तक साथ नहीं रह सकते हैं। दूसरा है according to Gauss principle during competition competition the inferior will be eliminated, अपने पास में इंफीरियर एलिमिनेटेड कर देती है। This may be true the resource are limiting तो अपने पास में जब रिसोर्स क्या होते हैं, लिमिटिंग होते हैं, तभी ये ट्रू होता है। तो ये सही बात है, जब हमारे पास में दो स्पीसीज एक साथ रह रही है तो सुपीरियर इंफीरियर को वहां से भगा देगी या एलिमिनेटेड कर देगी, जब रिसोर्स क्या होंगे, लिमिटिंग होंगे। तो ये लाइन भी हमारे सही है। तो हमारा स्टेटमेंट फर्स्ट गलत है और स्टेटमेंट सेकंड जो है वो ट्रू है। तो आंसर हो जाएगा सेकंड।
जैक्स्ट्रा मेडुलरी नेफ्रॉन के बारे में पूछा गया, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है? Like first one is the loop of Henle juxtamedullary nephron runs deep into the medulla. बिल्कुल सही बात है, आप अच्छी तरह जानते हो। जैसे मान लो ये एक कॉर्टिकल स्ट्रक्चर के रूप में और ये मेडुला और ये जेक्स्ट्रा मेडुलरी। तो जो कॉर्टिकल स्ट्रक्चर के रूप में होता है तो आप जानते हैं ये वाला स्ट्रक्चर जो है वो 85% कॉर्टिकल और मेडुलरी कितना होता है 15%। तो इसका डीप पार्ट में ये धसा हुआ सा होता है। तो आप जानते हैं कि फर्स्ट ही ऑप्शन यहाँ करेक्ट फॉर्म हो रहा है कि loop of Henle, loop of Henle medullary nephron क्या करेगा, run deep into the medulla. बिल्कुल सही बात है, ये आंसर यहां से आ गया। फिर भी हम आगे देखते हैं, juxtamedullary nephron out number of the cortical nephron, यहाँ होता ही नहीं है, इसलिए ये आपको मालूम है कॉर्टिकल पार्ट में नहीं है। Juxtamedullary nephron are located in the column of Bertini, ये भी एक कॉर्टेक्स का पार्ट होता है जो कि मेडुलरी पार्ट में धसा हुआ होता है, इस कारण से ये भी रॉन्ग है। Like renal corpuscles of juxtamedullary nephron lies into the outer portion of the renal medulla, ये फिर कॉर्टिकल के लिए हो गया, इसलिए रॉन्ग। तो यहाँ पर कौन सा आंसर हो गया बेटा, फर्स्ट आंसर चला जाता है। और मुझे उम्मीद है थोड़ा सा दिमाग लगाने की जरूरत थी। नेक्स्ट देखो, ये हमारे नॉन कॉर्डेट के स्ट्रक्चर के रूप में पूछा गया कि कौन कौन से ऐसे करेक्टर है जो यहाँ पर स्पेशली है। तो देखो यहाँ से पूछा गया the following are the statement about non chordates. Like first देखो यहाँ से कहा गया like pharyngeal like perforate by the gill slits, यहाँ आपको मालूम है ये कॉर्डेट के रूप में हो गया है। नोटोकॉर्ड इज एब्सेंट, सही बात है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम डोर्सल, ये यहाँ पर ये स्ट्रक्चर के रूप में आपने देखा। फिर उसके बाद में हार्ट इज डोर्सल प्रेजेंट, सही बात है। यहाँ पर पोस्ट एनल टेल एब्सेंट, तो इसका मतलब बी, उसके बाद में कौन सा डी, और फिर उसके बाद ई, क्योंकि पोस्ट एनल टेल्स का पाया जाना स्पेशली कॉर्डेट करेक्टर हो गया है। तो यहाँ आपने देखा कौन सा स्टेटमेंट ऐसा हुआ, तो इसका मतलब बी, डी और ई यहाँ पर फर्स्ट के रूप में पहचान लिया जाता है। और मुझे उम्मीद है आपने सही तरीके से पहचाना होगा। नेक्स्ट देखो बेटा, ये हमारे ओरिजिन ऑफ लाइफ या एवोल्यूशनरी पार्ट से है, जिसमें टेबल बनी हुई है। आपको मालूम है कि कौन-कौन से एरा से यहाँ पर कौन-कौन से एनिमल्स का रिलेशन है ओरिजिनेट के रूप में। आप जानते हैं वो एरा जिसमें पावरफुल स्टेप में आए हैं। देखो मीजोजोइक में आपको मालूम है यहाँ पर बर्ड्स और रेप्टाइल्स, इसका मतलब थर्ड यहाँ पर आंसर गया फर्स्ट में। फिर उसके बाद पूछा गया यहाँ स्पेशली कौन सा, प्रोटेरोजोइक के रूप में, तो लोअर इनवर्टिब्रेट्स के रूप में आ गया, तो इसका मतलब फर्स्ट चला गया। सिनोजोइक में मैमल्स चले जाते हैं, इसका मतलब चार यहाँ आ गया। और पेलियोजोइक में बचा एक किताब के पास फिश एंड एम्फीबियंस, यहाँ पर दो वाला चला जाता है। तो देखो आंसर यहाँ से थर्ड, फिर फर्स्ट, फिर फोर्थ एंड सेकंड, इसका मतलब यहाँ पर सेकंड आंसर चला जाता है। नेक्स्ट देखो, यहाँ पर ये हमारी ग्लैंड से उसके इफेक्ट से होने वाले डिजीज से रिलेटेड पॉइंट उठाए हैं। नेक्स्ट देखो, यहाँ पर इसने नाम दिया एक्सो, एक्सोप्थैल्मिक गाइटर के रूप में। यहाँ पर क्या होता है, लाइक स्पेशली हम कहेंगे hyper secretion of the thyroid. आप अच्छे से जानते हैं कि थायराइड के यहाँ अति स्रावण से उभरे हुए नेत्रगोलक, एनसीईआरटी की लाइन है, आप जानते हैं, इसमें आपके पास कौन सा आ गया, थर्ड। उसके बाद एक्रोमेगेली, यहाँ excess secretion of growth hormone से रिलेटेड है, तो यहाँ आप जानते हैं ये फोर्थ के रूप में जान लिया गया। फिर उसके बाद में कुशिंग सिंड्रोम, जो आप जानते हैं कॉर्टिसोल से related excess secretion of cortisol and moon face and hyperglycaemic. कहने का मतलब कॉर्टिसोल का अत्यधिक सिक्रेशन हुआ है, जिसमें चंद्राकार चेहरा बन जाता है और अति ग्लूकोज रक्तता आ जाती है, इसका मतलब यहाँ फर्स्ट चला जाता है। फिर है क्रिटेनिज्म, ये थायराइड से रिलेटेड ही है, जो कि एक लो अमाउंट में या हाइपोसेक्रेशन ऑफ थायराइड हार्मोन के रूप में होगा, और स्पेशली वहाँ से क्या करेगा, उसकी गति को रोक देता है। और यहाँ सेक्सुअली, मेंटली, फिजिकली सभी यहाँ पर क्या होगा, कमी के रूप में होगा। तो देखो फर्स्ट में आपने देखा थर्ड, फिर फोर्थ, फिर फर्स्ट एंड सेकंड, थर्ड, फिर उसके बाद फोर्थ, फिर फर्स्ट और सेकंड। इसमें आंसर कौन सा चला गया बेटा, सेकंड नंबर चला जाता है। उसके बाद में देखो ये ब्लड ग्रुप से है, बहुत ही शानदार तरीके से उठाया हुआ प्रश्न है, और आप अच्छी तरह जानते हैं कि इसने डायरेक्ट पूछा कि क्रमशः जीनोटाइप कैसे हो सकते हैं। कहने का मतलब कि एबीओ ब्लड ग्रुप आप देखते हैं, उसमें से blood group of father is B, इसका और mother is A and child is blood group is O. तो देखो अब क्या हुआ, अगर मान लो अगर फादर का ब्लड ग्रुप बी है तो ये स्ट्रक्चर के रूप में आपको मिल जाएगा, मदर का ए है तो ये स्ट्रक्चर में मिल जाएगा, और बच्चे का ब्लड ग्रुप है तो इसका मतलब ओ के रूप में है। तो आप जानते हैं ए वाला पॉइंट बिल्कुल क्लियर हुआ। इसमें देखो दोनों बी बी की स्ट्रक्चर के रूप में ये संभव नहीं है, इसमें ए बी ये संभव स्ट्रक्चर नहीं है, वैसे भी नहीं है, यहाँ पर, यहाँ पर है ही नहीं बी ओ ब्लड ग्रुप के लिए, इसका मतलब ये सारे ही गलत हुए। तो ओनली ए जो है वो यहाँ पर क्या चला जाता है, सही। इसका मतलब केवल ए मतलब तीन नंबर वाला ऑप्शन यहाँ आंसर चला जाता है। और मुझे काफ़ी उम्मीद है अच्छा पेपर गया होगा। फिर भी देखो सिली मिस्टेक होती है उसको थोड़ा सा ध्यान में रखा जाता है। और आप जानते हो कि CLC के दंगल, मैराथन और जितने भी बायोकेम डीएस जो हुए हैं उनमें से पेपर एक भी प्रश्न ऐसा नहीं है, चाहे वो फिजिक्स का हो, चाहे केमिस्ट्री का हो, चाहे जूलॉजी का हो, चाहे बॉटनी का हो, बिल्कुल ऐसे के ऐसे सीरीज में आपको प्रश्न मिले हुए हैं। और मुझे उम्मीद है कि अगर आपने अगर मान लो देखा हो तो बिल्कुल आप मैच करवा सकते हैं कि कहीं चेंजेस भी नहीं है। और आप अच्छी तरह जानते हैं कि मान लो थोड़ा सा इस बार आप जानते हैं कि थोड़ा सा कट ऑफ ज़्यादा जाएगा, तो इसलिए आप टाइम वेस्ट नहीं करें, जल्दी से ही हर मंडे और थर्सडे को बैच स्टार्ट होता है, आप CLC ज्वाइन करें। और मुझे उम्मीद है कि आप अगर मान लो थोड़ी रैंकिंग में कम है, कट ऑफ ज़्यादा जाएगी क्योंकि पेपर का स्टैंडर्ड आपको मालूम है, थोड़ा सा NTA ने सही तरीके से ले लिया, तो आप जल्दी से इसको ज्वाइन करें। और मुझे उम्मीद है काफ़ी अच्छा भी गया होगा, लेकिन इंतजार नहीं करें। देखो बेटा, तैयारी करनी है, किनारे पे आके रुके तो इससे बेटर है कि आप सोचो कि चलो ठीक है यार रिजल्ट तक देख लेते हैं, बाद में ज्वाइन कर लेंगे। ऐसा नहीं है, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी आप विजिट करें और तुरंत आप क्लासरूम देखें। बहुत सेटल्ड है, बहुत अच्छी खासी पढ़ाई होती है, तुरंत ज्वाइन करें। जय जय CLC, विजय CLC। Thank you.